सेंट्रल एक्सिस से प्लेन पास करे और वो सेंट्रल एक्सिस से प्लेन पास करने पर बॉडी को इक्वल हाफ में डिवाइड कर देगा, तो ऐसी सिमेट्री को रेडियल सिमेट्री बोला जाता है। देख लीजिए स्पॉन्जेस की जो बॉडी है वो लूज सेल्स के एग्रीगेट की फॉर्म में प्रेजेंट है और इसीलिए हम बोल रहे हैं कि बच्चों स्पॉन्जेस के पास सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है। बच्चों माना हमने कि डिफरेंट एनिमल्स के स्ट्रक्चर और फॉर्म में हमें डिफरेंस देखने को मिलता है, लेकिन कुछ ऐसे फंडामेंटल फीचर्स है जो सारे के सारे एनिमल्स में क्या होते हैं, कॉमन होते हैं। बात करें बच्चों ये डायोशियस हैं। कैसे हैं बच्चों ये डायोशियस हैं, मतलब मेल एंड फीमेल अलग अलग है। ओविपेरस ऑर्गेनिजम्स हैं, एग ले करते हैं and they show indirect development. क्या शो करते हैं बच्चों ये इनडायरेक्ट डेवलपमेंट को शो करते हैं। Hello little masters, welcome to this amazing batch. और बच्चों आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने चल रहे हैं animal kingdom के अपने चैप्टर को। तो पूरे के पूरे चैप्टर को हम इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे, सारी NCERT की लाइन को हम बहुत अच्छे से कवर करेंगे। तो चलो फिर, तो टुडेस टारगेट की बच्चों अगर हम बात करें क्या करने वाले हैं, कंप्लीट चैप्टर को डिस्कस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। देखो, when you look around you will observe different animals with different structures and form. बच्चों अगर हम अपने चारों तरफ देखें तो हमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एनिमल्स देखने को मिलते हैं जिनका स्ट्रक्चर भी अलग है और उनका फॉर्म्स भी अलग देखने को मिल सकता है। As over a million species of animals have been described till now, the need for classification becomes all the more important. तो अगर हम बच्चों अपने चारों तरफ देखें हमें डिफरेंट टाइप के एनिमल्स दिख रहे हैं जिनका स्ट्रक्चर और फॉर्म अलग-अलग है और मिलियन स्पीशीज ऑफ एनिमल्स को हमने डिस्क्राइब कर लिया है, तो क्लासिफिकेशन की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ती है और बहुत जरूरी हो गया कि हम उनका क्लासिफिकेशन करें। The classification also helps in assigning a systematic position to newly described species. और एक और बेनिफिट क्या मिलेगा, अगर हम क्लासिफिकेशन कर लेते हैं तो कल को अगर हमें कोई नया ऑर्गेनिज्म मिलेगा, पर्टिकुलरली नया एनिमल मिलेगा, तो हम उसे क्लासिफिकेशन में एक सिस्टमैटिक पोजीशन दे सकते हैं। तो टिल now हमने क्या समझा कि बच्चों हमारे चारों तरफ डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एनिमल्स हैं, उनका स्ट्रक्चर उनका फॉर्म अलग-अलग है और millions of million species of animals को हमने डिस्क्राइब कर लिया है, तो क्लासिफिकेशन करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है। और साथ ही साथ कल को अगर हमें एक नया एनिमल मिलता है तो हम उसको एक सिस्टमेटिक पोजीशन भी दे सकते हैं, राइट। चलिए आगे देखिए, basis of classification. In spite of differences in structure and form of different animals, there are fundamental features common to various individuals in relation to the arrangement of cells. बच्चों माना कि बच्चों माना कि हमें डिफरेंट एनिमल्स के स्ट्रक्चर और फॉर्म में डिफरेंस देखने को मिलता है। बच्चों देखो, माना हमने कि डिफरेंट एनिमल्स के स्ट्रक्चर में और फॉर्म में डिफरेंस होता है, लेकिन कुछ ऐसे फंडामेंटल फीचर हैं जो सभी में क्या है बच्चों, कॉमन है। जैसे कि सेल की अरेंजमेंट कैसी है।
जैसे कि बच्चों सेल्स की अरेंजमेंट कैसी है, बॉडी सिमेट्री कैसी है, नेचर ऑफ सिलोम कैसा है, क्या कह रहा हूं मैं, नेचर ऑफ सिलोम कैसा है, pattern of digestive system, circulatory system और रिप्रोडक्टिव सिस्टम। तो एक तरफ हम कह रहे हैं कि माना हमने डिफरेंट एनिमल्स के स्ट्रक्चर और फॉर्म्स अलग-अलग हैं, लेकिन कुछ फंडामेंटल बच्चों फीचर्स हैं जो कि कॉमन है सभी इंडिविजुअल्स में, जैसे कि सेल्स का अरेंजमेंट कैसा है, बॉडी सिमेट्री कैसी है, नेचर ऑफ सिलोम कैसा है, डाइजेस्टिव सिस्टम का, सर्कुलेटरी सिस्टम का और रिप्रोडक्टिव सिस्टम का पैटर्न कैसा है। These features are used as the basis of animal classification, और इन्हीं फीचर्स को बच्चों हम as a basis of animal classification की फॉर्म में इस्तेमाल करेंगे और उनमें से कुछ को हम यहाँ पे डिस्कस करने चल रहे हैं। तो इन्हीं फीचर्स को बच्चों हम as a basis of animal classification use करेंगे और उन्हीं को हम यहाँ पे डिस्कस करने चल रहे हैं। तो सबसे पहले बच्चों हम बात कर रहे हैं लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की। सबसे पहले हम बच्चों बात करें कि इसकी लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो all members of Animalia are multicellular, all of them do not exhibit the same pattern of organization of cells. बच्चों माना हमने animal kingdom के जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं सभी के पास मल्टी सेल्यूलर कंडीशन है, लेकिन सभी के पास same pattern of organisation of cells नहीं है। क्या बोल रहा हूं मैं? देखो माना animal kingdom में जितने भी ऑर्गेनिज्म है सभी मल्टी सेल्यूलर है, लेकिन सभी के पास same pattern of organisation of cells नहीं है। जैसे कि आगे हम देखें, for example in sponges the cells are arranged as loose cell aggregates, that is they exhibit cellular level of organisation. तो एग्जाम्पल के तौर पर आप देखिए, स्पॉन्जेस के पास, स्पॉन्जेस के पास सेल्स लूज सेल्स एग्रीगेट की फॉर्म में बच्चों प्रेजेंट है, मतलब वो कौन सा लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन दिखा रहे हैं, वो दिखा रहे हैं सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। भाई फिर से शुरुआत की एक बात को समझो, देखो animal kingdom के सारे के सारे एनिमल्स मल्टी सेल्यूलर है, लेकिन सभी के पास जो सेल्स का ऑर्गेनाइजेशन है, जो pattern of organisation of cells है, वो कॉमन नहीं है, सेम नहीं है। अगर मैं स्पॉन्जेस की बात करूं तो स्पॉन्जेस के पास सेल्स ही हैं, मतलब स्पॉन्जेस की जो बॉडी है बच्चों वो लूज सेल एग्रीगेट्स की फॉर्म में प्रेजेंट है। स्पॉन्जेस की जो बॉडी है वो लूज सेल्स के एग्रीगेट की फॉर्म में प्रेजेंट है, और इसीलिए हम बोल रहे हैं कि बच्चों स्पॉन्जेस के पास सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। Some division of labour, some division of labour occur among the cells. तो जैसा कि आपने जाना कि जो स्पॉन्जेस की बॉडी, जैसा कि बच्चों आपने जाना कि जो स्पॉन्जेस की बॉडी है वो लूज सेल एग्रीगेट की फॉर्म में प्रेजेंट है, तो यहां पर हल्का फुल्का डिवीजन ऑफ लेबर हमें देखने को मिलता है। अब हल्का फुल्का क्यों है यार, याद करो ना, एक सिंगल सेल सारे काम करती है तो उसके पास एक सिंगल सेल सारे काम करती है तो वो अपना काम करती है, लेकिन यहां पर एक सिंगल सेल नहीं है, यहां पर कई सारी सेल्स मिलकर एक लूज सेल एग्रीगेट बना रही है, तो यहां पर थोड़ा बेटर डिवीजन ऑफ लेबर देखने को मिलेगा, इसलिए हम बोल रहे हैं सम डिवीजन ऑफ लेबर यहां पर प्रेजेंट है। ओके, अब आगे बढ़ते हैं।
In coelenterates the arrangement of cells is more complex. बच्चों वहीं पे अगर हम सीलेंट्रेट्स की बात करें तो यहाँ पर सेल्स का अरेंजमेंट काफी और कॉम्प्लेक्स हो चुका है। यहीं पे बच्चों अगर हम सीलेंट्रेट्स की बात करें स्पॉन्जेस के रिस्पेक्ट में तो क्या होगा, यहाँ पर अरेंजमेंट ऑफ सेल्स और कॉम्प्लेक्स हो गए। Here the cells performing the same function are arranged into tissue. तो यहाँ पर बच्चों जो सेल्स सेम काम कर रही हैं उन्होंने मिलकर क्या बना लिया, टिश्यू को बना लिया। स्पॉन्जेस के रिस्पेक्ट में अगर मैं सीलेंट्रेट्स की बात करूं तो यहां पर ऑर्गेनाइजेशन और कॉम्प्लेक्स हो गया। यहां पर जो सेल्स बच्चों सेम काम कर रही है उन्होंने मिलकर बना लिए टिश्यूज को। Hence is called tissue level of organisation. बच्चों सीलेंट्रेट्स के पास कौन सा लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है। A still higher level of organization, that is organ level, is exhibited by members of platyhelminths and other higher phyla where tissues are grouped together to form organ. आगे क्या हो रहा है बच्चों, आगे टिश्यूज ग्रुप बनाकर ऑर्गन्स को फॉर्म कर रहे हैं। आगे बच्चों टिश्यूज ग्रुप बना के ऑर्गन्स को फॉर्म कर रहे हैं, तो इसलिए हम बोल रहे हैं कि प्लेटीहेलमिन्थ से जो आगे के फाइल है उनके पास ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन हमें देखने को मिलेगा। ठीक है, each specialize for a particular function, और एक ऑर्गन एक पर्टिकुलर फंक्शन के लिए स्पेसिफाइड है। बिल्कुल भाई, एक ऑर्गन अपना काम कर रहा है, जैसे अगर हम हार्ट की बात करें तो सर्कुलेशन का काम कर रहा है, लंग्स की बात करें तो रेस्पिरेशन का काम कर रहा है, इस तरीके से आप समझ सकते हैं। In animals like annelids, arthropods, mollusc, echinoderms and chordates, organs have associated to form functional system. तो प्लेटीहेलमिन्थ्स तक ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन था, वहां पर क्या हो रहा था, टिश्यूज ने ग्रुप बना के ऑर्गन को फॉर्म कर लिया था और वो स्पेसिफिक फंक्शन को कैरिड आउट कर रहे हैं। लेकिन अगर हम आगे बात करें, जैसे कि एनालिड्स की बात करूं, आर्थ्रोपोड्स की बात करूं, मोलस्क की बात करूं, इकाइनोडर्म्स की बात करूं, कॉर्डेट्स की बात करूं, यहां पर ऑर्गन्स एसोसिएट होकर फंक्शनल सिस्टम को बना रहे हैं। यहां पर बच्चों ऑर्गन्स एसोसिएट होकर फंक्शनल सिस्टम को बना रहे हैं, and each system concerned with specific and each system concerned with specific physiological function. This pattern is called organ system level of organization. अब आगे क्या हो रहा है, ऑर्गन्स एसोसिएट हो गए फंक्शनल सिस्टम्स को बना रहे हैं और एक सिस्टम एक स्पेसिफिक फिजियोलॉजिकल फंक्शन को करवा रहा है, तो यहां पर organ system level of organisation हो गया। प्लेटीहेलमिन्थ्स के बाद एस्कलमिन्थेस की बात कर लो, एनालिड्स की बात कर लो, आर्थ्रोपोड्स की बात कर लो, मोलस्क की बात कर लो, इकाइनोडर्म्स की बात कर लो, कॉर्डेट्स की बात कर लो, तो इनके अंदर जो ऑर्गन्स थे बच्चों, इन ऑर्गन्स ने फंक्शनल सिस्टम को बना, इन ऑर्गन्स ने फंक्शनल सिस्टम को बना लिया है और क्या कर रहे हैं सिस्टम, ये स्पेसिफिक फिजियोलॉजिकल प्रोसेस को करवा रहे हैं। तो यहां पर organ system level of organisation देखने को मिल रहा है। ठीक है, आगे देखिए, Organ systems in different groups of animals, organ systems in different group of animals exhibit various patterns of complexity. अब यहाँ पर मिलोड बात खत्म नहीं हुई। देखो अब तक आप क्या देख रहे थे कि सबसे पहले सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है इसमें, स्पॉन्जेस में, फिर टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आया सीलेंट्रेट्स में, फिर ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आया किसके अंदर, प्लेटीहेलमिन्थ्स के अंदर, फिर organ system level of organisation आया एनालिड्स के अंदर, कॉर्ड एनालिड्स से लेकर कॉर्डेट्स तक। लेकिन बात यहीं पर खत्म नहीं हुई। जो organ system level of organisation है उसमें भी कुछ डिफरेंसेस है। जो organ system level of organisation है बच्चों उसमें भी कुछ डिफरेंसेस है। मतलब ऑर्गन सिस्टम का मतलब आप क्या समझ रहे हो कि एक सिस्टम है जो कि एक स्पेसिफिक फिजियोलॉजिकल प्रोसेस को करवा रहा है। एग्जाम्पल के तौर पर डाइजेस्टिव सिस्टम है तो वो डाइजेशन, डाइजेशन जैसी प्रोसेस को करवा रहा है। तो आगे चलकर इसमें भी कॉम्प्लेक्सिटीज देखने को मिलेगी डिफरेंट ग्रुप ऑफ एनिमल। मतलब अगर कुछ ऑर्गेनिजम्स के पास organ system level of organisation है तो उनके ऑर्गन सिस्टम में भी कॉम्प्लेक्सिटीज देखने को मिल सकती है अलग अलग। तो ये भी है फर्दर आगे। देखिए organ system in different group of animals exhibit various patterns of complexity. Organ system different group of animals में क्या दिखा रहा है, वेरियस पैटर्न ऑफ कॉम्प्लेक्सिटी दिखा रहा है। फॉर एग्जांपल अगर हम डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें तो digestive system in platyhelminth has only a single opening to the outside of the body that serves both mouth and anus. तो अगर हम, तो अगर हम डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें, अगर हम बच्चों डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें किसके अंदर, प्लेटीहेलमिन्थ्स के अंदर बात करें, तो यहाँ पर एक सिंगल ओपनिंग है। तो यहाँ पर एक सिंगल ओपनिंग है जिस, जो कि माउथ की तरह भी काम कर रही है और एनस की तरह भी काम कर रही है। अगर हम डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें प्लेटीहेलमिन्थ्स में, तो यहाँ पर एक सिंगल ओपनिंग है जो कि माउथ की तरह भी काम कर रही है, एनस की तरह भी काम कर रही है। मतलब यहीं से खाना अंदर जा रहा है और यहीं से वेस्ट बाहर निकल रहा है। तो इस टाइप के डाइजेस्टिव सिस्टम को बच्चों हम बोलते हैं इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम। तो इस पे organ system level of organisation तो है, इसके पास यहाँ पर बच्चों आपको क्या देखने को मिल रहा है, सॉरी इसके पास ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है। यहाँ पर प्लेटीहेलमिन्थ्स के पास क्या होता है, ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो कि इनकम्प्लीट है, यहाँ पर सिस्टम प्रॉपर नहीं है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें डाइजेस्टिव सिस्टम की, in platyhelminths has only a signal, single opening to the outside of the body that serves as mouth, mouth and anus and is hence called incomplete. वहीं पे देखो a complete digestive system has two openings, mouth and anus. वहीं पर अगर हम एक कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें तो उसके पास दो ओपनिंग होती है।
तो अगर हम बात करें इसकी बच्चों कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम की, तो यहाँ पर आपको दो ओपनिंग देखने को मिलेगी। एक तो होगी माउथ जहाँ से चीज़ें अंदर जाएगी, और दूसरी होगी एनस जहाँ से चीज़ें बाहर निकलेगी। ये होता है कंप्लीट डाइजेस्टिव। तो अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा था कि मान लेते हैं अगर किसी के पास organ system level of organisation भी है, उसके अंदर ही बच्चों क्या देखने को मिलेगी, कॉम्प्लेक्सिटीज देखने को मिलेगी। एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम प्लेटीहेलमिन्थ्स को देखें, प्लेटीहेलमिन्थ्स के पास एक सिंगल ओपनिंग होती है डाइजेस्टिव सिस्टम में, जो कि बोथ माउथ और एनस की तरह काम करती है। ऐसे डाइजेस्टिव सिस्टम को हम इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम बोलते हैं, कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं बोलते। वहीं पर कंप्लीट, कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम में क्या होगा, दो सेपरेट ओपनिंग होगी, एक माउथ की तरह काम करेगी बच्चों और एक एनस की तरह यहाँ पर काम करने वाली है। ठीक है, उसी तरीके से, उसी तरीके से similarly, similarly circulatory system may be of two types. वहीं पे बच्चों अगर हम सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करें, वहीं पे बच्चों अगर हम सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करें तो सर्कुलेटरी सिस्टम भी दो तरीके का हो सकता है। एक होता है ओपन टाइप, एक होता है कैसा बच्चों, open type in which the blood is pumped by out of the heart and the cells are completely bathed in it. तो इस टाइप का सर्कुलेटरी सिस्टम को आप इस तरीके से समझ सकते हैं। तो this is open type of circulatory system. में क्या होगा बच्चों, दिस इज हार्ट, इधर से ब्लड हार्ट में जा रहा है, इधर से ब्लड आ रहा है, और जो बॉडी के सेल्स है they are completely bathing in it. ठीक है, कुछ इस तरीके से। ओके, तो देखिए इसी तरीके से बच्चों सर्कुलेटरी सिस्टम जो होता है वो दो तरीके का हो सकता है। पहले हम बात कर रहे हैं open type of circulatory system in which the blood is pumped out of the heart. तो यहाँ पर हार्ट ब्लड को पंप कर रहा है और जो सेल्स हैं और टिश्यू हैं बच्चों उसमें क्या कर रहे हैं, ब्लड में नहा रहे हैं। तो open type of circulatory system की अगर हम बात करें तो वहाँ पर ब्लड वेसल्स का क्लोज नेटवर्क आपको देखने को नहीं मिलता। हार्ट से, हार्ट से ब्लड पंप होगा और जो बॉडी की सेल्स होंगी, टिश्यू होंगी, वो उसमें नहा रहे हो, इसलिए open type of circulatory system हम बोल रहे हैं। क्लोज की बात कर लेते हैं। Close type in which the blood is circulated through a series of vessels of varying diameter. तो अगर हम बच्चों close type of circulatory system को बनाएं, अगर हम बच्चों close type of circulatory system को यहाँ पर बनाएं तो देखिए कुछ किस तरीके का दिखेगा, समझिएगा ध्यान से, ठीक है। या फिर इसको थोड़ा जूम करके दिखा देते हैं, ठीक है। कुछ इस तरीके का। This is close circulatory system, is heart. ये कौन सा है? क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम है। इसमें आपको क्या क्या चीज़ें देखने को मिल रही हैं, देखिए ये है वेन, ये है आर्टरी, दिस कैपिलरी, ठीक है, कुछ इस तरीके। तो देखिएगा बच्चों, सुनिएगा और समझिएगा मेरी। अब हम बात कर रहे हैं बच्चों close circulatory system. Close circulatory system में क्या होगा, ब्लड को सर्कुलेट करवाया जाएगा through what, through a series of vessels of varying diameter. इसमें आपको आर्टरीज, वेन्स एंड कैपिलरीज देखने को मिलती है। क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम की अगर हम बात करें तो close network of blood vessel से ब्लड को सर्कुलेट करवाया जाएगा। तो यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पर हार्ट ने ब्लड को पंप करा, यहाँ पर बच्चों हार्ट ने ब्लड को पंप करा, किसकी मदद से पंप करेगा, आर्टरीज की मदद से। और आर्टरीज लेकर पहुंचेंगी कैपिलरीज के पास। आर्टरीज कहां लेकर पहुंचेंगी बच्चों, कैपिलरीज के पास लेकर पहुंचेंगी। और कैपिलरीज की मदद से, और बच्चों यहां पर कैपिलरीज की मदद से एक्सचेंज होगा, सेल्स को चीजें पहुंचाई जाएंगी कैपिलरीज की मदद से। तो कैपिलरीज की मदद से एक्सचेंज होगा, सेल्स तक पहुंचाई जाएंगी चीजें, और फिर वहां से वेस्ट और कार्बन डाइऑक्साइड को वेन लेकर आ जाएगी टुवर्ड्स दी हार्ट।
हार्ट से ऑक्सीजनेटेड ब्लड एंड न्यूट्रिएंट्स को लेकर पहुँची आर्टरी कहाँ पर? कैपिलरीज के पास। कैपिलरीज से चीजें सेल्स और टिश्यूज के पास जाएँगी और वहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड और वेस्ट को लेकर आ जाएगी वेन। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो ब्लड है वो close network of blood vessels के अंदर फ्लो कर रहा है and this type of circulatory system is close circulatory system. तो यहाँ तक की बात समझ में आई तुम्हें कि एक organism cellular level of organisation को दिखा सकता है, टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन को दिखा सकता है, ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन को दिखा सकता है, organ system level of organisation को दिखा सकता है। लेकिन ऑर्गन सिस्टम में भी फर्दर क्या होगा कि जो उनके पास सिस्टम्स होंगे जो स्पेसिफिक फंक्शन को कर रहे होंगे या specific physiological, specific physiological process को करवा रहे होंगे, उसमें भी कॉम्प्लेक्सिटीज में डिफरेंसेस देखने को हमें मिल सकते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं हम। नेक्स्ट पॉइंट है बच्चों हमारा सिमेट्री। नेक्स्ट पॉइंट क्या है बच्चों हमारा? Symmetry. Animals can be categorised on the basis of their symmetry. बच्चों एनिमल्स को हम कैटेगराइज कर सकते हैं किस बेसिस पर कि उनके अंदर किस तरीके की सिमेट्री होगी। ठीक है, हाँ जी, देखिएगा, सुनिएगा और समझिएगा। स्पॉन्जेस आर मोस्टली एसिमेट्रिक। बच्चों अगर हम स्पॉन्जेस की बात करें तो स्पॉन्जेस क्या होते हैं? स्पॉन्जेस होते हैं mostly asymmetrical. Any plane that passes through the centre does not divide them into equal half. तो स्पॉन्जेस को हम क्या बोल रहे हैं बच्चों यहाँ पर? मोस्टली एसिमेट्रिकल बोल रहे हैं। मतलब अगर एनी प्लेन उनसे पास करेंगे, अगर एनी प्लेन उनसे पास करेंगे तो हम उनको इक्वल हाफ में डिवाइड नहीं कर सकते। आप इसको इस तरीके से समझिए बच्चों, आप इसको इस तरीके से समझिए कि मान लीजिए ये एक प्लेन है बच्चों, मान लीजिए ये एक प्लेन है। अब ये प्लेन अगर मेरी बॉडी से गुजर रहा है ऐसे, ये प्लेन मेरी बॉडी से गुजर रहा है, मान लेते हैं लॉन्गिट्यूडनली ग्रो क्या कर रहा है, गुजर रहा है। तो अगर ये मेरी बॉडी को इक्वली हाफ में डिवाइड नहीं कर सकता तो मैं एसिमेट्रिकल कहलाऊंगा। तो इसी तरीके से मान लीजिए हमारे पास एक स्पॉन्ज है, स्पॉन्ज से हम ये प्लेन पास कर रहे हैं, मेरे पास एक स्पॉन्ज है और उससे हम एक प्लेन पास कर रहे हैं। अगर ये प्लेन उसको इक्वल हाफ में डिवाइड नहीं कर सकता तो वो क्या होगा, एसिमेट्रिकल होगा। तो यही बात बोली गई है कि स्पॉन्जेस आर मोस्टली एसिमेट्रिकल, क्योंकि जब भी हम उनसे कोई प्लेन पास करते हैं, मतलब उनके सेंटर से, तो हम उनको इक्वल हाफ में डिवाइड नहीं कर सकते। लास्ट बात फिर से क्या बता रहा हूं मैं, स्पॉन्जेस को मोस्टली एसिमेट्रिकल बोला गया है। इस बात का मतलब यह है कि अगर मैं एक स्पॉन्ज के सेंटर से एक प्लेन पास करूँगा तो वो इक्वल हाफ में डिवाइड नहीं हो सकता। When any plane passing through the central axis of the body divide the organism into identical halves, it is called radial symmetry. अब इसका क्या मतलब है, इसको मैं आपको डायग्राम से समझाता हूं। बच्चों देखिए, इमेजिन करिए आप, इमेजिन करिए आपकी यही यहाँ पर ऐसे प्लेन है, इसी को मान लीजिए सेंट्रल एक्सिस। वैसे तो ये प्लेन दिखाया गया पर आप इमेजिन कर सकते हैं, या फिर मैं आपको एक खुद बना के दिखा देता हूँ, फिर आप अलग से समझ लेना। देखो ठीक है, हम्म, तो ये है सेंट्रल एक्सिस, this central axis, ठीक है। अब बच्चों अगर हम सेंट्रल एक्सिस से एक प्लेन पास करें, फॉर एग्जांपल मैं ऐसे एक प्लेन पास कर रहा हूँ, सेंट्रल एक्सिस से एक प्लेन पास कर रहा हूं, तो क्या ये बॉडी को इक्वल हाफ में डिवाइड कर रहा है? बिल्कुल कर रहा है, और पर्टिकुलरली बोलेंगे हम आइडेंटिकल हाफ में डिवाइड कर रहा है। ऐसी सिमेट्री को बोलते हैं रेडियल सिमेट्री। ऐसी सिमेट्री को हम क्या बोलते हैं? Radial symmetry. यहां पर आप देख सकते हैं कि सेंट्रल एक्सिस के रिस्पेक्ट में अगर हम एक प्लेन पास करें, जैसे यहां पर आपको प्लेन दिख रहे होंगे, जैसे यहां पर अगर आप ध्यान से देखो तो एक प्लेन तो ये वाला है, ये एक ऐसे है तो, और एक ये तीसरा वाला। तो यहां पर अगर हम सेंट्रल एक्सिस से प्लेन पास करें और वो सेंट्रल एक्सिस से प्लेन पास करने पर बॉडी को इक्वल हाफ में डिवाइड कर देगा, तो ऐसी सिमेट्री को रेडियल सिमेट्री बोला जाता है। देख लीजिए, When any plane passing through the central axis of the body divides the organism into two identical half, it is called radial symmetry. अगर एक plane central axis of the body से डिवाइड कर रहा है, यस, अगर एक plane central axis of the body से डिवाइड कर रहा है ऑर्गेनिज्म को दो आइडेंटिकल हाफ में, इसको हम रेडियल सिमेट्री बोल सकते हैं। इसको आप इस तरीके से बच्चों इमेजिन कर सकते हैं कि मान लीजिए ये ऑर्गेनिज्म है, this is central axis and this is the plane, this is the plane. तो एक तरीके से आप देख सकते हो ये रेडियस है, ये भी रेडियस है, तो रेडियस पे ही तो हम यहाँ पर कर रहे हैं भाई, रे-, दो रेडियस को मिलाओगे तो डायमीटर बन रहा है, वो बात ठीक है, लेकिन रेडियस पे ही तो यहाँ पर आप कट कर रहे हो। तो फिर से समझ लीजिए एक बारी कि अगर एक ऑर्गेनिज्म की मान लीजिए सेंट्रल एक्सिस है, उस सेंट्रल एक्सिस में आप प्लेन को पास कर रहे हैं और प्लेन पर पास करने पर क्या हो रहा है कि बॉडी दो आइडेंटिकल हाफ में डिवाइड हो रही है, तो इसको हम बोलते हैं रेडियल सिमेट्री। जैसे कि यहाँ पर एक प्लेन ये है, एक प्लेन ये है और एक प्लेन ये है, और तीनों में जब हम ऑर्गेनिज्म को कट कर रहे हैं तो वो आइडेंटिकल हाफ में डिवाइड हो रहा है, दैट इज रेडियल सिमेट्री। आगे चलते हैं, Coelenterates, ctenophores and echinoderms have this kind of body plan. Coelenterates, ctenophores और इकाइनोडर्म्स के पास बच्चों दिस टाइप का बॉडी प्लान होता है, और इसमें मैं पर्टिकुलरली बोलूंगा एडल्ट इकाइनोडर्म्स के पास। जो लार्वे होते हैं इकाइनोडर्म्स के, उनके पास बायलेटरल सिमेट्री होगी, अभी हम पढ़ने चल रहे हैं उसके बारे में देखिए।
Animals like annelids, arthropods, where the body can be divided into identical left and right half in only one plane, exhibit bilateral symmetry. अब आगे देखो, एक ऑर्गेनिज्म को अगर हम एक सिंगल प्लेन में, एक ऑर्गेनिज्म को अगर हम एक सिंगल प्लेन में राइट हाफ और लेफ्ट हाफ में डिवाइड कर रहे हैं तो इसको हम बोलते हैं बाइलेटरल सिमेट्री। इसको हम क्या बोलते हैं? Bilateral symmetry. अगर एक ऑर्गेनिज्म को बच्चों एक सिंगल प्लेन में हम राइट हाफ और लेफ्ट हाफ में डिवाइड कर रहे हैं तो इसको बोलते हैं बाइलेटरल सिमेट्री। आप बाइलेटरल शब्द से भी समझ सकते हैं, बाई मतलब दो, लेटरल मतलब दो हाफ्स। और रेडियल का मैंने आपको बताया था कि रेडियस पे सोचो, जैसे ये प्लेन यहाँ पर रेडियस पे ऑर्गेनिज्म को दो इक्वल हाफ में या आइडेंटिकल हाफ में डिवाइड कर रहा है। देखिए, animals like annelids, arthropods, where the body can be divided into two identical into identical left and right halves in only one plane exhibit bilateral symmetry. अगर एक प्लेन आइडेंटिकल लेफ्ट और राइट हाफ में डिवाइड कर रहा है ऑर्गेनिज्म को, उसको बोलते हैं बाइलेटरल सिमेट्री। और बच्चों ह्यूमंस के अंदर भी कौन सी सिमेट्री होती है? बाइलेटरल सिमेट्री होती है। ठीक है, यहां तक की बात क्लियर है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट हम बात करने चल रहे हैं diploblastic and triploblastic organisation. Next बच्चों हम बात करने चल रहे हैं diploblastic and triploblastic organisation. Animals in which the cells arrange into two embryonic layers, an external ectoderm and an internal endoderm are called diploblastic. आपको याद है मैंने पिछली क्लास में बताया था कि फाइब्रोब्लास्ट में जो ब्लास्ट है, ब्लास्ट का मतलब होता है bud, it will give rise to something, it will give rise to a new organism. जैसे यहां पर बड और गिव राइज टू, यार सिंपल सी बात है ना, अगर एम्ब्रियो कंडीशन में हमारी बॉडी में लेयर्स बन रही हैं तो वो जो सेल्स की लेयर है वो आगे चल के पूरे ऑर्गेनिज्म को बनाएगी कि नहीं बनाएगी? बिल्कुल बनाएगी। इसलिए यहाँ पर ब्लास्ट का मतलब है bud, it will give rise to what? Organisms, part, tissues वगैरह। तो देखिए, animals in which the cells are arranged into two embryonic layers, an external ectoderm and an internal endoderm, are called diploblastic. अगर एक ऑर्गेनिज्म की हम बात करें और उस ऑर्गेनिज्म में सेल्स दो एम्ब्रियोनिक लेयर्स की फॉर्म में है, यस, अगर हम एक ऑर्गेनिज्म की बात करें, उस ऑर्गेनिज्म के अंदर सेल्स दो एम्ब्रियोनिक लेयर बना रही है, बाहर की तरफ एक्टोडर्म, अंदर की तरफ एंडोडर्म, तो ऐसे ऑर्गेनिज्म को हम डिप्लोब्लास्टिक बोलते हैं। डिप्लो मतलब दो लेयर है। और साथ साथ एग्जाम्पल हो गया बच्चों सीलेंट्रेट्स। और देखो क्या बोल रहे हैं, an undifferentiated layer mesoglea is present in between the ectoderm and endoderm. तो पूरी बात यह है कि अगर एक ऑर्गेनिज्म में सेल्स की जो एम्ब्रियोनिक लेयर्स हैं वो दो है, तो ऐसे ऑर्गेनिज्म को हम डिप्लोब्लास्टिक बोलेंगे। उसमें बाहर की तरफ एक्टोडर्म होगी, अंदर की तरफ एंडोडर्म होगी, और दोनों के बीच में एक अनडिफरेंशिएटेड मीजोग्लिया भी होगी, ठीक है। और ये क्या बनाएगा बच्चों, ऑर्गेनिज्म को आगे बनाएगा। मैं आपको इमेज दिखा देता हूं, देखिए यहां पर बाहर की तरफ एक्टोडर्म है, अंदर की तरफ एंडोडर्म है। बाहर की तरफ क्या है बच्चों, बाहर की तरफ एक्टोडर्म है, अंदर की तरफ इनर की तरफ साइड पर एंडोडर्म है, और बीच में है एक अनडिफरेंशिएटेड मीजोग्लिया लेयर। और ऐसे ऑर्गेनिज्म को आप क्या बोलोगे, डिप्लोब्लास्टिक। ऐसे ऑर्गेनिज्म को आप क्या बोलोगे बच्चों, डिप्लोब्लास्टिक, ठीक है। फिर से समझ ले एक बारी कि एक एनिमल है जिसमें सेल्स दो एम्ब्रियोनिक लेयर्स की फॉर्म है, बाहर की तरफ एक्टोडर्म, अंदर की तरफ एंडोडर्म, ठीक है, और बीच में एक अनडिफरेंशिएटेड मीजोग्लिया लेयर है, तो ऐसे ऑर्गेनिज्म को हम डिप्लोब्लास्टिक बोलते हैं। एग्जांपल हो गया सीलेंट्रेट। आगे देखिए, those animals in which the developing embryo has a third germinal layer, those embryos, embryos बोल रहा हूं, sorry, those animals, those animals in which the developing embryo has a third germinal layer, mesoderm in between the ectoderm and endoderm are called triploblastic animals, जो कि प्लेटीहेल्मिन से लेकर कॉर्डेट्स तक होंगे। आगे क्या हो रहा है बच्चों, कुछ ऐसे एनिमल्स भी होते हैं जिसके अंदर एक थर्ड एम्ब्रियोनिक जर्म लेयर होती है एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच में, उसका नाम होता है मीजोडर्म। तो ऐसे ऑर्गेनिज्म को हम क्या बोलते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक बोलते हैं। एक और तीसरी कैटेगरी है जो भी हमने समझी यहां पर, क्या देखो एक सिंपल सी बात को समझो। पहले हमने पढ़ा कि बाहर की तरफ एक्टोडर्म है, अंदर की तरफ एंडोडर्म। कुछ और एनिमल्स में एक तीसरी जर्म लेयर होती है जिसको बोलते हैं मीजोडर्म, जो कि एंडोडर्म और एक्टोडर्म के बीच में होती है। ऐसे ऑर्गेनिज्म को बोलेंगे ट्रिप्लोब्लास्टिक, जो कि प्लेटीहेल्मिन से लेकर कॉर्डेट्स तक। देख सकते हैं आप यहाँ पर कि एक्टोडर्म आउटर थी, एंडोडर्म इनर थी, और मिडल में है यहाँ पर, और मिडल में क्या है बच्चों यहाँ पर मीजोडर्म। मिडल में क्या है बच्चों यहाँ पर मीजोडर्म है। बात समझ में आई आपको? एक कैटेगरी है ऑर्गेनिज्म की कि एक बाहर की तरफ जर्म लेयर है एक्टोडर्म, अंदर की तरफ है एंडोडर्म, और बीच में undifferentiated mesoglea, they are diploblastic. दूसरी तरफ क्या है कि एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच में मिडल में मीजोडर्म भी है, तो ऐसे ऑर्गेनिज्म को हम बोलेंगे ट्रिप्लोब्लास्टिक। ऐसे ऑर्गेनिज्म को हम क्या बोलेंगे, ट्रिप्लोब्लास्टिक। नेक्स्ट कैटेगरी है बच्चों सिलोम की। नेक्स्ट कैटेगरी किसकी है बच्चों, सिलोम की। प्रेजेंस और absence of a cavity between the body wall and the gut wall is very important in classification. तो इसको आप पहले इस तरीके से समझिए।
हम्म, यहां पर ये कह रहा है कि देखिए एक तो है बॉडी वॉल और एक है गट, तो इन दोनों के बीच में जो है, इन दोनों के बीच में ये है कैविटी, इसके बारे में बात कर रहे हैं। प्रेजेंस और absence of a cavity between the body wall and the gut wall is very important in classification. भाई ये गट है तो ये गट की वॉल हो गई और ये बॉडी वॉल हो गई, तो इन दोनों के बीच में कैविटी हो सकती है कि नहीं? बिल्कुल हो सकती है। तो प्रेजेंस और absence of a cavity between body wall and gut wall important है क्लासिफिकेशन में। अब देखो आगे क्या कह रहा है, the body cavity, the body cavity which is lined by mesoderm is called coelom. तो बॉडी वॉल और गट वॉल के बीच में, बॉडी वॉल और गट वॉल के बीच में अगर एक कैविटी मीजोडर्म से लाइन होगी तो उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं सिलोम। एग्जाम्पल के तौर पर, एग्जाम्पल के तौर पर आप इधर देख सकते हो कि यहां पर, यहां पर ये तो हो गई एक्टोडर्म, ये तो हो गई ectoderm and this is our endoderm, this is our endoderm, और बीच में हो जाएंगे बच्चों मीजोडर्म। तो यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर आप देख सकते हैं कि एक बॉडी कैविटी है, कहां पर गट वॉल, सॉरी यहां पर एक बॉडी कैविटी है गट, गट वॉल और बॉडी वॉल के बीच में, जिसको मीजोडर्म दोनों साइड से लाइन कर रहा है। तो ऐसी कैविटी को हम क्या बोलेंगे? सिलोम बोलेंगे। क्या बोला मैंने? फिर से सुनेंगे और समझेंगे। यहां पर अगर आप ध्यान से देखें, यहां पर बच्चों अगर आप ध्यान से देखें तो आपको क्या देखने को मिल रहा है कि भाई ये तो हो गई गट, तो गट की वॉल किससे बनी हुई है? एंडोडर्म से, और बॉडी वॉल किससे बनी हुई है? एक्टोडर्म से, और बीच में मीजोडर्म, और मीजोडर्म इस कैविटी को लाइन कर रहा है जिसको हम बोलते हैं यहां पर सिलोम, जिसको हम क्या बोल रहे हैं? सिलोम बोल रहे हैं। Animals possessing coelom are called coelomates. जिन एनिमल्स के पास बच्चों सिलोम होता है उनको हम क्या बोलते हैं? सिलोमेट्स। एग्जाम्पल क्या हो गया? Annelids, mollusc and arthropods, echinoderms, hemichordates and chordates. तो याद रखिएगा, क्या बात याद रखनी है कि बॉडी वॉल और गट वॉल के बीच में कैविटी हो सकती है, उसके बेसिस पर हम क्लासिफिकेशन कर सकते हैं। अगर यही बॉडी कैविटी को मीजोडर्म लाइन कर रहा है, अगर इसी बॉडी कैविटी को मीजोडर्म लाइन कर रहा है तो क्या बोलेंगे? सिलोम बोलेंगे। क्या बोलेंगे? सिलोम बोलेंगे। और जिन ऑर्गेनिज्म के पास ये बॉडी कैविटी या सिलोम होती है उनको हम बोलते हैं सिलोमेट्स। उनको हम क्या बोलते हैं? सिलोमेट्स। एग्जाम्पल क्या हो गया? Annelids, mollusc, arthropods, echinoderms, hemichordates, chordates.
ये हमारा सिलोम वाली कैटेगरी होगी। आगे पढ़िए। In some animals the body cavity is not lined by mesoderm, instead the mesoderm is present as scattered pouches in between the ectoderm and mesoderm. कुछ ऑर्गेनिज्म में क्या है बच्चों, कुछ ऑर्गेनिज्म में मीजोडर्म कैविटी को लाइन नहीं करता, बल्कि वो स्कैटर्ड पाउचेस की फॉर्म में प्रेजेंट होता है एक्टो और एंडोडर्म के बीच में। देखिए अभी हमने जाना कि अगर एक बॉडी कैविटी को मीजोडर्म लाइन कर रहा है तो वो सिलोम कहलाती है, लेकिन कई बार क्या होता है कि जो मीजोडर्म है वो स्कैटर्ड पाउचेस की फॉर्म में प्रेजेंट होती है एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच में। इस केस में इस बॉडी कैविटी को बच्चों स्यूडोसिलोम बोलते हैं। स्यूडोसिलोम क्यों? क्योंकि ये प्रॉपर सिलोम नहीं है, फॉल्स सिलोम है। क्योंकि क्या ये प्रॉपर सिलोम नहीं है, क्या है बच्चों ये फॉल्स सिलोम है। और ऐसे एनिमल्स को हम क्या बोलते हैं? स्यूडोसिलोमेट्स। ऐसे ऑर्गेनिज्म को क्या बोलते हैं? स्यूडोसिलोमेट्स। एग्जाम्पल हो गया बच्चों इसका एस्कलमिन्थेस। एग्जाम्पल क्या हो गया इसका बच्चों? एस्कलमिन्थेस। यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर बच्चों आप देख सकते हैं कि यहां पर एंडोडर्म भी है, यहां पर एंडोडर्म भी है, यहां पर मीजोडर्म भी है और यहां पर एक्टोडर्म भी है। लेकिन मीजोडर्म यहां पर पूरी कैविटी को लाइन नहीं कर रही है। यहां पर देखिए पूरी कैविटी को मीजोडर्म लाइन कर रही थी, यहां पर मीजोडर्म पूरी कैविटी को लाइन नहीं कर रही है, स्कैटर्ड पाउचेस की फॉर्म में प्रेजेंट है। तो ऐसी बॉडी कैविटी को हम बोलते हैं स्यूडोसिलोम और ऐसे ऑर्गेनिज्म को हम बोलेंगे स्यूडोसिलोमेट्स। क्या बोलेंगे? Pseudocoelomates. Example Aschelminthes. When the body, the animals in which the body cavity is absent are called acoelomates. Example platyhelminths. कुछ ऐसे भी ऑर्गेनिजम्स हो गए बच्चों जिनके पास बॉडी कैविटी होती नहीं है, मतलब ना तो वो स्कैटर्ड पाउचेस की फॉर्म में है और प्रॉपर तो है ही नहीं, तो ऐसे ऑर्गेनिज्म को बोलेंगे acoelomates. Example platyhelminths. Three categories are there. अगर बॉडी कैविटी को मीजोडर्म प्रॉपरली लाइन कर रही है तो सिलोम बोलते हैं, ऑर्गेनिज्म को बोलेंगे सिलोमेट्स। अगर बॉडी कैविटी की बात करें जिसमें मीजोडर्म स्कैटर्ड पाउचेस की फॉर्म में प्रेजेंट है तो प्रॉपर बॉडी कैविटी तो नहीं है, लेकिन उसको हम बोलते हैं स्यूडोसिलोम, और ऐसे ऑर्गेनिज्म को बोलेंगे स्यूडोसिलोमेट्स। और अगर बच्चों कोई भी बॉडी कैविटी नहीं है तो उनको बोलेंगे क्या? एसिलोमेट्स, राइट। ये देख सकते हैं यहाँ पर, दिस इज एसिलोमेट्स वाली कैटेगरी। यहाँ पर बॉडी कैविटी है नहीं तो ऐसे ऑर्गेनिज्म को क्या बोलेंगे हम? एसिलोमेट्स बोलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है बच्चों हमारा सेगमेंटेशन। नेक्स्ट है बच्चों क्या हमारा? Segmentation. In some animals, in some animals the body is externally and internally divided into segments. In some animals the body is externally and internally divided into segments with a serial repetition of at least some organs. तो बच्चों कुछ ऑर्गेनिजम्स में क्या होता है, बॉडी इंटरनली भी और एक्सटर्नली भी सेगमेंटेड होती है, डिवाइडेड होती है सेगमेंट्स की फॉर्म में। कुछ ऑर्गेनिजम्स में बॉडी एक्सटर्नली और इंटरनली सेगमेंट्स की फॉर्म में डिवाइडेड होती है और उसमें कुछ ना कुछ ऑर्गन रिपीट हो रहा होगा। मतलब ऐसा होगा कि मान लीजिए एक सेगमेंट, एक segment, another segment, another segment, इस तरीके। तो मान लीजिए टेस्टिस ही है, तो वो ऐसे तीन ऑर्गन मतलब तीन सेगमेंट तक रन कर रहा हो इस तरीके। फिर मान लो सेगमेंट वन है, टू है, थ्री है, एंड these are testis. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर टेस्टिस तीन सेगमेंट तक रन कर रहे हैं। वही बात यहाँ पर बोली जा रही है, फिर से सुन लीजिए और फिर से समझ लीजिए। कुछ ऑर्गेनिज्म की जो बॉडी होती है, कुछ ऑर्गेनिज्म की बच्चों जो बॉडी होती है वो इंटरनली और एक्सटर्नली सेगमेंट्स में डिवाइडेड होती है और इन सेगमेंट्स में कोई ऑर्गन रिपीट कर रहा होता है। In some animals, the body is externally and internally divided into segments with a serial repetition of at least some organs. With a serial repetition of at least some organs. तो वही मैंने यहाँ पर आपको दिखाया कि मान लेते हैं तीन सेगमेंट है और उसमें वहां पर टेस्टिस रन कर रही है उस ऑर्गेनिज्म की। For example, in earthworm, the body shows this pattern called metameric segmentation and the phenomena is known as metamerism. आगे बात बोली गई कि बच्चों अगर हम अर्थवॉर्म की बात करें तो बॉडी इस तरीके का पैटर्न दिखाते हैं, मतलब इंटरनली और एक्सटर्नली सेगमेंटेड होती है, इसको हम बोलते हैं metameric segmentation and the phenomena is metamerism, and the phenomena is metamerism. तो अगर किसी एनिमल में बॉडी एक्सटर्नली और इंटरनली सेगमेंट्स में डिवाइडेड है जहां पर कोई ऑर्गन रिपीट हो रहा होगा तो इसको हम बोलते हैं बच्चों क्या, सेगमेंटेशन। सिंपल भाषा में एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम अर्थवॉर्म में वाले ये चीज देखने को मिलती है तो इसको बोलते हैं मेटामरिक सेगमेंटेशन, मेटामरिक सेगमेंटेशन और फेनोमेना को बोलते हैं मेटामेरिज्म। और बच्चों एक सेगमेंट को, एक सेगमेंट को मेटामर भी बोलते हैं, एक सेगमेंट को यहां पर क्या बोलते हैं, मेटामर। नोटोकॉर्ड, नेक्स्ट देखिए, notochord is a mesodermally derived rod like structure formed on the dorsal side during embryonic development in some animals. तो बच्चों कुछ एनिमल्स में क्या होता है, डोर्सल साइड पे यानी बैक साइड पर एक रॉड लाइक स्ट्रक्चर डेवलप होता है, इसको हम बोलते हैं नोटोकॉर्ड। तो कुछ ऑर्गेनिज्म में एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में डोर्सल साइड में क्या होता है, एक रॉड लाइक स्ट्रक्चर डेवलप होता है जिसको हम बोलते हैं नोटोकॉर्ड। और बच्चों ये मीजोडर्म से डेराइव होता है। Animals with notochord are called chordates. Jin animals के पास बच्चों नोटोकॉर्ड होता है उनको हम कॉर्डेट्स बोलते हैं, और जिन एनिमल्स के पास नोटोकॉर्ड नहीं होता उनको हम नॉन कॉर्डेट्स बोलते हैं। एग्जांपल पॉरीफेरा टू इकाइनोडर्म्स। तो क्या समझा आपने, कुछ ऑर्गेनिज्म में एम्ब्रियोनिक कंडीशन में डोर्सल साइड में एक रॉड लाइक स्ट्रक्चर डेवलप होता है जो कि मेसोडर्म से डराइव होता है, उसको हम बोलते हैं नोटोकॉर्ड। जिन ऑर्गेनिज्म के पास नोटोकॉर्ड होगा उनको हम बोलते हैं कॉर्डेट्स, और जिन ऑर्गेनिज्म के पास नोटोकॉर्ड नहीं होगा उनको हम बोलते हैं नॉन कॉर्डेट्स। एग्जाम्पल क्या दे रखा है बच्चों यहाँ पर, एग्जाम्पल दे रखा है हमें पॉरीफेरा थ्रू इकाइनोडर्म्स।
नेक्स्ट, अब देखो बच्चों, ये अब तक हमने जो भी पढ़ा है उसके बारे में यहां पर एक फ्लो चार्ट दे रखा है, तो उस चीज को एक बार देखते हैं और हम आगे बढ़ते हैं इस चैप्टर में। तो देखिए ध्यान से, सबसे पहले किंगडम एनिमेलिया दे रखा है। सबसे पहले क्या दे रखा है? किंगडम एनिमेलिया। और यहां पे दिखा रखा है कि यहां पर जितने भी ऑर्गेनिज्म की हम बात कर रहे हैं वो सारे के सारे क्या होंगे? मल्टी सेलुलर होंगे। फिर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की अगर हम बात करें तो सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन किसमें होता है? स्पॉन्जेस में। स्पॉन्जेस के फाइलम का नाम क्या होता है बच्चों? पोरीफेरा। पोरीफेरा का मतलब पोर बियरर ऑर्गेनिज्म, क्योंकि इनकी बॉडी में होते हैं पोर्स, और अगर तुमने स्पॉन्ज देखा होगा तो तुम्हें पता होगा कि उसमें पोर्स होते हैं, राइट। सिमेट्री की बात करें, they are mostly asymmetrical and acoelomate है, क्योंकि इनके पास प्रॉपर कोई बॉडी कैविटी नहीं है जो कि मीजोडर्म लाइन करता हो। फिर बच्चों tissue level of organisation, organ level of organisation, organ system level of organisation में अगर हम बात करें, रेडियल सिमेट्री के साथ एसिलोमेट में आते हैं सीलेंट्रेट्स, जिनको हम निडेरियन भी बोलेंगे, और टीनोफोरा। उसके बाद बाइलेटरल सिमेट्री में एसिलोमेट कंडीशन में आ रहे हैं प्लैटीहेलमिन्थ्स, स्यूडोसिलोमेट कंडीशन में आ रहे हैं एस्केलमिन्थेस। बाइलेटरल सिमेट्री स्यूडोसिलोमेट में आ रहे हैं एस्केलमिन्थेस, और बाइलेटरल सिमेट्री सीलोमेट में आ रहे हैं कौन? Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata, Chordata. लेकिन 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 अगर तुम यहां पर ध्यान से देखो, इकाइनोडर्मेटा के आगे क्या लग रहा है? स्टार लग रहा है। भाई क्यों लग रहा है स्टार, ये तो समझ। इसका आंसर सिंपल सा ये है कि इकाइनोडर्मेटा में जो एडल्ट है उसके पास तो रेडियल सिमेट्री होगी, उसके पास कौन सी सिमेट्री होगी? Radial symmetry. और वहीं पे अगर लार्वा है तो उसके पास होगी बाइलेटरल सिमेट्री। ये एक एक्सेप्शन है, इसको याद रख लेना है, दिमाग में बैठा लेना है कि इकाइनोडर्मेटा पे स्टार इसलिए लग रहा है क्योंकि इसमें एडल्ट के पास रेडियल सिमेट्री होती है, लेकिन लार्वा के पास क्या होगी बच्चा? बाइलेटरल सिमेट्री होगी। ठीक है, तो इतना हम समझ चुके हैं, आगे बढ़ते हैं, शुरू करते हैं फाइलम्स को। ठीक है, देख सबसे पहले आ रहा है फाइलम पोरीफेरा। सबसे पहले आ रहा है फाइलम पोरीफेरा। पोरीफेरा का मतलब है पोर बियरिंग बॉडी। इन ऑर्गेनिजम्स की बॉडी, इन ऑर्गेनिजम्स की बॉडी पे होते हैं पोर्स। ठीक है, member of this phylum are commonly known as sponges. इस फाइलम के जो बच्चों मेंबर्स है, इस फाइलम के जो बच्चों मेंबर्स है वो क्या है? स्पॉन्जेस है। वो क्या है बच्चों? वो है sponges. They are generally marine, they are generally what? Marine and mostly asymmetrical animals. तो टिल नाउ हमें क्या इंफॉर्मेशन मिली है? हमें ये इंफॉर्मेशन मिली है कि इस फाइलम के जो मेंबर्स है वो स्पॉन्जेस है।
क्यों है? क्योंकि उनकी बॉडी पर होते हैं पोर्स, इसलिए नाम पड़ा है पॉरीफेरा। तो पॉरीफेरा फाइलम की अगर बात करें तो पॉरीफेरा वर्ड का मतलब है पोर बियरिंग बॉडी होती है, और इस फाइलम के जो मेंबर है वो क्या है बच्चों? स्पॉन्जेस है। इस फाइलम के जो मेंबर्स है वो क्या है? स्पॉन्जेस है। Generally they are marine. Marine का मतलब सॉल्ट वाटर में रहना पसंद करते हैं, सॉल्ट वाटर में रहना पसंद करते हैं। और हमने पहले पढ़ लिया था ये मोस्टली एसिमेट्रिकल है, most of the organisms asymmetrical है, मतलब अगर एक भी प्लेन इनकी बॉडी से हम पास करें तो इनको हम आइडेंटिकल हाफ में डिवाइड नहीं कर सकते। आगे बढ़ते हैं। These are primitive multicellular animals. These are primitive multicellular animals and have cellular level of organization. सही बात है कि गलत बात? बिल्कुल सही बात। यार एक बात समझना, animal kingdom का जो पहला फाइलम है वो कौन है? पॉरीफेरा। और ये जो हम animal kingdom पढ़ रहे हैं इसमें वही एनिमल्स है which are multi cellular. तो सबसे पहले मल्टी सेलुलर एनिमल कौन? पॉरीफेरा। प्रिमिटिव मल्टी सेलुलर एनिमल्स है, और इनके पास कौन सा लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है? सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है। क्योंकि बच्चा हमने पढ़ा था कि इनकी जो बॉडी है वो लूज सेल एग्रीगेट्स की फॉर्म में प्रेजेंट होती है और हल्का फुल्का डिवीजन ऑफ लेबर भी होता है इनके पास। ये हम पढ़कर आए हैं। तो लाला आगे बढ़ और समझ देख। Sponges have a water transport, sponges have a water transport और कैनाल सिस्टम। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट। मतलब एक बात याद रखना, हर फाइलम की एक ना एक विशेषता है, एक क्वालिटी है, एक करेक्टरिस्टिक है। तो अगर मैं बात करूं पॉरीफेरेंस की, पॉरीफेरेंस के पास होता है वाटर ट्रांसपोर्ट या फिर बोलूं कैनाल सिस्टम। कैसे काम करता है थोड़ा सा आइडिया देते हैं, देखिए। ठीक है, हम्म, अब देखिए क्या कह रहा है कि देखो, water enters through minute pores ostia. तो जैसे कि हमने बात करी थी कि इनकी बॉडी पर होते हैं पोर्स, उन पोर्स का नाम होता है ऑस्टिया, उन पोर्स का नाम क्या होता है? ऑस्टिया। तो बच्चों वाटर एंटर करता है इनकी बॉडी में, वाटर एंटर करता है इनकी बॉडी में किसकी थ्रू? ऑस्टिया के थ्रू। किसके थ्रू? ऑस्टिया के थ्रू। ठीक है, आगे, water enters through minute pores ostia in the body wall into a central cavity spongocoel from where it goes out through the osculum. तो ना पूरी बात क्या है, वाटर इनकी बॉडी में एंटर कर रहा है, वाटर इनकी बॉडी में एंटर कर रहा है माइन्यूट पोर्स की मदद से, और ये माइन्यूट पोर्स इनकी बॉडी वॉल में होते हैं जिनको हम बोल रहे हैं ऑस्टिया, और जाता है बॉडी कैविटी में। इनकी बॉडी कैविटी का नाम है स्पॉन्जोसील। इनकी बॉडी कैविटी का नाम क्या है बच्चों? स्पॉन्जोसील। और यहां से, और यहां से फिर पानी बाहर जा रहा है, यहां से फिर पानी बाहर जा रहा है, किसकी मदद से? ऑस्क्यूलम की मदद से।
ऑस्कुलम एक ओपनिंग है। तो दिस इज वाटर ट्रांसपोर्ट और canal system, this is water transport और, और कैनाल सिस्टम, ठीक है। तो स्पॉन्जेस के पास एक अनोखी चीज क्या है, वाटर ट्रांसपोर्ट और कैनाल सिस्टम है, जिसमें क्या होता है, इनकी बॉडी वॉल में पोर्स होते हैं जिनको हम बोलते हैं ऑस्टिया, वहाँ से पानी एंटर करता है, जाता है बॉडी कैविटी स्पॉन्जोसील में, और वहाँ से बाहर निकलता है एक ओपनिंग से जिसको हम बोलते हैं osculum. Now the question arises, इससे क्या फायदा मिलेगा, व्हाट इज द फंक्शन। तो देखो, this pathway of water transport is helpful in food gathering, respiratory exchange and removal of waste. बच्चों ये जो वाटर ट्रांसपोर्ट या फिर कैनाल सिस्टम है, बच्चों ये जो वाटर ट्रांसपोर्ट या कैनाल सिस्टम है, इससे फायदा क्या है? इससे फायदा क्या है? इससे एक तो फूड गैदरिंग हो रही है, खाना मिल रहा है इनको, रेस्पिरेटरी एक्सचेंज हो रहा है और वेस्ट का रिमूवल हो रहा है। कैसे हो रहा है सर? अरे यार एक सिंपल सी बात है, पानी में ऑर्गेनिज्म रह रहा है तो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन लेता है, ठीक है। तो यहाँ पर जब पानी इनकी बॉडी में एंटर करता है उसके साथ खाना भी अंदर जाता है, फूड गैदरिंग हो गई। पानी के साथ अंदर ऑक्सीजन गया और जब पानी ऑस्कुलम से बाहर निकल रहा है तो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल रहा है, रेस्पिरेटरी एक्सचेंज हो गया। पानी के साथ अगर न्यूट्रिएंट्स अंदर जा रहे हैं तो जब पानी बाहर निकलेगा तो वेस्ट को बाहर लेकर निकलेगा। इस तरीके से एक्सक्रीटरी वेस्ट का भी यहाँ पे रिमूवल हो रहा है। तो जब पानी बाहर निकल रहा है, पानी बाहर निकल रहा है तो CO2 और वेस्ट बाहर निकल रहा है। पानी बाहर जब निकल रहा है तो CO2 वेस्ट बाहर निकल रहा है, और पानी जब अंदर जा रहा है तो ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स अंदर जा रहे हैं। ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स कहाँ जा रहे हैं बच्चों? अंदर जा रहे हैं। इस तरीके से बात क्लियर हो गई। आगे देखिए, क्वानोसाइट्स और कॉलर सेल्स, क्वानोसाइट्स और collar cells line the spongocoel and the canals. इनके अंदर बच्चों क्वानोसाइट्स या फिर कॉलर सेल्स होते हैं। इनके पास बच्चों क्वानोसाइट्स या फिर कॉलर सेल्स होते हैं जो कि स्पॉन्जोसील को भी लाइन करते हैं और कैनाल्स को भी लाइन करते हैं। कैनाल्स बेसिकली ऑस्टिया से कनेक्टेड हो सकते हैं, तो ऑस्टिया से कैनाल कनेक्टेड होंगे और वो स्पॉन्जोसील बॉडी कैविटी में लीड करेंगे, ठीक है। क्या बोला मैंने? ऑस्टिया से कैनाल्स कनेक्टेड होंगे जो कि लीड करेंगे स्पॉन्जोसील में। तो स्पॉन्जोसील में और कैनाल में क्वानोसाइट्स या फिर कॉलर सेल्स होते हैं। These are flagellated cells, these are flagellated cells, आपको बात याद रखनी है, ठीक है। कुछ इस तरीके की अगर आप देखोगे।
तो ये एक मैंने यहाँ पर दिखाया है फ्लैजेला को, and and this is choanocytes और कॉलर सेल्स। ठीक है, आगे लिखा है बच्चों डाइजेशन इज इंट्रासेल्युलर। आगे क्या लिखा है बच्चों? डाइजेशन इज इंट्रासेल्युलर। तो कोआनोसाइट्स के अंदर ही डाइजेशन होता है, कोआनोसाइट्स के अंदर ही डाइजेशन होता है। तो देखिए ह्यूमंस की बॉडी में एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन है, एलिमेंट्री कैनाल में हो रहा है, लेकिन यहाँ पर सेल्स के अंदर डाइजेशन हो रहा है तो इसको इंटरसेलुलर बोलते हैं। कोआनोसाइट्स के अंदर डाइजेशन होता है। क्या बनेगा? एक वैक्यूल बनेगी। कोआनोसाइट्स के अंदर क्या बनेगी? एक वैक्यूल बनेगी। वैक्यूल में जाएगा फूड पार्टिकल्स और उसको वहीं पर ब्रेक डाउन करके क्या कर लिया जाएगा? खा लिया जाएगा। तो डाइजेशन इज इंट्रासेलुलर कहां पर हो रहा है? कोआनोसाइट्स के अंदर। The body is supported by a skeleton made up of spicules और स्पॉन्जिन फाइबर्स। बच्चों अगर हम बात करें इनकी बॉडी में स्केलेटन कैसा होता है? स्पिक्यूल्स का बना होता है, स्पॉन्जिन फाइबर का बना होता है। तो आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि मान लीजिए ये एक स्पॉन्ज है और इसकी बॉडी पर इस तरीके से स्पिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, इस तरीके से स्पिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं जो कि किसके बच्चों? कैल्शियम कार्बोनेट के, सिलिका के या फिर स्पॉन्जिन फाइबर के बने हुए हो सकते हैं। Sexes are not separate, sexes separate नहीं है, हर्माफ्रोडाइट कंडीशन। सेक्सेस सेपरेट नहीं है बच्चों, हर्माफ्रोडाइट कंडीशन मतलब मेल और फीमेल एक सिंगल बॉडी के अंदर ही प्रेजेंट है। एक सिंगल ऑर्गेनिज्म के अंदर मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट भी, फीमेल रिप्रोडक्टिव, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट भी, इस तरीके से आप समझ सकते हैं। मतलब हर्माफ्रोडाइट का मतलब बाइसेक्सुअल कंडीशन। तो आगे बात लिखी है that sexes are not separate. Reason मतलब क्या है भाई? हर्माफ्रोडाइट कंडीशन है, मेल और फीमेल दोनों एक सिंगल ऑर्गेनिज्म के अंदर ही है, मतलब male reproductive part and female reproductive part एक सिंगल ऑर्गेनिज्म के अंदर ही देखने को मिलता है। देखो eggs and sperms are produced by the same individual. Hermaphrodite का मतलब क्या है? एग्स और स्पर्म्स को सेम इंडिविजुअल ही यहां पर प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है। Sponges reproduce asexually by fragmentation. बच्चों स्पॉन्जेस एसेक्सुअली भी रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। बच्चों स्पॉन्जेस एसेक्सुअली भी रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, कैसे करेंगे? फ्रेगमेंटेशन की मदद से। स्पॉन्जेस एसेक्सुअली भी रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, कैसे करेंगे बच्चों? फ्रेगमेंटेशन की मदद से। मतलब एक बड़े स्पॉन्ज का अगर एक पार्ट टूट जाता है, फ्रेगमेंट गिर जाता है, तो वो एक नए स्पॉन्ज को बना सकता है, ठीक है। And sexually by formation of gametes, और सेक्सुअली बच्चों रिप्रोड्यूस करते हैं कैसे? गैमेट्स का फॉर्मेशन करके। Fertilization is internal, fertilization and internal and अब यहां पर देखो दे रखा है कि फर्टिलाइजेशन इंटरनल है, मतलब क्या है? कैनाल सिस्टम की ही मदद से, कैनाल सिस्टम की ही मदद से यहां पर क्या होता है? कैनाल सिस्टम की मदद से क्या होता है? जब पानी अंदर जाता है तो स्पर्म्स को अंदर लेके जाएगा और फर्टिलाइजेशन करवाएगा। इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो क्रॉस फर्टिलाइजेशन देखने को मिलता है और इंटरनल है, मतलब बॉडी के अंदर ही हो रहा है फर्टिलाइजेशन, वाटर में नहीं हो रहा है, याद रखिएगा। क्योंकि देखो मैंने बोला कि ये हर्माफ्रोडाइट है, मतलब मेल और फीमेल एक सिंगल इंडिविजुअल में, लेकिन होता क्या है कि कैनाल सिस्टम से दूसरे स्पॉन्ज के स्पर्म्स अंदर आते हैं और फर्टिलाइजेशन होता है। तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन है which is correct, but cross fertilization generally देखने को मिलता है। ओके, डेवलपमेंट इज इनडायरेक्ट। बच्चों आगे लिखा है कि डेवलपमेंट है इनडायरेक्ट। डेवलपमेंट इनडायरेक्ट का मतलब है कि लार्वल स्टेजेस प्रेजेंट। ऐसा नहीं है कि एग से सीधा क्या बनेगा, एग से यंग बनेगा और यंग से एडल्ट बन जाएगा, ऐसा नहीं है। यहां पर एक लार्वल स्टेज देखने को मिलती है। तो डेवलपमेंट इनडायरेक्ट का मतलब सिंपल भाषा में होता है बच्चों लार्वल स्टेज है। तो देखो क्या लिखा है, development is indirect having a larval stage, having a larval stage which is morphologically distinct from the adult, and this is very important. भाई एग से यंग वन बना और यंग वन एडल्ट जैसा दिखने में, ठीक है, तो यहां पर कुछ भी नहीं हो रहा है, मतलब ये जनरल डेवलपमेंट। डेवलपमेंट इनडायरेक्ट का मतलब होता है एक लार्वल स्टेज का होना, और यहां पर जो लार्वा है बच्चों मॉर्फोलॉजिकली एक्सटर्नली एडल्ट से डिफरेंट है दिखने में। देखो development is indirect having a larval stage which is morphologically distinct from the adult, क्योंकि मॉर्फोलॉजिकली एडल्ट से क्या है, डिस्टिंक्ट है। तो दीज आर थ्री एग्जांपल्स जो कि NCERT में गिवन है। अगर मैं बात करूं बच्चों इस पहले एग्जांपल की, ये है Sycon Scypha, this is Euspongia base sponge, and this is Spongilla fresh water sponge. तो बच्चों ये हो गए तीन एग्जाम्पल, साइकॉन यानी साइफा, यूस्पॉन्जिया यानी बेस स्पॉन्ज, स्पॉन्जिला यानी फ्रेश वाटर स्पॉन्ज। ये था हमारा पहला फाइलम पॉरीफेरा। नेक्स्ट फाइलम है बच्चों हमारा सीलेंट्रेट। नेक्स्ट फाइलम बच्चों हमारा सीलेंट्रेटा और निडेरिया। नेक्स्ट फाइलम बच्चों हमारा सीलेंट्रेटा और निडेरिया। देखिए इनका नाम सीलेंट्रेटा इसलिए पड़ा है बिकॉज इनके पास एक कैविटी होती है, इसको बोलते हैं सीलेंटेरॉन। इनका नाम सीलेंट्रेटा इसलिए पड़ा है बच्चों बिकॉज इनके पास एक कैविटी होती है, इसको बोलते हैं सीलेंटेरॉन या फिर गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी, या फिर क्या बोलते हैं बच्चों इसको, गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी। और इनका नाम निडेरिया इसलिए पड़ा है क्योंकि इनके पास एक सेल होती है जिसको बोलते हैं नीडोब्लास्ट, और इस सेल की मदद से ये अपने प्रे को, प्रीडेटर को स्टिंग कर सकते हैं, डंक मार सकते हैं। तो ध्यान से सुनिएगा और बात को बच्चों समझिएगा।
नेक्स्ट फाइलम है सीलेंट्रेटा। सीलेंट्रेटा नाम इसलिए पड़ा है because because of coelenteron gastrovascular cavity होती है इनके पास। निडेरिया क्योंकि इनके पास नीडोब्लास्ट होती है, सबके बारे में बात करेंगे। तो देखिए दे आर एक्वेटिक बच्चों एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स हैं। मोस्टली कैसे होते हैं? मरीन होते हैं। सिसाइल और फ्री स्विमिंग हो सकते हैं। अब यहां पर कुछ पॉइंट को आपको समझते हुए चलना है। अक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स है, मोस्टली कैसे हैं बच्चों? मरीन है, सिसाइल और फ्री स्विमिंग हो सकते हैं। सिसाइल मतलब जो फिक्स्ड रहेंगे, एक ही जगह पर चिपके रहेंगे हमेशा, इनको अपना सबस्ट्रेट मिलेगा और ये वहीं पर अटैच हो जाते हैं। फ्री स्विमिंग का मतलब है जो फ्री स्विमिंग करते रहते हैं, घूमते रहते हैं, मोटाइल है। रेडियली सिमेट्रिकल एनिमल्स है बच्चों। रेडियली सिमेट्री का मतलब हमने क्या पढ़ा था कि अगर सेंट्रल एक्सिस से हम प्लेन पास करेंगे तो हम क्या कर सकते हैं, बॉडी को दो आइडेंटिकल हाफ में डिवाइड कर सकते हैं। सेंट्रल एक्सिस से अगर हम कोई भी प्लेन पास करेंगे तो बॉडी को हम दो आइडेंटिकल हाफ में डिवाइड कर सकते हैं, राइट। देखिए the name is Cnidaria is derived from, एक सेकंड बच्चों, the name is Cnidaria is derived from cnidoblast और नीडोसाइट्स। निडेरिया नाम इसलिए डराइव करा गया क्योंकि इनके पास नीडोब्लास्ट या फिर नीडोसाइट्स होती है, जिसके अंदर स्टिंगिंग कैप्सूल और नेमेटोसिस्ट होता है। जिसके अंदर क्या होता है? स्टिंगिंग कैप्सूल और नेमेटोसिस्ट, और ये टेंटिकल्स और बॉडी पर प्रेजेंट होता है। ये इनके टेंटिकल्स और बॉडी पर प्रेजेंट होता है। Cnidoblast are used for anchorage, defence and for the capture of prey. तो इनका नाम निडेरिया इसलिए पड़ा है क्योंकि इनके पास नीडोब्लास्ट और नीडोसाइट्स होते हैं। नीडोब्लास्ट या नीडोसाइट्स के पास स्टिंगिंग कैप्सूल या फिर नेमेटोसिस्ट होता है, और ये बच्चों टेंटिकल्स और बॉडी पर प्रेजेंट होता है। फंक्शन क्या है? एंकरेज में मदद करता है, मतलब कहीं पर बॉडी को एंकर करने में, पकड़ के रखने में मदद करता है। डिफेंस में अपने प्रीडेटर के खिलाफ इस्तेमाल करने में मदद करता है और प्रे को अटैक करने में भी मदद करता है। मैं आपको नीडोब्लास्ट दिखा देता हूं बच्चों। तो ये जो यहां पर बच्चों आपको इमेज दिख रही है, दिस इज नीडोब्लास्ट। ये जो बच्चों आपको यहां पर इमेज दिख रही है, दिस इज नीडोब्लास्ट। अब नीडोब्लास्ट में बच्चों आपको जो येलो कलर का दिख रहा है, इसको बोलते हैं हम नेमेटोसिस्ट, नेमेटोसिस्ट या फिर स्टिंगिंग कैप्सूल। हाँ जी, तो बच्चों अगर हम बात करें, तो बच्चों अगर हम बात करें नीडोब्लास्ट की, this is the structure of cnidoblast. इसमें एक नेमेटोसिस्ट स्टिंगिंग कैप्सूल होता है, इसमें बच्चों बेसिकली हिप्नोटॉक्सिन भरा होता है। इसमें क्या होता है? बेसिकली हिप्नोटॉक्सिन भरा होता है।
और यहाँ पर आपको उसकी एक ट्यूब भी दिख रही होगी, इसको हम थ्रेड ट्यूब बोलते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं? थ्रेड ट्यूब। इसकी मदद से ये एंकरेज, डिफेंस या फिर अपने कैप्चर कर पाता है, किसको? प्रे को पकड़ पाता है। देखो ये तो हो गई हमारी नीडोब्लास्ट। ओके, आगे देखिए बच्चों, Cnidarians exhibit tissue level of organisation. Cnidarians के बाद बच्चों टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है, मतलब यहां पर कुछ सेल्स जो कि सिमिलर थी उन्होंने ग्रुप बना लिया है और वो मिलकर एक ही काम कर रही है। And they are diploblastic. Diploblastic में सर हमने पढ़ा था, बताओ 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 क्या पढ़ा था हमने? पढ़ा था सर बाहर की तरफ एक्टोडर्म है, अंदर की तरफ एंडोडर्म है और दोनों के बीच में एक अनडिफरेंशिएटेड मीजोग्लिया लेयर है। ठीक है, सब पीछे पढ़कर आए, वही चीजें देखो रिवाइज करवा रहा हूं साथ साथ। Okay, they have a central gastrovascular cavity. देखो आ गया, इनके पास सेंटर में गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी होती है with a single opening, mouth on hypostome. तो बच्चों इनके पास एक सेंट्रल गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी होती है, इसको हम बोलते हैं सीलेंटेरॉन। उसमें एक सिंगल ओपनिंग होती है माउथ हाइपोस्टोम के ऊपर। इसको कुछ हम इस तरीके से दिखा सकते हैं, एक सेकंड, ठीक है। तो देखिए दिस इज माउथ और यहां पर एक सिंगल ओपनिंग है, देखो वो माउथ और एनस दोनों की तरह काम करेगा। और इसके जो नीचे वाला हिस्सा होता है बच्चों, इसको बोलते हैं हाइपोस्टोम। तो आगे हमें क्या पढ़ने को मिल रहा है? आगे हमें पढ़ने को मिल रहा है कि भैया सेंटर में एक गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी है जिसमें एक सिंगल ओपनिंग है माउथ हाइपोस्टोम के ऊपर की। ठीक है, माउथ हो गया और माउथ के नीचे वाले एरिया को क्या बोलते हैं बच्चों? यहाँ पर हाइपोस्टोम बोलते हैं। Digestion is extra cellular and intracellular. दो ही फाइलम मिलेंगे ऐसे, एक सीलेंट्रेटा और इसके बाद वाला टीनोफोरा, जहां पर डाइजेशन एक्स्ट्रा सेलुलर भी है और इंट्रासेलुलर भी, दिमाग में बैठा लीजिए और समझ लीजिए साथ से बात। डाइजेशन इज एक्स्ट्रा सेलुलर और इंट्रासेलुलर का मतलब क्या है बच्चों? पहले एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन होता है, फिर इंट्रासेलुलर डाइजेशन होता है। एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन में जो बड़े बड़े फूड पार्टिकल्स होते हैं उनको छोटे छोटे फूड पार्टिकल्स में तोड़ा जाता है, फिर सेल के अंदर वैक्यूल बना के उनका डाइजेशन कर लिया जाता है। तो डाइजेशन यहाँ पर एक्स्ट्रा सेलुलर होगा फिर इंट्रासेलुलर होगा, ये बात का मतलब ये है। Some of the cnidarians example corals have a endo and have a skeleton composed of calcium carbonate. आगे बोला गया है बच्चों कि कुछ निडेरियंस की अगर हम बात करें, एग्जांपल के तौर पर किसकी बात हो रही है? कोरल्स की। कुछ निडेरियंस की अगर हम बात करें, एग्जांपल के तौर पर किसकी बात हो रही है बच्चों? कोरल्स की। तो इनके पास क्या होता है? इनके पास जो स्केलेटन होता है वो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। कोरल्स आप सभी ने देखे होंगे, वो जो कलरफुल होते हैं, देखा होगा आपने कि जब भी ओशन वगैरह में जाते हो तो कलरफुल कुछ देखने को मिल सकते हैं, वो दोज आर कोरल्स. तो उनका जो स्केलेटन है बच्चों किससे बना हुआ है? Calcium carbonate.
Cnidarians exhibit two basic body forms called polyp and medusa. Cnidarians बच्चों दो बेसिक फॉर्म्स में हमें देखने को मिलते हैं, पॉलिप और मेड्यूसा में। पॉलिप बच्चों सेसाइल होता है एंड सिलेंड्रिकल होता है। किसमें देखने को मिलेगा आपको? हाइड्रा में और एडम्सिया में। वहीं पर अगर हम बात करें मेड्यूसा की, मेड्यूसा अम्ब्रेला शेप होगा, फ्री स्विमिंग होगा, एग्जाम्पल ओरेलिया और जेलीफिश में। तो ये देखिए जरा, ये है वो दो forms, this is medusa and this is polyp. Polyp form के बारे में क्या बात बोली बच्चों? पॉलिप होता है सेसाइल। सेसाइल मतलब एक ही जगह पर फिक्स रहेंगे। सेसाइल का मतलब बच्चों एक ही जगह पर क्या रहेंगे, ये फिक्स रहेंगे। And they are cylindrical, they are what, cylindrical. वही मेड्यूसा की अगर मैं बात करूं तो मेड्यूसा होती है फ्री स्विमिंग स्टेज, ये एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। और कैसी है बच्चों? ये है अम्ब्रेला शेप। कैसी है बच्चों ये? Umbrella shape. एग्जाम्पल्स की अगर हम बात करें तो इसका एग्जाम्पल होगा ओरेलिया जेलीफिश, जो आपको इमेज में भी दिखता हुआ दिख रहा होगा। और वहीं पर पॉलीफॉर्म के हम एग्जाम्पल की बात करें तो हमें दो एग्जाम्पल देखने को मिल सकते हैं। एक तो है हमारा हाइड्रा और दूसरा है एडम्सिया, जिसको बच्चों हम सी एनिमोन भी बोलते हैं। आपके बगल में जो इमेज है this is of Adamsia sea anemone. ठीक है, तो अगर हम बात करें सीलेंट्रेट्स की तो ये दो बेसिक फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, मेड्यूसा फॉर्म जो कि फ्री स्विमिंग स्टेज है और अम्ब्रेला शेप के होते हैं, एग्जाम्पल ओरेलिया जेलीफिश। दूसरा है पॉलीफॉर्म जो कि सेसाइल होते हैं, फिक्स रहेंगे एक जगह पर, सिलेंड्रिकल होते हैं। आप देख सकते हो कि एक सबस्ट्रेट से जुड़ा हुआ है यहाँ पर, example hydra and Adamsia. Those cnidarians, those cnidarians which exist in both forms exhibit alternation, alternation of generation metagenesis. आगे बोला गया है कि बच्चों कुछ निडेरियंस होते हैं जो कि दोनों फॉर्म्स में होते हैं। आगे बोला गया है कि बच्चों कुछ निडेरियंस होते हैं जो कि दोनों फॉर्म्स में होते हैं, वो ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन या फिर मेटाजेनेसिस दिखाते हैं, जिसमें क्या होगा, पॉलिप प्रोड्यूस करेंगे मेड्यूसा को एसेक्सुअली एंड मेड्यूसा फॉर्म करेंगे पॉलिप को सेक्सुअली। इसको मैं आपको एक डायग्राम के थ्रू यहाँ पर समझा देता हूँ ताकि आपको आसानी मिल जाए। ठीक है, डायग्राम से समझ लेते हैं ताकि आपको समझने में आसानी मिल जाए। हम बात कर रहे हैं मेटाजेनेसिस की और एग्जाम्पल क्या है बच्चों हमारा, एग्जाम्पल है ओबिलिया। एग्जाम्पल क्या है बच्चों हमारा, ओबिलिया। देखिए क्या होगा, ठीक है, तो दिस इज अ पॉलिप, यहां से हो रही है बडिंग, ठीक है। मान लेते हैं स्पर्म आएगा, ओवम आएगा, फिर बनेगा जाइगोट, जाइगोट से बनेगा बच्चों एक लार्वा, लार्वा, लार्वा से लार्वा से यंग पॉलिप। देखिए अभी हमने बात करी कि कुछ ऐसे निडेरियंस होते हैं जो कि दोनों फॉर्म्स में एग्जिस्ट करते हैं। बच्चों अभी हमने बात करी कि कुछ ऐसे निडेरियंस होते हैं जो कि दोनों फॉर्म्स में एग्जिस्ट करते हैं, मतलब वो पॉलिप फॉर्म भी दिखाते हैं, मेड्यूसा फॉर्म भी दिखाते हैं, और इस बात को या इस प्रोसेस को बोलते हैं ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन या फिर मेटाजेनेसिस। एग्जाम्पल है ओबिलिया। उसमें बात लिखी गई है कि पॉलिप मेड्यूसा को प्रोड्यूस करते हैं एसेक्सुअली। पॉलिप प्रोड्यूस मेड्यूसा एसेक्सुअली, और साथ साथ बोला गया है कि मेड्यूसा प्रोड्यूस पॉलिप सेक्सुअली, और मेड्यूसा बच्चों प्रोड्यूस कर रहा है पॉलिप को कैसे, सेक्सुअली। तो देख लीजिए, मान लीजिए एक पॉलिप है, मान लीजिए क्या बच्चों ये एक पॉलिप है, और यहां पर हो रहा है बडिंग, यहां पर क्या हो रहा है?
बडिंग। तो बडिंग एक एसेक्सुअल प्रोसेस है और उससे डेवलप हो रहे हैं मेड्यूसा। अब मान लीजिए एक मेल है एक फीमेल है, मेल ने स्पर्म दिया, फीमेल ने ओवम दिया, जाइगोट बना, जाइगोट से फिर एक लार्वा बनता है और जब इस लार्वा को, लार्वा देखो मोटाइल है, लार्वा मोटाइल है, फ्री स्विमिंग है, जैसे इस लार्वा को एक अच्छा सबस्ट्रेट मिलेगा ये वहां पर क्या बना देगा, पॉलिप बना देगा। तो यहां पर पॉलिप ने मेड्यूसा को एसेक्सुअली बनाया और मेड्यूसा ने पॉलिप को सेक्सुअली बनाया। तो ये बात क्लियर हो गई और यहां पर हमारा वो पॉइंट भी कवर अप हो गया। I hope तुम्हें ये बात समझ में आ गई होगी। तो देखिए, Those cnidarians which exist in both forms exhibit alternation of generation, metagenesis. Polyp produce हो रहे हैं मेड्यूसे को, पॉलिप प्रोड्यूस कर रहे हैं मेड्यूसा को एसेक्सुअली और मेड्यूसा फॉर्म कर रहे हैं पॉलिप्स को सेक्सुअली। एग्जाम्पल ओवेलिया, ठीक है। और एग्जाम्पल्स की बात करें बच्चों, एग्जाम्पल्स में कौन कौन आ जाएगा, एक तो फाइजिलिया आ जाएगा which is Portuguese man of war. तो Physalia is basically a jellyfish. इसकी शेप ऐसी थी जैसे पोर्टुगीज ने अपने वॉर के टाइम पे शिप्स का इस्तेमाल करा था। हाँ जी, तो पोर्टुगल ने वॉर के टाइम पर जिस शिप का इस्तेमाल करा था उसकी शेप इससे मिलती जुलती होती है, तो इसको पोर्टुगीज मैन ऑफ वॉर बोलते हैं। एडम्सिया बच्चों, sea anemone, Pennatula, sea pen, Gorgonia, sea fan and Meandrina brain coral are the example of coelenterate. Next है बच्चों फाइलम टीनोफोरा। नेक्स्ट है बच्चों phylum Ctenophora. Ctenophores commonly known as sea walnuts और कॉम्ब जेलीज। टीनोफोरा की बच्चों अगर हम बात करें तो टीनोफोरा में सी वॉलनट्स और कॉम्ब जेलीज आते हैं। टीनोफोरा में कौन आता है बच्चों? Sea walnuts and comb jellies, ठीक है। आगे देखिए, आर एक्सक्लूसिवली मरीन। ये कैसे हैं बच्चों? एक्सक्लूसिवली मरीन है। एक्सक्लूसिवली मरीन का मतलब होता है कि ये खाली सॉल्टी वाटर में ही हमें मिलेंगे। रेडियली सिमेट्रिकल है बच्चों ये भी, ठीक है। They are also diploblastic organisms with tissue level of organisation. तो टीनोफोर्स को बच्चों हम कॉमनली सी वॉलनट या फिर कॉम जेलीज बोलते हैं। एक्सक्लूसिवली मरीन है। एक्सक्लूसिवली मरीन का मतलब है कि सॉल्टी वाटर में ही है सारे के सारे। रेडियली सिमेट्रिकल ऑर्गेनिजम्स है, डिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिज्म है और इनके पास टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है। आगे बोला गया है the body bears eight external rows of ciliated comb plates. इनकी बॉडी पर बच्चों बाहर की तरफ एट रो में सिलिएटेड प्लेट्स होती हैं या कॉम्प्लेट्स होती हैं। क्या बोल रहे हैं? The body bears eight external rows of ciliated comb plates, जो कि इनकी लोकोमोशन में मदद करती है, जो कि इनकी किसी में मदद करी है बच्चों, लोकोमोशन में मदद करी है। तो बॉडी में एट एक्सटर्नल रो में सिलिएटेड कॉम्प्लेट्स होते हैं जो कि इनकी लोकोमोशन में क्या करते हैं, मदद करते हैं। ये देखिए जरा, तो यहाँ पर अगर आप बॉडी पर ध्यान से देखेंगे तो बॉडी पर आपको क्या दिखेंगी, एट एक्सटर्नल रॉड्स दिखेंगी सिलिएटेड कॉम्प्लेट्स। तो these are ciliated comb plates, और इन सिलिएटेड कॉम्प्लेट्स की अगर हम बात करें तो किस चीज में मदद करिए बच्चों, इनकी लोकोमोशन में मदद करिए, ठीक है। आगे देखो, Digestion is both extracellular and intracellular. अब तुम्हें बताने की जरूरत नहीं है, तुम ऑलरेडी सीख चुके हो कि सर पहले एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन होगा, उसके बाद जब बड़े पार्टिकल को हमने छोटे पार्टिकल में तोड़ दिया है तो उसके बाद सेल के अंदर वैक्यूल में ले जाकर उसका फर्दर डाइजेशन हो जाएगा। तो पहले एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन है, फिर इंट्रासेलुलर डाइजेशन है। उसके अलावा बच्चों दे शो बायोलुमिनेसेंस, मतलब ये ऐसे लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, ये ऐसी जेलीफिशेस हैं जो लाइट को एमिट करती हैं। तो बायोलुमिनेसेंस प्रॉपर्टी है the property of a living organism to emit light, ये टीनोफोर्स में बहुत अच्छे से आपको देखने को मिलेंगी। सेक्सेस आर नॉट सेपरेट, बच्चों यहां पर भी हर्माफ्रोडाइट कंडीशन है, मतलब सेम ही इंडिविजुअल में आपको मेल और फीमेल देखने को मिले। Reproduction takes place only by sexual means, बच्चों इनका रिप्रोडक्शन मेनली सेक्सुअल मींस से होता है। फर्टिलाइजेशन यहां पर एक्सटर्नल है। फर्टिलाइजेशन कैसा है बच्चों, यहां पर एक्सटर्नल है with indirect development. Indirect development का मतलब सर इनके पास लार्वा होता है। एग्जाम्पल की बात करें बच्चों, एग्जाम्पल प्लूरोब्राचिया एंड टीनोप्लाना, और यहां पर और यहां पर NCERT में जो डायग्राम दे रखा है this is Pleurobrachia, this is Pleurobrachia, और यहां पर आपको टेंटिकल्स भी दिख रहे होंगे दो, तो टेंटिकल्स भी हो सकते हैं, नहीं भी हो सकते, दोनों कैटेगरी देखने को मिलेगी, टेंटिकल्स हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते, ठीक है। तो ये थे बच्चों टीनोफोरा। नेक्स्ट है बच्चों प्लेटी हेलमिन्थ्स। नेक्स्ट है बच्चों प्लेटी हेलमिन्थ्स। प्लेटी हेलमिन्थ्स को हम फ्लैट वर्म्स भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं देखिए, they have dorsoventrally flattened body, hence are called flat worms. बच्चों इनकी डोर्सल और वेंट्रल पोजीशन में जो बॉडी होती है वो फ्लैट होती है। इनकी डोर्सल और वेंट्रल पोजीशन में जो बॉडी होती है कैसी होती है बच्चों, फ्लैट होती है। तो इसको, इनको हम क्या बोलते हैं, flat worms. These are mostly endoparasites found in animals including human. अगर हम इस फाइलम के ऑर्गेनिजम्स की बात करें तो ये मोस्टली एंडोपैरासाइट्स है। एंडोपैरासाइट्स मतलब होस्ट की बॉडी के अंदर रहते हैं और ह्यूमन बींग्स भी इनके होस्ट की तरह काम करते हैं। तो प्लेटी हेलमिन्थ्स का जनरल नेम क्या मिला आपको बच्चों, Flatworms. आगे देखिए, flatworms are bilaterally symmetrical. Flatworms बच्चों बाइलेटरली कैसे होते हैं? सिमेट्रिकल होते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, एसिलोमेट एनिमल्स है with organ level of organisation. Further बातें बच्चों आपको क्या दिख रही है? फर्दर बातें बच्चों आपको यहां पर यह दिख रही है कि अगर मैं फ्लैट वॉर्म्स की बात करूं तो फ्लैट वॉर्म्स बायलेटरली सिमेट्रिकल है। बायलेटरली सिमेट्रिकल का मतलब क्या पढ़ा था हमने कि अगर एक सिंगल प्लेन को बॉडी से पास करे तो वो सिंगल प्लेन बॉडी को आइडेंटिकल राइट और लेफ्ट हाफ में डिवाइड कर दे। ट्रिप्लोब्लास्टिक का मतलब बच्चों यहां पर एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच में मीजोडर्म जर्म लेयर भी प्रेजेंट है। एसिलोमेट एनिमल्स का मतलब है यहां पर बॉडी वॉल और गट वॉल के बीच में बॉडी कैविटी नहीं है जो कि मीजोडर्म से लाइन हो। With organ level of organisation मतलब बच्चों टिश्यूज ने यहां पर मिलकर ऑर्गन बना लिया, that is organ level of organisation. Hooks and suckers are present in the parasitic forms. बच्चों पैरासिटिक फॉर्म्स के पास हुक्स और सकर्स भी होते हैं। पैरासिटिक फॉर्म्स के पास क्या होते हैं? हुक्स एंड सकर्स। अब आपको इतना तो समझ में आ रहा होगा, हुक्स अटैचमेंट में हेल्प करेंगे एंड सकर्स एब्जॉर्प्शन में हेल्प करेंगे, ठीक है। Some of them absorb nutrients from the host directly through their body surface. कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स भी हैं बच्चों इसमें जो कि न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब कर रहे हैं directly from their body surface, मतलब होस्ट से जाकर चिपके हुए हैं और होस्ट की बॉडी से ये क्या कर रहे हैं, चीजों को एब्जॉर्ब कर रहे हैं अपने बॉडी सरफेस से डायरेक्टली। भाई सकर्स उस चीज में मदद कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? बिल्कुल। तो some of them absorb nutrients from the host directly thro their body surface. Specialised cells called flame cells help in osmoregulation and excretion. बच्चों इनके पास स्पेशलाइज्ड सेल्स होती है जिसको हम बोलते हैं फ्लेम सेल्स। इनके पास स्पेशलाइज्ड सेल्स होते हैं जिसको हम क्या बोलते हैं? फ्लेम सेल्स बच्चों, जो कि ऑस्मोरेगुलेशन में एंड एक्सक्रीशन में मदद करती है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखिएगा। फ्लेम सेल्स इनका करेक्टरिस्टिक फीचर होता है। सेक्सेस आर नॉट सेपरेट बच्चों, सेक्सेस आर नॉट सेपरेट का मतलब मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम सेम ही इंडिविजुअल में आपको देखने को मिलेंगे। फर्टिलाइजेशन लेकिन इंटरनल है। फर्टिलाइजेशन कैसा है बच्चों? इंटरनल है, बॉडी के अंदर ही होगा। और डेवलपमेंट काफी सारी लार्वल स्टेजेस से होती है। डेवलपमेंट कैसे होगी बच्चों? काफी सारी लार्वल स्टेजेस से होगी। Some members like planaria possess high regeneration capacity. कुछ मेंबर्स के पास बच्चों हाई रीजनरेशन कैपेसिटी है। एग्जांपल इज प्लेनेरिया। आप सभी को पता है कि प्लेनेरिया के अगर हम तीन टुकड़े कर देंगे तो उन तीनों टुकड़ों से वो एक नया ऑर्गेनिज्म बन सकता है। तो एग्जाम्पल में बच्चों Taenia, tapeworm, Fasciola, liver fluke आ जाएगा। तो यहां पर ये रहे इमेजेस बच्चों, ये है हमारा टेपवॉर्म।
और ये है लीवर फ्लूक, और यहाँ पर आपको जो दिख रहे हैं दीज आर सकर्स। और अगर आप ये वाला एरिया देखोगे टेपवर्म का, तो यहाँ पर आपको हुक्स एंड सकर्स, ठीक है। तो ये है फाइलम प्लेटीहेल्मिन्थ्स। अब देखो एक बात मैंने आपको बताई थी कि हर फाइलम की कुछ विशेषता, कैसे सर? अरे यार देखो ना, अगर स्पॉन्जेस की बात करें तो स्पॉन्जेस के पास कैनाल सिस्टम था, सीलेंट्रेट्स के पास नीडोब्लास्ट थी, टीनोफोर्स के पास बायोलुमिनेसेंस प्रॉपर्टी थी और सिलिएटेड कॉम्प्लेक्स थी। प्लेटीहेल्मिन्थ्स की बॉडी डोर्सो वेंट्रल फ्लैटेंड है, दे हैव फ्लेम सेल्स, इस तरीके से। नेक्स्ट है बच्चों फाइलम एस्कलमिन्थिस। बच्चों नेक्स्ट है फाइलम एस्कलमिन्थिस। फाइलम एस्कलमिन्थिस के अगर बारे में बात करें तो body of Aschelminthes is circular in cross section. अगर हम एस्कलमिन्थिस की बात करें तो इनकी बॉडी कैसी है बच्चों? सर्कुलर है क्रॉस सेक्शन। क्रॉस सेक्शन में थ्री डी में अगर इनकी बॉडी आप देखोगे तो आपको कैसे दिखेगी? सर्कुलर देखने को मिलेगी। Hence the name round worms, और इसलिए इनका नाम क्या पड़ा है? राउंड वॉर्म्स। एस्कलमिन्थिस की बॉडी सर्कुलर होती है क्रॉस सेक्शन में, इसी वजह से बच्चों इनका नाम हमने क्या रखा है? राउंड वॉर्म्स रखा है। बच्चों ये फ्री लिविंग भी हो सकते हैं। फ्री लिविंग मतलब किसी भी होस्ट पे डिपेंडेंट नहीं है, एक्वेटिक एनवायरनमेंट में रह सकते हैं, टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट में रह सकते हैं, और पैरासाइट्स भी हो सकते हैं, प्लांट और एनिमल्स। देखो अगर हम एस्कलमिन्थेस की बात करें तो ये free swimming stage, sorry free living stage में भी हो सकते हैं। फ्री स्विमिंग नहीं, फ्री लिविंग स्टेज में। फ्री लिविंग का मतलब क्या है? फ्री लिविंग का मतलब है किसी पे डिपेंडेंट नहीं है, अपनी खुली जिंदगी जी रहा है, इंडिपेंडेंटली जी रहा है। पैरासिटिक हो सकते हैं प्लांट्स और एनिमल्स में, एक्वेटिक हो सकते हैं, टेरेस्ट्रियल हो सकते हैं। अब राउंड वॉर्म्स की बात करें तो राउंड वॉर्म्स है organ system level of organisation. तो देखिए अब एक बात समझिए, स्पॉन्जेस के पास था cellular level of organisation, coelenterates और टीनोफोरा के पास था tissue level of organisation, Platyhelminthes के पास आया ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, और एस्कलमिन्थेस से शुरू हुई organ system level of organisation. ये बायलेटरली सिमेट्रिकल एनिमल्स हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक है एंड स्यूडोसिलोमेट एनिमल्स है। अब देखिए बायलेटरल सिमेट्री की अगर हम बात करें तो देखिए स्पॉन्जेस तो मोस्टली एसिमेट्रिक थे, सीलेंट्रेट और टीनोफोरा की अगर हम बात करें तो ये रेडियल सिमेट्री वाले थे, और प्लेटीहेल्मिन्थ्स से बायलेटरल सिमेट्री की शुरुआत हुई। ठीक है, अब फर्दर अगर बात करूं, फर्दर अगर बात करूं तो सीलेंट्रेट और टीनोफोरा कैसे थे? डिप्लोब्लास्टिक। प्लेटीहेल्मिन्थ था ट्रिप्लोब्लास्टिक, लेकिन प्लेटीहेल्मिन्थ था एसिलोमेट। अब यहां पर अगर एस्कलमिन्थेस की बात करें, ये भी ट्रिप्लोब्लास्टिक है लेकिन दे आर स्यूडोसिलोमेट। और स्यूडोसिलोमेट में हमने पढ़ा था कि जो मीजोडर्म है वो स्कैटर्ड पाउचेस की फॉर्म में प्रेजेंट है, कहां पर? एक्टो और एंडोडर्म के बीच में। तो बच्चों इकलौते सिलोमेट एनिमल से ये बात आपको दिमाग में अच्छे से बैठा लेनी है, आपको बच्चे अच्छे से याद रखनी है।
ठीक है, आगे देखो, alimentary canal is complete with a well developed muscular pharynx. तो यहां पर एलिमेंट्री कैनाल कंप्लीट हो चुका है, याद है ना, टू सेपरेट ओपनिंग होगी, एक माउथ की तरह काम करेगी, एक एनस की तरह, और इसके पास एक वेल डेवलप्ड मस्कुलर फेरिंग्स भी है। क्या बात समझ में आ रही है? देखिए एलिमेंट्री कैनाल कंप्लीट है with a well developed muscular pharynx. आगे, an excretory tube removes body waste from the from the body cavity. एक एक्सक्रीटरी ट्यूब होती है बच्चों जो बॉडी वेस्ट को निकालती है from body cavity through excretory pore. एक एक्सक्रीटरी ट्यूब होती है बच्चों इनके पास जो कि बॉडी वेस्ट को निकालती है बॉडी कैविटी में से, किससे? एक्सक्रीटरी पोर की मदद से। कुछ इस तरीके का होता है वो स्ट्रक्चर, ठीक है, कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है बच्चों। This excretory pore, excretory canal. तो जैसा कि हमने पढ़ा कि इनके पास एक्सक्रीटरी ट्यूब होती है जो कि वेस्ट को बॉडी कैविटी में से निकालती है थ्रू एक्सक्रीटरी पोर। तो इस तरीके से एक्सक्रीटरी ट्यूब या कैनाल होती है जो कि एक्सक्रीटरी पोर की मदद से इनके अंदर से वेस्ट निकालती है। इसको रेनेट सेल भी बोल देते हैं, ठीक है। एक्सक्रीटरी कैनाल यानी ट्यूब्स हैं जो कि एक्सक्रीटरी वेस्ट को क्या कर रहे हैं बच्चों, या फिर मेटाबॉलिक वेस्ट को एक्सक्रीटरी पोर से बाहर निकाल रहे हैं। और ये सिंपली बच्चों सेल्स होती है, ये न्यूक्लियस बनाया मैंने यहाँ पर। आगे देखिए, सेक्सेस आर सेपरेट। देखिए अभी तक सेक्सेस सेपरेट नहीं थे या फिर हम देख रहे थे हर्माफ्रोडाइट कंडीशन। यहां पर बच्चों सेक्सेस सेपरेट है, डायोशियस कंडीशन है। क्या कंडीशन है? डायोशियस। देखिए एक कंडीशन होती है मोनोशियस कंडीशन, जिसको हम बाइसेक्सुअल कंडीशन या फिर हर्माफ्रोडाइट कंडीशन, या फिर क्या बोलते हैं बच्चों इसको हम, हम बोलते हैं हर्माफ्रोडाइट कंडीशन बोलते हैं। तो मोनोशियस, बाइसेक्सुअल और हर्माफ्रोडाइट कंडीशन का मतलब सिंपल सा ये है कि एक सिंगल बॉडी में, एक सिंगल ऑर्गेनिज्म में मेल फीमेल, मेल पार्ट और फीमेल पार्ट प्रेजेंट होता है। डायोशियस की बात करें तो मेल बॉडी अलग है, फीमेल बॉडी अलग है, मतलब मेल ऑर्गेनिज्म अलग है, फीमेल ऑर्गेनिज्म अलग है। इसको हम सेक्सेस आर सेपरेट या सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म भी बोलते हैं।
आगे देखिए, males and females are distinct. तो सेक्सेस आर सेपरेट या फिर डायोशियस कंडीशन का मतलब है कि male and female are distinct. Often females are longer than males. अगर हम बात करें फीमेल्स की तो फीमेल बच्चों लॉन्गर होती है इन कंपैरिजन टू मेल्स। मैं आपको दिखा देता हूं। तो यहां पर ये जो इमेज है बच्चों ये एस्केरिस की, इसको हम कॉमन राउंड वॉर्म भी बोलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेल के रिस्पेक्ट में फीमेल लार्जर है, या पर्टिकुलरली बोलूँ सॉरी लॉन्गर है। और आपको एक चीज और नजर आ रही होगी, they are circular in cross section. Fertilization की बात करें तो बच्चों फर्टिलाइजेशन इनके अंदर भी इंटरनल होता है, फीमेल बॉडी के अंदर होगा। डेवलपमेंट में be direct, young one resemble the adult, और इनडायरेक्ट। तो डेवलपमेंट बच्चों डायरेक्ट भी हो सकती है कि वहां पर क्या होगा, जाइगोट से यंग वन बनेगा जो कि एडल्ट जैसा ही होगा दिखने में, या फिर इनडायरेक्ट हो सकता है, मतलब लार्वल स्टेज प्रेजेंट है। एग्जाम्पल की बात करें तो Ascaris round worm, Wuchereria filarial worm जो कि फाइलेरियासिस को कॉज करता है, एलिफेंटियासिस को कॉज करता है, एंड एनसाइलोस्टोमा हुकवॉर्म। तो ये है बच्चों हमारा एस्कलमिन्थेस, ठीक है। और ये हमारा एग्जाम्पल हो गया जो दे रखी है इमेज हमें एस्केरिस की, देख सकते हैं females are longer than males. Next है बच्चों फाइलम एनेलिडा। नेक्स्ट है बच्चों फाइलम एनेलिडा। अब एनेलिडा वर्ड का मतलब क्या है, देखो एनेलिडा वर्ड का मतलब होता है एन्यूलस रिंग्स। एनेलिडा फाइलम का मतलब होता है बच्चों एन्यूलस रिंग्स, मतलब जो बॉडी है, जो बॉडी है ऑर्गेनिज्म की वो ऐसे रिंग्स की फॉर्म में प्रेजेंट, जो बॉडी है ऑर्गेनिजम्स की बच्चों वो ऐसे रिंग्स की फॉर्म में प्रेजेंट है, मतलब body is externally and internally segmented, जिसको हमने क्या बोला था, मेटामरिक सेगमेंटेशन। पेनामोला को मेटामरिज्म बोला था, और इन सेगमेंट्स को क्या बोला था हमने, मेटामर्स, याद है कुछ? तो ये एनालिट्स के अंदर ही होती है, हमने डिस्कस भी करा था भाई। अर्थवॉर्म मतलब इसी फाइलम को बिलोंग करेगा। पढ़ने चल रहे हैं आगे इसको, देखिए बच्चों, दे मे बी एक्वेटिक, यानी मरीन और फ्रेश वाटर दोनों में आपको देखने को मिलेंगे। बच्चों ये एक्वेटिक भी हो सकते हैं, टेरेस्ट्रियल भी हो सकते हैं। बच्चों ये एक्वेटिक भी हो सकते हैं, टेरेस्ट्रियल भी हो सकते हैं, और एक्वेटिक में ये आपको मरीन वाटर में, फ्रेश वाटर में, दोनों में देखने को मिल सकते हैं। फ्री लिविंग है, कुछ तो फ्री लिविंग है, इंडिपेंडेंटली जी रहे हैं, ऐश कर रहे हैं अपनी जिंदगी में। कुछ है बच्चों पैरासिटिक। पैरासिटिक मतलब होस्ट पर डिपेंडेंट है। एग्जाम्पल आपने लीच का नाम सुना है, लीच जो खून को क्या करता है, सकआउट करता है। They exhibit organ system level of organisation. तो अब तो भैया organ system level of organisation ही हमें देखने को मिलेगा, और बायलेटरल सिमेट्री भी होती है इनके पास। बच्चों ये ट्रिप्लोब्लास्टिक है, मेटामरिकली सेगमेंटेड ऑर्गेनिजम्स है जो मैं आपको बता रहा था। क्या शो करते हैं, they show metamerically segmented condition.
तो मेटामेरिकली सेगमेंटेड है। सीलोमेट एनिमल्स है, फर्स्ट सीलोमेट एनिमल्स। तो यहां से सिलोम वाली कंडीशन शुरू हुई है कि ऐसे ऑर्गेनिजम्स के पास गट वॉल और बॉडी वॉल के बीच में एक बॉडी कैविटी है जिसको मीजोडर्म दोनों तरफ से लाइन कर रहा है। तो फर्स्ट सीलोमेट एनिमल्स हैं ये बच्चों। Their body surface is distinctly marked out into segments. इनके अगर हम बॉडी सरफेस को देखें तो बच्चों सेगमेंट्स में या मेटामर्स में मार्क्ड होता है और इसलिए फाइलम का नाम पड़ा है एनिलिडा। देखो एन्यूलस रिंग्स जो मैं आपको बता रहा था, एन्यूलस मतलब लिटिल रिंग्स। हाँ जी, तो बच्चों अगर हम इनके बॉडी सरफेस को देखें तो वो सेगमेंट्स में मार्क्ड आउट है, इन सेगमेंट्स को मेटामर्स बोलते हैं और इसलिए इस फाइलम का नाम पड़ा है एनिलिडा, मतलब एन्यूलस यानी little rings. They possess longitudinal and circular muscles which help in locomotion. बच्चों इनके पास लॉन्गिट्यूडनल या फिर सर्कुलर मसल आपको देखने को मिल सकती है। बच्चों इनके पास लॉन्गिट्यूडनल या फिर सर्कुलर मसल्स आपको देखने को मिल सकती है जो कि लोकोमोशन में मदद करेगी। जो कि किसमें मदद करेगी बच्चों? लोकोमोशन में मदद करेगी। आपने अर्थवर्म को चलते हुए देखा होगा, वो कुछ ऐसे उठ उठ के चलता है, वो कुछ ऐसे बच्चों उठ उठ के चलता है, कुछ ऐसे उठ उठ के चलता है, आपने देखा, नोटिस करें? तो वो लॉन्गिट्यूडनल और सर्कुलर मसल्स की मदद से लोकोमोशन करके दिखाता है, राइट। तो मतलब उस टाइम पे लॉन्गिट्यूडनल और सर्कुलर मसल्स आपस में कॉन्ट्रैक्ट कर रही होती है। Aquatic annelids like Nereis possess lateral appendage parapodia which help in swimming. अब जो एक्वेटिक एनालिड है, एग्जांपल है बच्चों नेरिस, उसके पास लेटरल अपेंडेजेस होते हैं जिसको हम बोलते हैं पैरापोडिया, और वो उसकी मदद से स्विमिंग कर पाता है। मैं आपको दिखा देता हूं बच्चों। देखिए दो हमें एग्जांपल दे रखे हैं, एक तो हमें दे रखा है लीच और एक दे रखा है बच्चों हमें नेरिस। नेरिस को अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये जो है ये पार्ट, दिस इज पैरापोडिया। तो नेरिस के पास लेटरल अपेंडेजेस होती है बच्चों, नेरिस के पास लेटरल अपेंडेजेस होती है जिनको हम बोलते हैं पैरापोडिया, जो कि स्विमिंग में मदद करती है नेरिस के, ठीक है। तो दीज आर पैरापोडिया। हाँ जी, आगे देखिए, Nereis possess lateral appendages parapodia which help in swimming. A closed circulatory system is present. बच्चों यहाँ पर क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम प्रेजेंट होता है, मतलब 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 सर जो ब्लड है वो close network of blood vessels में फ्लो करता है, ओपनली ओपनली सेल्स को बेदिंग नहीं करवाता, राइट।
Nephridia help in osmoregulation and excretion. बच्चों यहाँ पर नेफ्रीडिया होता है इनके पास, जिसकी वजह से ऑस्मोरेगुलेशन यानी वाटर एंड सॉल्ट का इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस, वाटर और इलेक्ट्रोलाइट का या वाटर और सॉल्ट्स का बैलेंस करते हैं, ठीक है, और एक्सक्रीशन में मदद करता है। नेफ्रीडिया इनका ऑस्मोरेगुलेशन और एक्सक्रीशन में क्या कर रहा है बच्चों, यहाँ पर मदद कर रहा है। Neural system consist of paired ganglia connected by lateral nerves to a double ventral nerve cord. अब न्यूरल सिस्टम की हम बात करें तो देखिए किस तरीके से प्रेजेंट होगा, किस तरीके से प्रेजेंट होगा देखिए। तो न्यूरल सिस्टम की बच्चों अगर हम बात करें, गैंग्लिया है, these are connectives, this double ventral nerve cord. देखिए अगर हम इसके नर्वस सिस्टम की बात करें तो पेयर्ड गैंग्लिया है, पेयर्ड गैंग्लिया है जो कि लेटरल नर्व से या फिर कनेक्टिव से आपस में जुड़े हुए हैं to a double ventral nerve cord. यहाँ पर आपको डबल वेंट्रल नर्व कॉर्ड दिख रहा है और साथ में पेयर्ड गैंग्लिया दिख रही है जो कि कनेक्टिव्स की वजह से या लेटरल नर्व्स की वजह से आपस में जुड़े हुए हैं, ठीक है। आगे फर्दर अगर हम बात करें बच्चों नेरिस की, तो Nereis an aquatic form is dioecious. Nereis की अगर हम बात करें बच्चों, नेरिस डायोशियस है, मतलब मेल एंड फीमेल अलग अलग है, अलग अलग बॉडी में है। वहीं अर्थवॉर्म एंड लीचेस की बात करें तो दे आर मोनोशियस। अर्थवॉर्म और लीचेस की बात करूंगा तो ये कैसे होंगे बच्चों, ये होंगे मोनोशियस, मतलब एक सिंगल बॉडी में मेल और फीमेल आपको दोनों यहाँ पर देखने को मिलेंगे। रिप्रोडक्शन कैसा होगा बच्चों, रिप्रोडक्शन होगा सेक्सुअली। एग्जाम्पल नेरिस हो गया, Pheretima which is earthworm, Hirudinaria which is blood sucking leech. तो दीज आर द एग्जाम्पल्स। और न्यूरल सिस्टम कुछ इस तरीके से होगा कि एक डबल वेंट्रल नर्व कॉर्ड है, वो गैंग्लिया से जुड़ा हुआ है कनेक्टिव्स की मदद से, राइट। और याद रखना वेंट्रल साइड में नर्व कॉर्ड होता है इनका।
नेक्स्ट, नेक्स्ट है बच्चों फाइलम आर्थ्रोपोडा। नेक्स्ट है बच्चों फाइलम आर्थ्रोपोडा। और आर्थ्रोपोडा का मतलब क्या होता है देखिए, आर्थ्रो मतलब जॉइंट, पोडा मतलब अपेंडेजेस, पोडा मतलब अपेंडेजेस। ये क्या दिखाते हैं बच्चों, ये जॉइंट अपेंडेजेस वाली कंडीशन दिखाते हैं। क्या दिखाते हैं बच्चों, ये दिखाते हैं जॉइंट अपेंडेजेस वाली कंडीशन। फाइलम आर्थ्रोपोडा की बात करें तो आर्थ्रो मतलब जॉइंट, पोडा मतलब अपेंडेजेस, तो दे शो जॉइंट अपेंडेजेस वाली कंडीशन, ठीक है। तो इनके मतलब अपेंडेजेस या लेग्स आपस में जुड़े हुए होते हैं, आपको देखने को मिल जाएगा अभी। This is the largest phylum of Animalia which include insects. बच्चों ये लार्जेस्ट फाइलम है एनिमेलिया का। एनिमेलिया का जो सबसे बड़ा फाइलम है वो है आर्थ्रोपोडा, और इसमें कौन आते हैं, इसमें इंसेक्ट्स आते हैं। आपको पता है इंसेक्ट्स का नंबर कितना ज्यादा है। Over two third of all name species on earth are arthropod. तो बच्चों अर्थ पर जितनी भी नेम्ड स्पीशीज है, अर्थ पर बच्चों जितनी भी नेम्ड स्पीशीज है उसमें टू बाय थर्ड आर्थ्रोपोड्स होते हैं, इसलिए हम इनको लार्जेस्ट फाइलम में कंसीडर कर रहे हैं। बात करें बच्चों, इनके पास organ system level of organisation होता है, ये बायलेटरल सिमेट्री दिखाते हैं, they are triploblastic organisms. And जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज यहां पर आपको दिखेगी कि दे आर ऑल्सो सेगमेंटेड। तो अभी हमने बात करी थी कि एनालिड सेगमेंटेशन दिखाते हैं, अभी हमने बात करी थी कि एनालिड सेगमेंटेशन दिखाते हैं, उसके अलावा बच्चों आर्थ्रोपॉड्स भी सेगमेंट, सेगमेंटेशन दिखाते हैं। अगर आपने कॉकरोच वगैरह को देखा होगा तो उसकी बॉडी बाहर से आपको सेगमेंट्स की फॉर्म में दिखेगी, तो ये भी सेगमेंटेड है, सेगमेंट्स दिखा रहे हैं। And they are also coelomate animals. तो याद रखिएगा एनालिडा के अलावा आर्थ्रोपोड सेगमेंटेड होते हैं। The body of arthropod is covered by chitinous exoskeleton. Chitinous exoskeleton. बच्चों अगर हम बच्चों अगर हम आर्थ्रोपोड की बॉडी की बात करें तो वो एक काइटिनियस एक्सोस्केलेटन से कवर्ड होते हैं। मतलब आर्थ्रोपोड्स के पास एक एक्सोस्केलेटन होता है, किसका? काइटिन का। तो body consist of head, thorax and abdomen. Head, thorax and क्या देखने को मिलेगा बच्चों आपको? एब्डोमेन यहां पर देखने को मिलेगा। अगर हम बॉडी की बात करें तो बॉडी तीन पोर्शन में डिवाइडेड है, head, thorax and abdomen. And they have, देखो दे हैव जॉइंटेड अपेंडेजेस, इनके पास जॉइंटेड अपेंडेजेस होते हैं, इसलिए नाम पड़ा है आर्थ्रोपोडा। तो बॉडी की बात करें, बॉडी तीन पोर्शन में डिवाइडेड है, हेड, थोरेक्स एंड एब्डोमेन में। ये जॉइंटेड अपेंडेजेस दिखाते हैं, इसलिए इनका नाम पड़ा है आर्थ्रोपोडा। रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स की अगर हम बात करें, रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स की अगर हम बात करें तो बच्चों इनके पास गिल्स होते हैं, बुक गिल्स होते हैं, बुक लंग्स होते हैं और ट्रैकियल सिस्टम होता है। रेस्पिरेटरी सिस्टम की अगर हम बात करें तो रेस्पिरेटरी सिस्टम में इनके पास गिल्स होते हैं। गिल्स होंगे बच्चों ल्यूमुलस के पास, सॉरी गिल्स होंगे प्रॉन के पास, बुक गिल्स होंगे ल्यूमुलस के पास, बुक लंग्स होंगे स्पाइडर्स के पास, एंड ट्रैकियल सिस्टम होगा इंसेक्ट्स के पास। ठीक है, फिर से सुनिए और फिर से समझिए मेरी बात को बच्चों। भाई एक सिंपल सी बात है, अगर हम इसके रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स की बात करें लार्जेस्ट फाइलम की, तो यहाँ पर गिल्स देखने को मिलेगा आपको प्रॉन के पास, बुक गिल्स आपको देखने को मिलेंगे ल्यूमुलस के पास, बुक लंग्स आपको देखने को मिलेंगे स्पाइडर्स के पास, और ट्रैकियल सिस्टम देखने को मिलेगा आपको इंसेक्ट्स के पास। तो बुक गिल्स का मतलब क्या है बच्चों? बुक गिल्स का मतलब क्या है कि इनकी जो शेप होती है वो बुक के पेजेस जैसी होती है, इसलिए बुक गिल्स बोलते हैं। गिल्स आप सभी को पता है, तो यहाँ पर गिल्स की जो शेप है वो बुक के पेजेस की जैसे, इसलिए बोलते हैं बुक लंग्स। और बुक लंग्स का मतलब क्या है यहाँ पर कि बुक के पेजेस की तरह यहाँ पर लंग्स है। भाई गिल्स आप सभी को पता है, बुक गिल्स का मतलब है कि यहाँ पर जो गिल्स की शेप है वो बुक के पेजेस की तरह। बुक लंग्स का मतलब है कि लंग्स की जो शेप है वो बुक के पेजेस की तरह है। और ट्रैकियल सिस्टम मतलब बच्चों ट्यूब्स का नेटवर्क होता है। ट्रैकियल सिस्टम का मतलब होता है ट्यूब्स का नेटवर्क होता है इनके पास। सर्कुलेटरी सिस्टम यहाँ पर ओपन टाइप का होता है। सर्कुलेटरी सिस्टम बच्चों कैसा है यहाँ पर? ओपन टाइप का, मतलब जो बॉडी के सेल्स है वो ओपनली बेदिंग कर रही है फ्लूइड में। सेंसरी ऑर्गन्स लाइक एंटीने, बच्चों सेंसरी ऑर्गन्स होते हैं इनके पास, एंटीना हो गया जैसे कि आईज हो गई, आईज कंपाउंड भी हो सकती हैं, सिंपल भी हो सकती हैं। स्टेटोसिस्ट और बैलेंसिंग ऑर्गन आपको देखने को मिलता है, स्टेटोसिस्ट और बैलेंसिंग ऑर्गन देखने को मिलता है। सेंसरी ऑर्गन्स की अगर हम बात करें तो सेंसरी ऑर्गन्स में आपको यहाँ पर एंटीना देखने को मिल रहा है। एंटीने के पास टच रिसेप्टर्स होते हैं, टेक्टाइल रिसेप्टर जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। तो एंटीने के पास टच रिसेप्टर या फिर टेक्टाइल रिसेप्टर्स होते हैं। आईज कंपाउंड और सिंपल दोनों टाइप की हो सकती हैं। और स्टेटोसिस्ट होता है इनके पास which is a balancing organ, जो बॉडी को बैलेंस करने में क्या करता है बच्चों, इनकी मदद करता है। एक्सक्रीशन होता है बच्चों मेल्फिगियन ट्यूब्यूल्स की मदद से। एक्सक्रीशन कैसे होता है इनके अंदर? मेल्फिगियन ट्यूब्यूल्स की मदद से होता है। कैसे बच्चों? मोस्टली डायोशियस ऑर्गेनिजम्स है। मोस्टली डायोशियस ऑर्गेनिज्म का मतलब है मोस्टली मेल और फीमेल अलग अलग होते हैं, मतलब बॉडीज अलग अलग होती है। सिंगल इंडिविजुअल में मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम आपको देखने को नहीं मिलेगा। फर्टिलाइजेशन इज यूजली इंटरनल, मतलब मोस्टली इंटरनल फर्टिलाइजेशन देखने को मिलता है। And they are mostly oviparous organisms. Mostly oviparous organism का मतलब है कि बच्चों मोस्टली कैसे ऑर्गेनिज्म चाहिए, मोस्टली कैसे ऑर्गेनिज्म बच्चों, एग लेइंग ऑर्गेनिज्म है। मोस्टली कैसे ऑर्गेनिज्म बच्चों, ये एग लेइंग ऑर्गेनिजम्स हैं।
डेवलपमेंट की बात करूं बच्चों, डेवलपमेंट डायरेक्ट भी हो सकती है, इनडायरेक्ट भी हो सकती है। डेवलपमेंट की अगर मैं बात करूं बच्चों, डेवलपमेंट डायरेक्ट भी हो सकती है, इनडायरेक्ट भी हो सकती है। मतलब कुछ में लार्वल स्टेजेस हैं, कुछ में लार्वल स्टेजेस नहीं है। एक अब एग्जांपल्स की बात करें तो इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट इंसेक्ट्स, पहले हम बात करें इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट इंसेक्ट्स जो हमारे लिए कुछ ना कुछ फायदा करते हैं। जैसे कि बात करें एपिस हनी भी है यहाँ पर, हनी बी से हमें हनी मिलता है, बीज वैक्स मिलता है। बॉम्बिक सिल्क वॉर्म से हमें बच्चों सिल्क मिलता है, और लैसिफर लाख इंसेक्ट से हमें लाख मिलता है, जिससे हम क्या बना सकते हैं, इससे हम चूड़ियाँ वगैरह बना सकते हैं। ठीक है, लाख की चूड़ियाँ आती हैं। वेक्टर्स में बच्चों एनाफिलीज है, वेक्टर्स में बात करें एनाफिलीज है, क्यूलेक्स है, एडीज मॉस्किटो है, these are acting as a vectors. Gregarious pest में बच्चों लोकस्ट है, लोकस्टा। ग्रेगारियस पेस्ट बच्चों वो पेस्ट होते हैं जो कि ग्रुप्स में रहते हैं लेकिन एक दूसरे की मदद नहीं करते, जो ग्रुप्स में रहते हैं एक दूसरे की मदद नहीं करते। And then we have a living fossil, Limulus king crab. Living fossil का मतलब बच्चों ऐसा ऑर्गेनिज्म होता है जिसमें टाइम के साथ बहुत ज्यादा चेंजेस नहीं आते, एवोल्यूशन नहीं होता। तो एक ऐसा ऑर्गेनिज्म जो आज ही बहुत प्रिमिटिव कैरेक्टर्स को दिखा रहा है उसको हम बोलते हैं लिविंग फॉसिल। ठीक है, तो अगर हम बात करें यहाँ पर ऑर्गेनिजम्स की, तो हनी बी से हमें क्या मिल रहा है बच्चों, हनी और बीज वैक्स मिल रहा है। बॉम्बिक सिल्क वॉर्म से हमें सिल्क मिल रहा है, और लेसिफर लाख इंसेक्ट से हमें लाख मिलती है जिससे हम चूड़ियाँ वगैरह बना सकते हैं, राइट। वेक्टर्स की अगर बात करूँ तो एनाफिलीज जो है मॉस्किटो, एनाफिलीज मॉस्किटो इसके लिए वेक्टर की तरह काम करता है प्लाज्मोडियम के लिए। तो मैं आपको लिख के बता देता हूँ, देखिए वेक्टर्स में जो एनाफिलीज है ये प्लाज्मोडियम के लिए वेक्टर की तरह काम करता है, और प्लाज्मोडियम की वजह से बच्चों कौन सी बीमारी होगी, मलेरिया की बीमारी होगी। इसके अलावा उसके अलावा Culex mosquito, Culex mosquito Wuchereria के लिए, और वुचेरेरिया क्या कॉज करता है बच्चों, फाइलेरियासिस। इसके अलावा एडीज मॉस्किटो की अगर हम बात करें तो एडीज मॉस्किटो डेंगू वायरस यानी डेंगू के लिए क्या करता है, वेक्टर की तरह काम करता है। ग्रेगारियस का मतलब मैंने क्या बताया, ग्रेगारियस का मतलब बच्चों they lives in group but do not help. ठीक है, ग्रेगारियस का मतलब क्या है? ग्रेगारियस का मतलब है जो ग्रुप्स में रहते हैं लेकिन एक दूसरे की मदद नहीं करते। एग्जाम्पल लोकस्ट। और लिविंग फॉसिल का मतलब ऐसा ऑर्गेनिज्म जिसके अंदर टाइम के साथ चेंजेस नहीं आते, वो वही प्रिमिटिव कैरेक्टर्स को दिखाता है। तो आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। मैंने ये भी बता दिया आपको कि जो एपिस है हनी बी, उससे हमें हनी और बीज वैक्स मिलता है, इसलिए इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट इंसेक्ट में रखा गया है। बॉम्बिक्स सिल्क वॉर्म से सिल्क मिल रहा है, लैसिफर लाख इंसेक्ट से हमें लैक मिल रहा है, जिससे हम क्या बनाते हैं बच्चों, चूड़ियाँ वगैरह। तो यहाँ पर बच्चों कुछ इमेजेस भी दे रखी है हमें ncert ने, जैसे कि यहाँ पे लोकस्ट दे रखा है सबसे पहले, क्या आपको पता है बटरफ्लाई दे रखा है, देन बच्चों में स्कॉर्पियो दे रखा है यहाँ पर, के अलावा बच्चों यहाँ पर हमें क्या दे रखा है, प्रॉन को दे रखा है। नेक्स्ट है बच्चों फाइलम मोलस्का। नेक्स्ट बच्चों क्या है, नेक्स्ट है फाइलम मोलस्का। और मोलस्का के लिए हम बोलते हैं कि मोलस्का का मतलब है सॉफ्ट बॉडीड एनिमल। इसके अंदर आते हैं सॉफ्ट बॉडी वाले एनिमल्स। इसके अंदर क्या आते हैं बच्चों, सॉफ्ट बॉडी वाले एनिमल्स आते हैं। ठीक है, this is the second largest animal phylum. तो सेकेंड लार्जेस्ट एनिमल फाइलम है, मतलब आफ्टर आर्थ्रोपोड ये है second largest animal phylum. Mollusc are terrestrial और एक्वेटिक। मोलस्क की बात करें बच्चों, मोलस्क टेरेस्ट्रियल भी हो सकते हैं, मतलब लैंड पर भी रहते हैं, इसके अलावा एक्वेटिक भी हो सकते हैं, और एक्वेटिक में ये मरीन भी हो सकते हैं, फ्रेश वाटर भी हो सकते हैं। कुछ मरीन में भी रहते हैं, कुछ फ्रेश वाटर एनवायरनमेंट में भी रहते हैं। फर्दर बात करें तो बच्चों इनके पास organ system level of organisation होता है, ये बायलेटरल सिमेट्री को दिखाते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिजम्स हैं and they are coelomate animals. और अब तो मेरे हिसाब से तुम लोगों को ये चीज रट चुकी होगी। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये बच्चों टेरेस्ट्रियल भी हैं, एक्वेटिक भी हैं। अरे एक्वेटिक में मरीन और फ्रेश वाटर दोनों फॉर्म में आपको देखने को मिल सकते हैं। Organ system level of organisation इनके पास होता है, बायलेटरल सिमेट्री को दिखाते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक है and they are and they are coelomate animals. Body is covered by a calcareous shell and is unsegmented. बच्चों ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इनकी बॉडी के ऊपर एक कैलकेरियस शेल होता है। इनकी बॉडी के ऊपर बच्चों एक कैलकेरियस शेल होता है जो कि कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। पहली चीज आपको दिमाग में बैठानी है क्या, अगर हम इनकी बॉडी की बात करें तो इनकी बॉडी के ऊपर एक शेल की कवरिंग होती है और वो शेल किसका बना हुआ है, कैल्शियम कार्बोनेट का, इसलिए हम उसको बोल रहे हैं कैलकेरियस शेल।
ठीक है। और ये जो शेल है बच्चों कैसा है? अनसेगमेंटेड है। शेल कैसा है? अनसेगमेंटेड है। अब ये बात क्यों मेंशन करी गई है सर? क्योंकि यार जब हमने फाइलम आर्थ्रोपोडा पढ़ा था ना, जब हमने क्या पढ़ा था? फाइलम आर्थ्रोपोडा, आर्थ्रोपोडा में आपको याद है उनकी बॉडी सेगमेंटेड थी, तो यहाँ पर ऐसा नहीं है। तो अगर हम बात करें मोलस्क की, मोलस्क की बॉडी के ऊपर एक शेल की कवरिंग होती है, इसको बोलते हैं कैलकेरियस शेल, कैल्शियम कार्बोनेट से बना हुआ है, और वो जो शेल होता है वो अनसेगमेंटेड होता है, सेगमेंटेड नहीं होता। अगर बॉडी की बात करें तो बॉडी तीन पोर्शन में डिवाइडेड है बच्चों, head, muscular foot and visceral hump. Body तीन पोर्शन में डिवाइडेड है बच्चों, head, muscular foot and visceral hump. एक डायग्राम से मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं, ये देखिए। तो अगर मोलस्क की बॉडी की बात करें, मोलस्क की बॉडी तीन पोर्शन में डिवाइडेड होती है। एक तो होगा इधर की तरफ हेड एरिया, एक तो क्या होगा इधर की तरफ हेड एरिया होगा, और एक होगा बीच में उठा हुआ एरिया, इसको हम बोल रहे हैं विसरल हम्प, एंड तीसरा है मस्कुलर फुट, तीसरा है मस्कुलर फुट। बच्चों अगर हम बात करें किसकी, मोलस्क की, तो मोलस्क की बॉडी तीन पोर्शन में डिवाइडेड है। एक तो हेड पोर्शन है, एक बड़ा सा विसरल हम्प है, विसरल हम्प मतलब जहां पे विसरल ऑर्गन्स वगैरह होंगे, और एक मस्कुलर फुट पार्ट। ठीक है, अब देखो क्या कह रहे हैं, A soft and spongy layer of skin forms a mantle over the visceral hump. Visceral hump के ऊपर एक सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी लेयर होती है स्किन की। विसरल हम्प के ऊपर एक सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी लेयर होती है स्किन की, जिसको हम बोलते हैं mantle. A soft and spongy layer of skin forms a mantle over the visceral hump. फिर से समझते हैं, विसरल हम्प के ऊपर एक सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी लेयर होती है स्किन की, जिसको हम क्या बोलते हैं, मेंटल। देखिए ध्यान से, सुनिए और समझिए। This is mantle, this is mantle. आप देखिए ये है विसरल हम्प। अब विसरल हम्प के ऊपर बच्चों, विसरल हम्प के ऊपर एक सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी लेयर होती है स्किन की, जिसको हम क्या बोलते हैं, मेंटल बोलते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, मेंटल। और आप देख सकते हैं कि मेंटल के ऊपर की तरफ आपको क्या दिखेगा, कैलकेरियस शेल दिखेगा। क्या दिखेगा, कैलकेरियस शेल। इस शेल को भी बच्चों कौन सिक्रेट करता है, मेंटल ही सिक्रेट करता है। तो मेंटल ही सिक्रेट करके कैलकेरियस शेल को बनाता है। तो विसरल हम्प के ऊपर एक soft and spongy layer skin के, इसको हम क्या बोलते हैं, mantle. The space between the hump and the mantle is called the mantle cavity in which feather like gills are present. आगे ये बात ही बोली गई है बच्चों कि देखिए हमने बोला विसरल हम्प के ऊपर एक सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी लेयर है स्किन की, क्या बोल रहे हैं उसको हम, मेंटल बोल रहे हैं। मेंटल और विसरल हम्प के बीच में कैविटी होती है, इसको बोलते हैं मेंटल कैविटी, जहां पर फेदर लाइक गिल्स प्रेजेंट होते हैं।
देखिए बच्चों ध्यान से, विसरल हम्प एरिया है हमारा, ये है विसरल हम्प एरिया और ये है मेंटल। इन दोनों के बीच में है मेंटल कैविटी। इन दोनों के बीच में क्या है बच्चों? मेंटल कैविटी, जहां पर आप देख सकते हो फेदर लाइक गिल्स प्रेजेंट है। जहां पर क्या है? फेदर लाइक गिल्स प्रेजेंट। ये हमारा ऑरेंज कलर का विसरल हम्प है, ये हमारा ग्रे कलर का मेंटल है। दोनों के बीच में होती है मेंटल कैविटी, जहां पर फेदर लाइक गिल्स प्रेजेंट है। They have respiratory and excretory function. देखिए ये बहुत पॉइंट इंपॉर्टेंट है। क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है? देखिए है तो ये गिल्स, तो इनका रेस्पिरेशन में तो रोल है ही है, लेकिन साथ साथ बच्चों इनका एक्सक्रीटरी में भी, एक्सक्रीशन में भी रोल है। इसलिए हम बोल रहे हैं कि जो फेदर लाइक गिल्स हैं उनके पास रेस्पिरेटरी एंड एक्सक्रीटरी फंक्शंस, ठीक है। The anterior head region has sensory tentacles. बच्चों एंटीरियर हेड रीजन में टेंटिकल्स भी आपको देखने को मिल सकते हैं। The mouth contains a file like rasping organ for feeding called radula. पहली चीज आपको जो समझनी है कि भैया हेड पोर्शन में सेंसरी टेंटिकल्स भी देखने को मिल सकते हैं। उसके बाद माउथ एरिया में, उसके बाद माउथ एरिया में क्या है बच्चों? रेस्पिंग ऑर्गन है, इसको बोलते हैं हम रेड्यूला। हम क्या बोल रहे हैं? रेड्यूला। माउथ वाले पोर्शन में एक फाइल लाइक, फाइल लाइक यानी ट्यूब लाइक रेस्पिंग ऑर्गन होता है, इसको बोलते हैं रेडुला। रेस्पिंग ऑर्गन का मतलब बच्चों ये ग्रेटिंग में हेल्प करता है, मतलब ये चीजों को ग्रेट करके खाते हैं। ग्रेटिंग पता है ना आपको, वो घिया का सुना होगा, घिया कस, कि घिया को क्या कर रहे हैं, फाइन पीसेस में कन्वर्ट करें, तो इस तरीके से ये भी चीजों को ग्रेट करके खाते हैं। तो रेड्यूला की मदद से ऐसा पॉसिबल हो पाता है क्योंकि रेड्यूला पे काइटिनियस टीथ होते हैं। रेड्यूला के पास क्या होते हैं? काइटिनियस टीथ। तो they have a file like rasping organ जिसको बोलते हैं रेड्यूला, जो कि ग्रेटिंग करके चीजों को खाने में मदद करता है। कि रेड्यूला के पास काइटिनस टीथ होते हैं, इसके वो मदद से क्या कर पाते हैं बच्चों, इसकी मदद से वो रेस्पिंग कर पाते हैं। बात करें बच्चों ये डायोशियस है। कैसे हैं बच्चों ये डायोशियस है, मतलब मेल एंड फीमेल अलग अलग है। ओविपेरस ऑर्गेनिजम्स है, एग ले करते हैं and they show indirect development. क्या शो करते हैं बच्चों ये इनडायरेक्ट डेवलपमेंट को शो करते हैं। एग्जाम्पल की बात करें तो एग्जाम्पल में पाइला आ जाएगा which is apple snail, Pinctada आ जाएगा which is pearl oyster, Sepia आ जाएगा which is cuttle fish, Loligo यानी स्क्विड, ऑक्टोपस यानी डेविल फिश, एप्लाइजिया यानी सी हेयर, डेंटेलियम यानी टस्क शेल। जैसे एलिफेंट का वो होता है ना, टस्क बाहर निकला होता है, वैसे ही टस्क के जैसे शेल होता है इसके पास, इस टाइप का कुछ।
इस टाइप का कुछ इसके पास शेल होता है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, टस्क शेल। एंड देन बच्चों कीटोप्लूरा यानी काइटॉन, कीटोप्लूरा यानी काइटॉन, ठीक है। तो वो यहाँ पर दे रखे हैं, तो हमें एप्पल स्नेल दे रखा है। And second is what, octopus. Next phylum is Echinodermata. Next phylum क्या है बच्चों, इकाइनोडर्मेटा है। इकाइनोडर्मेटा का मतलब होता है बच्चों spiny body animals. Next phylum है बच्चों इकाइनोडर्मेटा। नेक्स्ट फाइलम का नाम क्या है बच्चों, इकाइनोडर्मेटा। इकाइनोडर्मेटा का मतलब स्पाइनी बॉडी एनिमल्स, मतलब इनकी बॉडी पे क्या होते हैं, स्पाइंस होते हैं। These animals have an endoskeleton of calcareous ossicles and hence the name Echinodermata, spiny body. इन एनिमल्स के पास एंडोस्केलेटन होता है कैलकेरियस ऑसिकल्स। तो कैलकेरियस ऑसिकल्स का यानी कैल्शियम कैल्शियम कार्बोनेट के ऑसिकल्स का एंडोस्केलेटन होता है इनके पास, और इसी वजह से इनका नाम इकाइनोडर्मेटा पड़ा है, मतलब स्पाइनी बॉडीड एनिमल्स। बच्चों ये सारे के सारे मरीन होते हैं। बच्चों ये सारे के सारे क्या होते हैं, मरीन होते हैं, ठीक है। Organ system level of organisation है इनके पास। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैंने आपको बताया था वो आ गया है कि जो एडल्ट इकाइनोडर्म्स है उनके पास रेडियल सिमेट्री होती है। एडल्ट इकाइनोडर्म्स के पास रेडियल सिमेट्री होती है, और जो लार्वे होते हैं इनके, लार्वे का मतलब डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होगी, उनके पास बाइलेटरल सिमेट्री होती है। ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिजम्स हैं बच्चों ये, और सीलोमेट एनिमल्स है, मतलब सिलोम होता है इनके पास। डाइजेस्टिव सिस्टम बच्चों इनका कंप्लीट है। डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा है इनका बच्चों, कंप्लीट है। माउथ है लोअर वेंट्रल साइड पे और एनस है अपर डोर्सल साइड पे। तो यहां पर आपको क्या बात समझ में आ रही है कि कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम मतलब टू सेपरेट ओपनिंग है। कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम है मतलब बच्चों टू सेपरेट ओपनिंग है, टू सेपरेट क्या है, ओपनिंग है, ठीक है। कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम में अगर हम बात करें तो क्या समझ में आ रहा है हमें, माउथ वेंट्रल साइड पर है मतलब लोअर साइड पर है, और जो एनस है वो डॉर्सल साइड पर है यानी अपर साइड। तो कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम होता है बच्चों इनके पास। माउथ जो है वो वेंट्रल साइड पर है यानी लोअर साइड पर है, और एनस जो है वो डॉर्सल साइड पर है यानी अपर साइड पर है, ठीक है। ये बात यहाँ पे लिखी हुई है, देख सकते हैं आप कि mouth is on the lower ventral side and anus on the upper dorsal side.
The most distinctive feature of echinoderms is the presence of water vascular system. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट कि इकाइनोडर्म्स के पास क्या है? इकाइनोडर्म्स के पास होता है बच्चों वाटर वेस्कुलर सिस्टम। तो इकाइनोडर्म्स का जो डिस्टिंक्टिव फीचर है कि इनके पास होता है बच्चों वाटर वेस्कुलर सिस्टम, जो कि इनको लोकोमोशन करने में मदद करता है, फूड को कैप्चर करने में मदद करता है, ट्रांसपोर्ट करवाने में मदद करता है और रेस्पिरेशन करने में मदद करता है। सिंपल सी बात है, पानी अंदर जाएगा तो खाने को अंदर लेके जाएगा, ऑक्सीजन को अंदर लेके जाएगा, और पानी की वजह से एक हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर डेवलप होता है, इससे मूवमेंट भी कर पाते हैं। तो वाटर वेस्कुलर सिस्टम की वजह से बच्चों लोकोमोशन कर पाते हैं, खाने का कैप्चर और ट्रांसपोर्ट करवा सकते हैं, रेस्पिरेशन करवा सकते हैं। फिर एक और इंपॉर्टेंट बात आती है क्या, an excretory system is absent. इनके पास एक्सक्रीटरी सिस्टम नहीं होता, इनके पास बच्चों एक्सक्रीटरी सिस्टम नहीं होता। देखो इतना पीछे का फाइलम है लेकिन इनके पास एक्सक्रीटरी सिस्टम नहीं है, क्योंकि वो काम वाटर वेस्कुलर सिस्टम कर देता है। सेक्सेस बच्चों सेपरेट है, मेल और फीमेल अलग अलग होंगे। रिप्रोडक्शन सेक्सुअल है। फर्टिलाइजेशन बच्चों कहां पर हो रहा है? पानी में हो रहा है, यानी एक्सटर्नल है। डेवलपमेंट इनडायरेक्ट है क्योंकि यहाँ पर फ्री स्विमिंग लार्वल स्टेज आपको देखने को मिल रही है। एग्जाम्पल में एस्टेरियास आ जाएगा which is starfish, Echinus आ जाएगा which is sea urchin, Antedon आ जाएगा which is sea lily, Cucumaria यानी सी कुकुम्बर एंड ऑफियूरा यानी ब्रिटल स्टार। NCERT में दो इमेजेस दे रखी है, एक आपको स्टार फिशेस की दिख रही है यहाँ पर, इसको हम स्टार फिश को क्या बोलते हैं, एस्टेरियास, और एक दिख रही है बच्चों में ऑफियूरा की यानी ब्रिटल स्टार की। और यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखोगे, यहाँ पर आपको कैलकेरियस ऑसिकल्स भी नजर आ रहे होंगे। यहाँ पर आपको क्या हो रहा होगा बच्चों, कैलकेरियस ऑसिकल्स भी नजर आ रहे होंगे। नेक्स्ट है बच्चों हमारा फाइलम हेमिकॉर्डेटा। नेक्स्ट है बच्चों हमारा phylum Hemichordata. Hemichordata was earlier considered as a sub phylum under phylum Chordata. बच्चों इनिशियली ये समझा गया था कि ये सब फाइलम को बिलोंग करेंगे कॉर्डेटा के, और आपको याद है ना कॉर्डेटा यानी वो ऑर्गेनिजम्स जिनके पास नोटोकॉर्ड होता है, mesodermally derived rod like structure होता है। तो इनिशियली माना गया था कि ये एक सब फाइलम है किसके, फाइलम कॉर्डेटा के। बट बच्चों now it is placed as a separate phylum under non chordate, लेकिन अब इनको नॉन कॉर्डेटा में एक फाइलम की फॉर्म में रखा गया है। पहले इनको कॉर्डेटा में सब फाइलम समझ के रखा गया था, लेकिन बाद में इनका क्या कर दिया गया, इनको नॉन कॉर्डेटा में एक सेपरेट फाइलम की फॉर्म में रखा गया। Hemichordates have a rudimentary structure in the collar region called stomochord. Hemichordata के पास क्या होता है बच्चों, एक रूडिमेंट्री स्ट्रक्चर होता है। हेमिकॉर्डेट्स के पास एक रूडिमेंट्री स्ट्रक्चर होता है कॉलर रीजन में, इसको बोलते हैं stomochord, a structure similar to notochord. तो दिस वाज योर आंसर। क्या हेमिकॉर्डेटा के पास कॉलर रीजन में, हेमिकॉर्डेटा के पास कॉलर रीजन में होता है स्टोमोकॉर्ड। ये फ्लेक्सिबल स्ट्रक्चर होता है। कैसा स्ट्रक्चर होता है?
फ्लेक्सिबल स्ट्रक्चर होता है, जबकि नोटोकॉर्ड आपको पता है एक रॉड लाइक स्ट्रक्चर है। तो हेमिकॉर्डेटा के पास कॉलर रीजन में स्टोमोकॉर्ड स्ट्रक्चर होता है, जो कि स्ट्रक्चर मिलता मतलब देखने में लगता है नोटोकॉर्ड जैसा। तो नोटोकॉर्ड जैसा लग रहा था तो हमने इसको कहाँ रख दिया था, कॉर्डेट्स में। लेकिन जब बाद में पता चला कि ये नोटोकॉर्ड नहीं है, उसके जैसा एक स्ट्रक्चर है, इसलिए इसको हमने बाद में नाम दिया स्टोमोकॉर्ड, और इसको नॉन कॉर्डेटा में हमने सेपरेट फाइलम की फॉर्म में रख दिया। ठीक है, अगर हम बात करें बच्चों यहाँ पर, this phylum consist of a small group of worm like marine animals. अगर हम इस फाइलम की बात करें बच्चों, अगर हम बच्चों इस फाइलम की बात करें तो इस फाइलम में स्मॉल ग्रुप में, इस फाइलम में स्मॉल ग्रुप में वॉर्म लाइक एनिमल्स आते हैं, और इसी वजह से बच्चों इनको हम टंग वॉर्म्स भी बोलते हैं। इनको हम क्या बोलते हैं बच्चों, हम टंग वॉर्म्स भी बोलते हैं। तो अगर इस फाइलम की बात करें, इस फाइलम में स्मॉल ग्रुप में वॉर्म लाइक एनिमल्स आते हैं जिनके पास organ system level of organisation है, ये बायलेटरली सिमेट्रिकल है, ट्रिप्लोब्लास्टिक है एंड सीलोमेट एनिमल्स है। बॉडी की अगर हम बात करें बच्चों, बॉडी इनकी सिलेंड्रिकल होती है और तीन पार्ट में डिवाइडेड होती है। इनकी बॉडी सिलेंड्रिकल होती है और तीन पार्ट में डिवाइडेड होती है। एंटीरियर पोर्शन में होगा प्रोबोसिस, फिर होगा कॉलर एंड then होगा एक long trunk area. Circulatory system की बात करें तो बच्चों इनका जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है वो ओपन टाइप का होता है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको इनका डायग्राम दिखाता हूं। तो देखिए बच्चों ये है इनका डायग्राम, आप देख सकते हैं टंग के जैसे दिखने में लग रहे हैं, तो इसलिए टंग वॉर्म्स, टंग वॉर्म्स बोलते हैं। देखिए they are worms but tongue जैसा स्ट्रक्चर है तो नाम रखा टंग वॉर्म्स। अब यहाँ पर NCERT में एक मिस्टेक है बच्चों की, देखिए फर्स्ट पार्ट प्रोबोसिस है, ये सेकंड पार्ट होता है collar and this is the trunk area. तो ये NCERT में यहाँ पर गलती कर रखी है, ये आपको याद रखनी है, याद रखिएगा, ठीक है। तो इनकी बॉडी तीन पोर्शन में डिवाइड है, देखिए प्रोबोसिस, फिर कॉलर और एक लंबा सा ट्रंक, यही हमने पीछे पढ़ा है। बॉडी में क्या है, प्रोबोसिस है, कॉलर है और एक लॉन्ग ट्रंक एरिया है। सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा है बच्चों, ओपन टाइप का। सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा है बच्चों, ओपन टाइप का है। रेस्पिरेशन कैसे करते हैं, गिल्स के थ्रू। भाई पानी में रहते हैं तो कैसे करेंगे, गिल्स के थ्रू ही करेंगे। एक्सक्रीटरी ऑर्गन होता है प्रोबोसिस ग्लैंड। तो बच्चों एक्सक्रीटरी ऑर्गन क्या होता है, प्रोबोसिस ग्लैंड, प्रोबोसिस पार्ट में प्रेजेंट होता है ये। सेक्सेस सेपरेट है, सेक्सेस सेपरेट है मतलब मेल और फीमेल अलग अलग है। फर्टिलाइजेशन बच्चों एक्सटर्नल है, मतलब फर्टिलाइजेशन पानी में होगा। And development is indirect. Development indirect का मतलब क्या है बच्चों, इनके पास भी लार्वल स्टेजेस होती हैं। एग्जाम्पल है बेलेनोग्लोसस एंड सेकोग्लोसस। तो यहाँ पर ये जो NCERT में आपको डायग्राम दे रखा है, ये किसका दे रखा है बच्चों, ये बेलेनोग्लोसस का दे रखा है, बेलेनो।
एक सेकेंड, NCERT में जो आपको एग्जाम्पल दे रखा है किसका दे रखा है, बेलेनोग्लॉसस। बच्चों इस पॉइंट पर आकर, फाइलम हेमिकॉर्डेटा पर आकर हमने नॉन कॉर्डेट्स को यहां पर कंप्लीट करा है। नॉन कॉर्डेट्स को कंप्लीट करने का मतलब है हमने उन ऑर्गेनिजम्स की बात करी जिनके पास नोटोकॉर्ड नहीं है। अब जो हमारा नेक्स्ट फाइलम है वो है कॉर्डेटा, मतलब जिसमें हम किसकी बात करेंगे, उन ऑर्गेनिजम्स की बात करेंगे जिनके पास क्या होता है, नोटोकॉर्ड होता है। तो नेक्स्ट है बच्चों हमारा फाइलम कॉर्डेटा, और इसके बारे में हमें ऑलरेडी पता है कि जिन ऑर्गेनिजम्स के पास mesodermally derived rod like structure notochord होता है वो फाइलम कॉर्डेटा को बिलोंग करते हैं। देखिए, animals belonging to phylum Chordata are fundamentally characterized by the presence of a notochord. अगर हम बात करें एनिमल्स की जो कि फाइलम कॉर्डेटा को बिलोंग करते हैं तो बच्चों उनके पास क्या होता है, नोटोकॉर्ड होता है। उसके अलावा डॉर्सल हॉलो नर्व कॉर्ड होता है, डॉर्सल पोजीशन में हॉलो नर्व कॉर्ड होता है। लेकिन अगर आपको याद हो जब हम नॉन कॉर्डेटा के बारे में पढ़ रहे थे तो हमने एनालिड्स में पढ़ा था कि उनके पास वेंट्रल पोजीशन में डबल नर्व कॉर्ड होता है। तो यहां पर याद रखिएगा कॉर्डेटा के पास डॉर्सल पोजीशन में हॉलो नर्व कॉर्ड होगा, सिंगल होगा। वहीं पर अगर हम बात करें नॉन कॉर्डेटा की तो वहां पर वेंट्रल पोजीशन में डबल सॉलिड नर्व कॉर्ड होता है। उसके अलावा बच्चों पेयर्ड फेरिंजियल गिल स्लिट्स है जो कि रेस्पिरेशन में मदद करेंगी। आगे अगर हम बात करें, दीज आर बायलेटरली सिमेट्रिकल, ये बायलेटरली सिमेट्रिकल ऑर्गेनिजम्स है, ट्रिप्लोब्लास्टिक है, सीलोमेट है, और साथ साथ क्या है बच्चों, organ system level of organisation है। कौन सा लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, organ system level of organisation है। इनके पास पोस्ट एनल टेल भी होती है और क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम भी होता है, राइट। तो देखिए इसको हम एक डायग्राम से समझ सकते हैं जो NCERT में दे रखा है। अब बच्चों ये जो साइट है, ये जो एरिया है, ये है डोर्सल पार्ट और ये जो है ये है वेंट्रल पार्ट, ठीक है। अगर हम बात करें, ये है डोर्सल पार्ट, ये है वेंट्रल पार्ट। डोर्सल पोजीशन में आपको सबसे डोर्सल पोजीशन में देखने को मिल रहा है नर्व कॉर्ड, और साथ ही साथ डोर्सल ही साइड में आपको नोटोकॉर्ड भी देखने को मिल रहा है, which is a mesodermally rod like structure, mesodermally rod like structure. उसके अलावा बच्चों, उसके अलावा आपको यहां पर देखो क्या देखने को मिल रहा है, this is mouth, this is anus. तो माउथ लीड करेगा फेरिंग्स में, फेरिंग्स में क्या है, गिल स्लिट्स है जो कि रेस्पिरेशन में क्या करेंगी, मदद करेंगी, जो कि रेस्पिरेशन में क्या करेंगी, मदद करेंगी। और पोस्ट एनल पार्ट है, पोस्ट एनल पार्ट एनस के पास में है, और ये बच्चों बैलेंस में मदद करता है, मदद करता है बैलेंस में।
तो देखिए डोर्सल पोजीशन में नर्व कॉर्ड है, फिर नोटोकॉर्ड है, उसके बाद यहाँ पर हमारी एलिमेंट्री कनाल है जिसमें एक पोर्शन माउथ है, एक पोर्शन एनस है और गिल स्लिट दिख रहे हैं जो कि रेस्पिरेशन में असिस्ट करेंगे। और पोस्ट एनल पार्ट बच्चों बॉडी को बैलेंस करने में क्या करता है, कॉर्डेट्स की मदद करता है। अब ना एक टेबल दे रखी है जिसमें बहुत अच्छे से डिफरेंस दे रखे हैं between chordates and non chordates. Chordate जिनके पास नोटोकॉर्ड हो, भाई कॉर्डेट्स का नाम कॉर्डेट्स क्यों पड़ा? क्योंकि उनके पास होगा नोटोकॉर्ड, क्योंकि उनके पास क्या होगा बच्चों, नोटोकॉर्ड होगा। तो जिन ऑर्गेनिजम्स के पास नोटोकॉर्ड होता है उनको हम कॉर्डेट्स बोलते हैं, जिनके पास नोटोकॉर्ड नहीं होता उनको हम बोलते हैं नॉन कॉर्डेट्स। कॉर्डेट्स में सीएनएस जो होता है बच्चों वो डॉर्सल पोजीशन में होता है, हॉलो होता है, सिंगल होता है। कॉर्डेट में जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है जिसमें ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड आते हैं वो डॉर्सल पोजीशन में होगा, हॉलो होगा, सिंगल होगा। वहीं नॉन कॉर्डेट्स की बात करें तो इनका सेंट्रल नर्वस सिस्टम कैसा है बच्चों, इनका सेंट्रल नर्वस सिस्टम वेंट्रल है, सॉलिड है एंड डबल है। इनका सेंट्रल नर्वस सिस्टम बच्चों वेंट्रल होता है, सॉलिड होता है एंड कैसा होगा, डबल होगा। Pharynx perforated by gill slits. Pharynx में क्या है बच्चों, गिल स्लिट्स है। फेरिंग्स एरिया में गिल स्लिट्स है, इससे रेस्पिरेशन करने में ये हेल्प कर रहे हैं। और वहीं पर बात करें नॉन कॉर्डेट्स में गिल स्लिट्स क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं। स्लिट का मतलब पता है ना आपको, ओपनिंग्स। हार्ट की बात करें तो यहां पर कॉर्डेट्स में वेंट्रल हार्ट होता है और वहीं पर नॉन कॉर्डेट्स में बात करें हार्ट कैसा है, डॉर्सल है अगर प्रेजेंट है तो। पहली बात तो प्रेजेंट होता नहीं, अगर प्रेजेंट है तो डॉर्सल इन पोजीशन है। Post anal part tail is present. Chordates में पोस्ट एनल टेल प्रेजेंट होती है और नॉन कॉर्डेट्स में post anal tail is absent. Post anal क्यों नाम पड़ा है, क्योंकि एनस के बाद का एरिया है, एनस के बाद के एरिया को क्या बोल रहे हैं, पोस्ट एनल पार्ट। तो ये एक डिफरेंस है between chordates and non chordates और ये आपको अच्छे से आना चाहिए क्योंकि ये क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, कॉर्डेट्स के पास नोटोकॉर्ड है, नॉन कॉर्डेट्स के पास नोटोकॉर्ड एब्सेंट है। कॉर्डेट का सीएनएस डॉर्सल होलो सिंगल होता है, नॉन कॉर्डेट्स का सीएनएस कैसा होता है, double ventral and solid. Chordates में पैरिंग्स में क्या होंगी, गिल स्लिट्स होंगी, नॉन कॉर्डेट्स में गिल स्लिट्स एब्सेंट होंगी। कॉर्डेट्स का हार्ट वेंट्रल होता है और नॉन कॉर्डेट्स में हार्ट प्रेजेंट नहीं होता, अगर है भी तो डॉर्सल पोजीशन में होगा। पोस्ट एनल टेल होती है कॉर्डेट्स में और पोस्ट एनल टेल एब्सेंट होती है नॉन कॉर्डेट्स। चलिए बात करते हैं फाइलम कॉर्डेटा के बारे में। Phylum Chordata is divided into three sub phylum. जो फाइलम कॉर्डेटा है बच्चों वो तीन सब फाइलम में डिवाइडेड है, यूरोकॉर्डेटा और Tunicata, Cephalochordata and Vertebrata. Phylum Chordata तीन सब फाइलम में डिवाइडेड है, यूरोकॉर्डेटा या फिर Tunicata, Cephalochordata and Vertebrata. Urochordata and Cephalochordata are often referred to as protochordates. अब इसमें यूरोकॉर्डेटा और सेफलोकॉर्डेटा को कलेक्टिवली क्या बोलते हैं, प्रोटोकॉर्डेट्स यानी प्रिमिटिव कॉर्डेट्स, यानी प्रिमिटिव कॉर्डेट्स, ठीक है, and are exclusively marine, and are what, exclusively marine. तो देखिए एक बात यहां पर हमें पता चली है कि कॉर्डेट्स की अगर हम बात करें तो देखिए एक तो है इसमें यूरोकॉर्डेटा और ट्यूनिकेटा, सेफलोकॉर्डेटा एंड वर्टेब्रेटा। इन दोनों को हम कलेक्टिवली क्या बोलते हैं बच्चों? प्रोटोकॉर्डेट्स। इनको हम बच्चों कलेक्टिवली बोलते हैं protochordates, and they are what, they are exclusively marine. ये दोनों के दोनों एक्सक्लूसिवली मरीन है, मतलब बच्चों सॉल्टी एनवायरनमेंट में ही आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। In Urochordata, notochord is present only in larval tail, while in Cephalochordata it extends from head to tail region and is persistent throughout their life. अब देखो आगे क्या बात बोली, आगे बात बोली गई है कि जो यूरोकॉर्डेट है बच्चों, यूरो मतलब होता है टेल, यूरो का मतलब क्या होता है? टेल। यूरोकॉर्डेट्स में जो नोटोकॉर्ड होता है, यूरोकॉर्डेट्स में जो नोटोकॉर्ड होता है बच्चों, वो खाली टेल रीजन में होता है। किसमें? लार्वा की टेल रीजन में होता है। वहीं पर अगर मैं बात करूं सेफेलोकॉर्डेटा की, तो यहां पर नोटोकॉर्ड हेड से टेल रीजन तक होता है और पूरी लाइफ में परसिस्ट करता है। पूरी लाइफ में क्या करता है? परसिस्ट करता है। फिर से सुनते हैं और समझते हैं। यूरोकॉर्डेटा में जो नोटोकॉर्ड होगा वो मात्र लार्वा के टेल में होगा। कहां पर होगा? लार्वा की टेल में होगा। लेकिन वहीं पर सेफेलोकॉर्डेटा की बात करें तो वहां पर हेड से लेकर टेल रीजन तक नोटोकॉर्ड होता है और पूरी लाइफ में वो परसिस्ट करता है। ट्यूनिकेटा क्यों बोलते हैं इनको? इनको ट्यूनिकेटा क्यों बोलते हैं? बिकॉज इनके ऊपर ट्यूनिसिन की कवरिंग होती है। यूरोकॉर्डेटा को हम ट्यूनिकेटा इसलिए बोलते हैं बिकॉज इनके ऊपर ट्यूनिसिन की कवरिंग होती है, ठीक है, ट्यूनिसिन प्रेजेंट। यूरोकॉर्डेटा का एग्जांपल दे रखा है एसिडिया, सेल्पा, डोलियोलम। सेफलोकॉर्डेटा का एग्जांपल दे रखा है ब्रैचियोस्टोमा, जिसको हम एम्फियोक्सस या फिर लेंसलेट भी बोलते हैं। तो ये बच्चों एक इमेज दे रखी है, किसकी दे रखी है? एसिडिया की, जो कि यूरोकॉर्डेटा को बिलोंग करता है। नेक्स्ट बात करते हैं।
The members of subphylum Vertebrata possess notochord during the embryonic period. वही बच्चों अगर हम नोटो, वही बच्चों अगर हम बात करें वर्टेब्रेटा की, देखिए फाइलम कॉर्डेटा का एक सब फाइलम है वर्टेब्रेटा। अगर हम इनकी बात करें तो इनके अंदर नोटोकॉर्ड होता है कब? मात्र एम्ब्रियोनिक पीरियड में। अगर मैं phylum vertebrate, sorry sub phylum Vertebrata की बात करूं जो कि फाइलम कॉर्डेटा को बिलोंग करता है, तो इनके अंदर नोटोकॉर्ड एम्ब्रियोनिक पीरियड में होता है। The notochord is replaced by a cartilaginous or bony vertebral column in the adult. So this is the condition and this, that is why the जो सब फाइलम वर्टेब्रेटा है उनके अंदर क्या होता है, ये जो ऑर्गेनिजम्स है इनके अंदर या जो एनिमल्स आते हैं इनके अंदर, उनके पास एम्ब्रियोनिक पीरियड में कार्टिल एम्ब्रियोनिक या फिर एम्ब्रियोनिक पीरियड में क्या होता है बच्चों, नोटोकॉर्ड होता है। एम्ब्रियोनिक पीरियड में क्या होता है, नोटोकॉर्ड होता है, जो कि एडल्ट में कार्टिलेजिनस या फिर बोनी वर्टिब्रल कॉलम से क्या होता है, रिप्लेस होता है। फिर से सुनिए और फिर से मेरी बात को समझिए, क्योंकि बीच में थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हो गया था। हाँ जी, सुनिए और समझिए। हाँ जी बच्चों देखो, जो वर्टेब्रेटा के ऑर्गेनिजम्स हैं, जो वर्टेब्रेटा के हमारे ऑर्गेनिजम्स हैं, अगर मैं उनकी बात करूं तो एम्ब्रियोनिक कंडीशन में उनके पास नोटोकॉर्ड होता है। एम्ब्रियोनिक कंडीशन में उनके पास क्या होगा, नोटोकॉर्ड होगा, और एडल्ट में उसकी जगह पर कार्टिलेजिनस या फिर बोनी वर्टिब्रल कॉलम आ जाएगा, और इसी वजह से इनका नाम वर्टेब्रेट्स रखा गया है। सब फाइलम वर्टेब्रेटा में एम्ब्रियोनिक कंडीशन में नोटोकॉर्ड होता है और एडल्ट में कार्टिलेजिनस या फिर बोनी वर्टेब्रल कॉलम उसको रिप्लेस कर रहा होता है, इसलिए नाम पड़ा है वर्टेब्रेट्स। इसलिए हम बोलेंगे thus all vertebrates, thus all vertebrates are chordates, but all chordates are not vertebrates. बच्चों सारे वर्टेब्रेट्स कॉर्डेट्स होंगे, लेकिन सारे कॉर्डेट्स वर्टेब्रेट्स नहीं हो सकते। सारे वर्टेब्रेट्स क्या होंगे, कॉर्डेट्स होंगे, लेकिन सारे कॉर्डेट्स वर्टेब्रेट्स नहीं हो सकते। क्यों? क्योंकि यूरोकॉर्डेटा और सेफलोकॉर्डेटा के पास वर्टेब्रल कॉलम नहीं होता। Beside the basic chordate character, vertebrates have a ventral muscular heart. बच्चों कॉर्डेट कैरेक्टर के अलावा वर्टेब्रेट्स के पास वेंट्रल मस्कुलर हार्ट होता है, जो कि टू चैम्बर्ड, थ्री चैम्बर्ड या फिर फोर चैम्बर्ड हो सकता है। किडनीज होती हैं एक्सक्रीशन एंड ऑस्मोरेगुलेशन के लिए। पेयर्ड अपेंडेजेस होंगी जो कि या तो फिन्स की फॉर्म में होंगी या फिर लिम्स की फॉर्म में होंगी। देखिए कॉर्डेट कैरेक्टर के अलावा अगर हम बात करें वर्टेब्रेट्स की, तो इनके पास वेंट्रल मस्कुलर हार्ट होता है जो कि दो चैम्बर, तीन चैम्बर या चार चैम्बर्ड हो सकता है। किडनीज है for excretion and osmoregulation. Paired appendages हैं जो कि फिन्स या फिर लिम्स की फॉर्म में हो सकती है। लेकिन एक बार फिर से बोलूंगा, वर्टेब्रेट सब फाइलम में क्या होता है, नोटोकॉर्ड होता है एम्ब्रियोनिक पीरियड में, और उसको रिप्लेस करता है कार्टिलेजिनस या फिर बोनी वर्टेब्रल कॉलम, इसलिए नाम पड़ा है वर्टेब्रेट्स। एक ये एक NCERT में दे रखा है फ्लो चार्ट जो कि इंपॉर्टेंट है। देखिए वर्टेब्रेट क्या है, एक सब फाइलम है।
वर्टेब्रेट क्या है बच्चों? एक सब फाइलम है। अब उसके दो डिवीजन है, एग्नाथा एंड गनाथोस्टोमाटा। एग्नाथा मतलब विच लैक्स, देखिए ए मतलब एब्सेंट और गनाथा मतलब जॉ। तो एक तो वो ऑर्गेनिज्म है जिनके पास जॉ एब्सेंट होते हैं, और एक है गनाथोस्टोमाटा। स्टोमाटा मतलब माउथ एंड गनाथो मतलब जॉ, मतलब माउथ में क्या है, जॉ प्रेजेंट है। तो देखिए सिंपल सी बात है, वर्टेब्रेटा सब फाइलम की बात करें तो इसके दो डिवीजन है, एक एग्नाथा जिसमें क्या होगा, जॉ नहीं होगा, जॉलेस क्रीचर्स होंगे, और एक है गनाथोस्टोमाटा, स्टोमाटा मतलब माउथ, गनाथो मतलब जॉ, तो यहाँ पर जॉ प्रेजेंट, इसलिए लिखा है बियर्स जॉ, लेग्स जॉ। अब बच्चों एग्नाथा डिवीजन में हम एक क्लास पढ़ेंगे विच इज साइक्लोस्टोमाटा, और गनाथोस्टोमाटा में हम पढ़ेंगे सुपर क्लास कौन सी, दो, एक तो पाइसेस और एक टेट्रापोडा। पाइसेस में वो ऑर्गेनिजम्स आएंगे जिनके पास फिन्स होते हैं, जिनके पास क्या होते हैं बच्चों, फिन्स होते हैं। और टेट्रापोडा में वो ऑर्गेनिजम्स आएंगे जिनके पास क्या होते हैं, लिम्स, जिनके पास क्या होते हैं बच्चा, लिम्स होते हैं। तो गनाथोस्टोमाटा में दो सुपर क्लास है, पाइसेस जिनके पास फिन्स होंगे, टेट्रापोडा जिनके पास लिम्स होंगे। पाइसेस में दो क्लास पढ़ेंगे, कॉन्ड्रिकथाइज एंड ऑस्टिकथाइज। टेट्रापोडा में चार क्लास पढ़ेंगे, amphibia, reptilia, aves and mammals. तो ये हम फर्दर आगे जो पढ़ने वाले हैं उसका एक फ्लो चार्ट है। चलिए शुरू करते हैं क्लास साइक्लोस्टोमाटा से। तो क्लास साइक्लोस्टोमाटा किस डिवीजन में आता है बच्चों? ये आता है डिवीजन एग्नाथा में, जिनके पास जॉ नहीं होता। और साइक्लोस्टोमाटा का मतलब क्या है? देखिए स्टोमाटा मतलब मैंने आपको बताया माउथ, साइक्लो मतलब सर्कुलर, तो सर्कुलर माउथ होते हैं। इनके पास क्या होते हैं बच्चों? सर्कुलर माउथ होते हैं। देखिए all living members of class cyclostome are ectoparasites on some fish. Cyclostomata के अगर हम ऑर्गेनिजम्स की बात करें, साइक्लोस्टोमाटा के अगर हम ऑर्गेनिजम्स की बात करें तो बच्चों ये एक्टोपैरासाइट्स, ये क्या है? एक्टोपैरासाइट्स हैं ऑन फिशेस, ठीक है। They have an elongated body, बच्चों इनके पास इलोंगेटेड बॉडी होती है और six to fifteen pair of gill slits होते हैं रेस्पिरेशन के लिए। तो साइक्लोस्टोमाटा क्लास के बारे में बात करें तो इसमें जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो एक्टोपैरासाइट्स हैं फिशेस के ऊपर, इलोंगेटेड बॉडी होती है और इनके पास six to fifteen pair of क्या होते हैं, गिल स्लिट्स। जैसे अगर आप ये देखो तो ये है पेट्रोमाइजोन। पेट्रोमाइजोन को बच्चों हम लैम्प्रे भी बोलते हैं। पेट्रोमाइजोन को हम क्या बोलते हैं, लैम्प्रे भी बोलते हैं। यहाँ पर अगर आप गिल स्लिट्स का नंबर देखो, देखो सेवन दिख रहा है आपको, seven pair of gill slits होंगे यहाँ। और आप देख सकते हो इलोंगेटेड बॉडी है और सर्कुलर माउथ है इनका।
देखिए Cyclostomes have a sucking and circular mouth. देखिए आगे वो पॉइंट, साइक्लोस्टोम्स के पास क्या होता है, सर्कुलर माउथ होता है and sucking mouth, sucking mouth होता है। साइक्लोस्टोम्स के पास सर्कुलर माउथ के साथ साथ कैसा है, सकिंग माउथ है। क्यों? अरे भाई जॉ नहीं है इनके पास, जॉलेस है ना, एग्नाथा में तभी तो आ रहे हैं। तो देखिए cyclostomes have a sucking and circular mouth without their body is devoid of scales and paired fins. बच्चों इनकी बॉडी पर स्केल्स नहीं होते और पेयर्ड फिन्स भी नहीं होते, तो इसी वजह से इनको फॉल्स फिशेस भी बोल देते हैं। इनकी बॉडी पर स्केल्स नहीं है और पेयर्ड फिन्स भी नहीं है। क्रेनियम और वर्टेब्रल कॉलम इनका कैसा है, कार्टिलेजिनस है। क्रेनियम यानी ब्रेन बॉक्स, क्रेनियम यानी ब्रेन बॉक्स, तो इनका क्रेनियम और वर्टेब्रल कॉलम कैसा है बच्चों, कार्टिलेजिनस होता है। सर्कुलेशन क्लोज टाइप का है। सर्कुलेशन कैसा है बच्चों, क्लोज टाइप का है, मतलब क्लोज नेटवर्क है ब्लड वेसल्स का। Okay, cyclostomes are marine but migrate for spawning to fresh water. अब ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। साइक्लोस्टोम्स देखो होते तो मरीन है, जिंदगी भर ये मरीन एनवायरनमेंट में रहते हैं, लेकिन जब इनको रिप्रोड्यूस करना होता है, स्पॉनिंग करनी होती है, एग को ले करना होता है, तब ये फ्रेश वाटर एनवायरनमेंट में जाते हैं। After spawning within few days they die, their larvae after metamorphosis return to the ocean. अब ये पूरा का पूरा मैं पॉइंट आपको समझाता हूं। देखिए साइक्लोस्टोम्स की अगर हम बात करें, ये नॉर्मली अपनी जिंदगी जीते हैं मरीन एनवायरनमेंट में, लेकिन जब इनको रिप्रोड्यूस करना होता है, एग को ले करना होता है, स्पॉनिंग करनी होती है, तो ये फ्रेश वाटर एनवायरनमेंट में जाते हैं। फ्रेश वाटर एनवायरनमेंट में ये एग को ले करेंगे और कुछ ही दिनों में मर जाएंगे। अब जो एग्स थे, रिप्रोडक्शन हुआ उनका, फर्टिलाइजेशन वगैरह हुआ, उनसे जो लार्वा निकलेंगे, उनसे जो लार्वा निकलेंगे वो वहीं पर रहेगा फ्रेश वाटर एनवायरनमेंट में, और मेटामॉर्फोसिस करके, मतलब जब वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा बच्चों, एडल्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, तब वो वापस से ओशन में आ जाता है। एक बार फिर से समझेंगे। अगर हम बात करें किसकी, साइक्लोस्टोम्स की, तो साइक्लोस्टोम्स मरीन एनवायरनमेंट में रहते हैं, लेकिन स्पॉनिंग के लिए फ्रेश वाटर एनवायरनमेंट में जाते हैं। अभी वहां पर क्या करेंगे, एग्स वगैरह ले करेंगे, उसके बाद ये मर जाएंगे। इनके जो बच्चे हैं, सबसे पहले एग्स में से निकलेंगे लार्वा, लार्वा वहीं पर रहेगा फ्रेश वाटर एनवायरनमेंट में, और कब तक रहेगा, जब तक मेटामॉर्फोसिस ना कर ले, जब तक वो एडल्ट में कन्वर्ट ना हो जाए। एडल्ट में कन्वर्ट होने के बाद वो वापस से ओशन में यानी सॉल्टी वाटर में आ जाते हैं। ये बात यहाँ पे लिखी गई है। एग्जाम्पल दो हैं बच्चों, पेट्रोमाइजोन, इसको हम लैम्प्रे भी बोलते हैं, मिक्सिन यानी हैगफिश, और पेट्रोमाइजोन की मैंने आपको इमेज भी दिखाई है। नेक्स्ट बात करते हैं बच्चों कॉन्ड्रिकथाइस की। नेक्स्ट बच्चों बात करते हैं किसकी, कॉन्ड्रिकथाइस की। They are marine animals with streamlined body and have cartilaginous endoskeleton. देखो कॉन्ड्रिकथाइस का मतलब होता है कार्टिलेजिनस फिशेस।
कॉन्ड्रिकथाइज का मतलब क्या होता है बच्चों? कॉन्ड्रिकथाइज का मतलब है कार्टिलेजिनस फिशेस। मरीन फिशेस होती हैं और स्ट्रीमलाइन बॉडी है। अभी साइक्लोस्टोम्स में इलोंगेटेड बॉडी थी, लेकिन यहां पर कैसी है? यहां पर है स्ट्रीमलाइन बॉडी। यहां पर कैसी है बच्चों? स्ट्रीमलाइन बॉडी है, ठीक है। और इनके पास कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन होता है, इसलिए इनको हम कार्टिलेजिनस फिशेस बोलते हैं। एक बार पूरा का पूरा फिर से समझें। कॉन्ड्रिकथाइज क्लास की अगर मैं बात करूं तो इसमें आती है मरीन फिशेस जिनकी बॉडी स्ट्रीमलाइंड कंडीशन में होती है, ठीक है। और अगर हम बात करें कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन होता है। माउथ की बात करें तो बच्चों वेंट्रली इनका माउथ लोकेटेड होता है और नोटोकॉर्ड परसिस्ट करता है पूरी लाइफ में। माउथ की अगर मैं बात करूं, माउथ वेंट्रली होता है और नोटोकॉर्ड पूरी लाइफ में परसिस्ट करता है। Gill slits are separate and without operculum gill cover. Gill slits बच्चों सेपरेट होते हैं, लेकिन गिल कवर यानी अपरकुलम एब्सेंट होता है। इनकी स्किन टफ होती है क्योंकि उसमें माइन्यूट प्लेकॉइड स्केल होते हैं। इनकी स्किन टफ होती है क्योंकि इसमें माइन्यूट प्लेकॉइड स्केल्स होते हैं। Teeth are modified placoid scales. अगर हम इनके टीथ की बात करें तो बच्चों वो मॉडिफाइड प्लेकॉइड स्केल्स होते हैं जो कि बैकवर्डली डायरेक्टेड होते हैं, बैकवर्ड कंडीशन में डायरेक्टेड होते हैं, उनकी डायरेक्शन होती है। जॉज आर वेरी पावरफुल. बच्चों इनका जॉज बहुत पावरफुल होता है, इसलिए प्रीडेशियस एनिमल्स होते हैं, प्रीडेटर की तरह भी रहते हैं। अब तक हमने क्या पढ़ा कि मरीन एनिमल्स है, स्ट्रीमलाइन बॉडी है, कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन है, माउथ वेंट्रल पोजीशन में होता है, नोटोकॉर्ड पूरी लाइफ में परसिस्ट करता है, ये हमने सेफेलोकॉर्डेटा में पढ़ा था। गिल स्लिट सेपरेट है लेकिन अपरकुलम यानी गिल कवर एब्सेंट है। स्किन टफ होती है क्योंकि उसमें प्लेकॉइड स्केल्स होते हैं, स्किन टफ है क्योंकि उसमें प्लेकॉइड स्केल्स होते हैं। टीथ क्या है? मॉडिफाइड प्लेकॉइड स्केल्स हैं जो कि पीछे की तरफ डायरेक्टेड होंगे। जॉज बहुत पावरफुल होते हैं इसलिए प्रीडेशियस हैं, प्रीडेटर की तरफ बिहेव करते हैं। अब बच्चों due to absence of air bladder they have to swim constantly to avoid sinking. इनके पास एयर ब्लैडर नहीं होता। अब इनके पास एयर ब्लैडर नहीं होता तो इनको कॉन्स्टेंटली स्विम करना पड़ता है, अदरवाइज ये सिंक कर जाएंगे, डूब जाएंगे। तो एयर ब्लैडर एब्सेंट होने की वजह से इनको बायंसी नहीं मिलती, इसलिए इनको कॉन्स्टेंटली क्या करना पड़ता है? स्विम करना पड़ता है। हार्ट की अगर हम बात करें बच्चों, टू चैम्बर्ड हार्ट होता है। हार्ट की अगर हम बात करें बच्चों, टू चैम्बर्ड हार्ट होता है, एक तो होगा ऑरिकल और एक होगा वेंट्रिकल। हार्ट की अगर हम बात करें, टू चैम्बर्ड हार्ट होगा, one is auricle and one ventricle. कुछ के पास इलेक्ट्रिक ऑर्गन्स होते हैं जिनको हम बोलते हैं टॉर्पीडो, कुछ के पास इलेक्ट्रिक ऑर्गन्स होते हैं जिनको हम बोलते हैं टॉर्पीडो, कुछ के पास पॉइजन स्टिंग होती है उनको हम ट्राइगॉन बोलते हैं या फिर स्टिंग रे भी बोलते हैं, राइट।
स्टिंगरे भी बोलते हैं। तो हार्ट टू चैम्बर्ड है, एक ऑरिकल होगा, एक वेंट्रिकल होगा। कुछ के पास इलेक्ट्रिक ऑर्गन होते हैं, उनको हम बोलते हैं टॉर्पीडो, वो शॉक वगैरह दे सकते हैं। कुछ के पास पॉइजन स्टिंग होता है, जिनको हम स्टिंग रे या फिर ट्राइगोन बोलते हैं। They are cold blooded animals, poikilothermous. बच्चों ये कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स है, पोइकिलोथर्मस ऑर्गेनिज्म से मतलब ये अपने बॉडी टेम्परेचर को कॉन्स्टेंटली रेगुलेट नहीं कर सकते। पोइकिलोथर्मस यानी कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स वो एनिमल्स होते हैं जो अपने बॉडी टेम्परेचर को कॉन्स्टेंटली रेगुलेट नहीं कर सकते, तो they lack the capacity to regulate their body temperature. Sexes separate है। मेल्स में जो पेल्विक फिन होता है उसमें क्लास्पर्स होते हैं। मेल में जो पेल्विक फिन होता है, मेल में जो बच्चों पेल्विक फिन होता है उसमें क्लास्पर्स होते हैं, and claspers are copulatory organ. Claspers क्या होते हैं? कॉपुलेटरी ऑर्गन होते हैं। तो मेल्स में पेल्विक फिन में क्लास्पर्स होते हैं विच आर कॉपुलेटरी ऑर्गन, जिससे ये सेक्सुअल इंटरकोर्स करते हैं, राइट। तो सिंस मेल के पास बच्चों कॉपुलेटरी ऑर्गन है क्लास्पर्स की फॉर्म में, तो इनके अंदर फर्टिलाइजेशन कैसा हो जाएगा? इंटरनल फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। और many of them are viviparous animals. एक तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन है, डिस्टिंक्टिव फीचर है, और दूसरा क्या है बच्चों? Many of them are viviparous, मतलब ये यंग वंस को डायरेक्टली बर्थ देते हैं इंस्टेड ऑफ एग लेकर। एग्जाम्पल्स की बात करें तो स्कॉलियोडॉन आ जाएगा which is dog fish, Pristis आ जाएगा सॉफिश, कार्कैराडॉन यानी ग्रेट व्हाइट शार्क इसी को बिलोंग करती है, एंड ट्राइगोन यानी स्टिंगरे। NCERT में ये दो दे रखे हैं, एक तो स्कॉलिडॉन दे रखा है which is dog fish. Dog fish का मतलब ये नहीं है कि ये डॉग के जैसे होती है, इसकी स्मेलिंग कैपेसिटी काफी ज्यादा होती है जस्ट लाइक डॉग। और ये है नीचे बच्चों प्रिस्टिस सॉफिश, आप देख सकते हो सौ मतलब आर ही होता है, आर ही जैसा इसका आगे का एरिया है। नेक्स्ट है बच्चों क्लास ऑस्टिकथाइस। क्लास ऑस्टिकथाइस, ऑस्टी मतलब व्हाट? बोनी कंडीशन यानी बोनी फिशेस, यानी bony fishes. It includes both marine and fresh water fishes. अगर हम बात करें क्लास ऑस्टिकथाइस की बच्चों, अगर हम बात करें क्लास ऑस्टिकथाइस की, तो इसमें मरीन और फ्रेश वाटर दोनों फिशेज आती हैं, लेकिन इनका एंडोस्केलेटन कैसा हो जाएगा? बोनी। इनका एंडोस्केलेटन कैसा हो जाएगा? बोनी। और सिंस इनका एंडोस्केलेटन बोनी हो गया है, इसी वजह से बच्चों इनको हम बोनी फिशेस बोलते हैं। यस, क्लास ऑस्टिकथाइस की बात करें तो इसके अंदर मरीन और फ्रेश वाटर फिशेस दोनों आएंगी और इनके पास होगा बोनी एंडोस्केलेटन, इसलिए इनको हम बोनी फिशेस भी बोलते हैं। देयर बॉडी इज स्ट्रीमलाइंड। तो बच्चों कार्टिलेजिनस फिशेस की तरह ही इनकी बॉडी भी स्ट्रीमलाइंड होती है, लेकिन इनका माउथ मोस्टली टर्मिनल होता है। देखिए कार्टिलेजिनस फिशेस की तरह इनकी बॉडी भी स्ट्रीमलाइंड होती है, लेकिन इनका जो माउथ होता है वो मोस्टली टर्मिनल होता है। वहीं पर अगर हम कार्टिलेजिनस फिशेस की बात करें तो उनका माउथ कैसा था? वेंट्रल था।
They have four pairs of gills which are covered by an operculum. बच्चों इनके पास फोर पेयर में गिल्स होते हैं, इनके पास बच्चों फोर पेयर में गिल्स होते हैं और यहाँ पर अपरकुलम यानी गिल कवर प्रेजेंट है। वहीं कार्टिलेजिनस फिशेस में गिल कवर क्या था, एब्सेंट था। तो हम डिफरेंस भी करते हुए चल रहे हैं। Skin is covered with cycloid and ctenoid scales. इनकी स्किन के ऊपर साइक्लोइड या फिर टीनॉइड स्केल्स होते हैं। और वहीं पर अगर मैं कार्टिलेजिनस फिशेस की बात करूं तो उनके पास बच्चों कैसे स्केल्स होते थे, उनके पास होते थे placoids. Air bladder is present which regulate buoyancy. अब इनके पास एयर ब्लैडर भी है जिससे इनको बायंसी मिलती है, तो इनको कॉन्स्टेंटली स्विम नहीं करना पड़ता। वहीं पर अगर हम कार्टिलेजिनस फिशेस की बात करें, उनके पास एयर ब्लैडर एब्सेंट था तो उनको कॉन्स्टेंटली स्विम करना पड़ता था टू अवॉइड सिंकिंग। हार्ट की बात करें बच्चों, हार्ट यहां पर टू चैम्बर्ड है। हार्ट की बात करें तो बच्चों हार्ट यहां पर क्या है, टू चैम्बर्ड है। यस, हार्ट की अगर हम बात करें बच्चों, हार्ट कैसा है यहां पर, टू चैम्बर्ड है। एक तो ऑरिकल है, एक वेंट्रिकल है, जैसा कार्टिलेजिनस फिशेस में था। ये भी कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स है, मतलब कॉन्स्टेंटली बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट नहीं कर सकते। सेक्सेस यहां पर भी रहेंगे सेपरेट, लेकिन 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 कार्टिलेजिनस फिशेस में फर्टिलाइजेशन इंटरनल था, इनके अंदर एक्सटर्नल होता है, इसीलिए इनके अंदर मेल्स में पेल्विक फिन्स में क्लास्पर्स यानी कॉपुलेटरी ऑर्गन नहीं होते, और सिंस यहां पर इंटरनल फर्टिलाइजेशन भी नहीं है तो दे बिकम ओवीपेरस। कैसे बच्चों, मोस्टली ओवीपेरस है, और डेवलपमेंट यहां पर डायरेक्ट होगी, मतलब यहां पर लार्वल स्टेज तो नहीं है। तो एगलिंग जरूर है लेकिन लार्वल स्टेज यहां पर नहीं है। मरीन में बच्चों एग्जाम्पल हो जाएगा एक्सोसीटस, जिसको हम फ्लाइंग फिश बोलते हैं। मरीन में एनवायरनमेंट हो जाएगा बच्चों एक्सोसीटस, जिसको हम फ्लाइंग फिश भी बोलते हैं, क्योंकि ये एयर में लीप करती है। क्या करती है बच्चों, ये एयर में लीप करती है, जंप मारती है, छह छह मीटर तक ये लीप कर सकती है एयर में, उड़ती नहीं है, लीप करती है सिक्स मीटर तक, इसलिए इनको फ्लाइंग फिश बोलते हैं। हिप्पोकैम्पस सी हॉर्स, हिप्पोकैम्पस क्या है बच्चों, सी हॉर्स है, क्योंकि बहुत तेज भाग सकता है ये। उसके अलावा फ्रेश वाटर में लेबियो रोहू हो जाएगी, कैटला फिश हो जाएगी, क्लेरियस मागर फिश हो जाएगी। अक्वेरियम में बच्चों बेटा फाइटिंग फिश देखने को मिलेगी, एंड टेरोफाइलम एंजल फिश आपको यहां पर देखने को फिश मिलेगी। तो एग्जांपल्स की बात करें, मरीन में एक्सोसीटस फ्लाइंग फिश है, हिप्पोकैम्पस है सी हॉर्स, फ्रेश वाटर में लेबियो रोहू है, कैटला है, क्लेरियस मागर है, अक्वेरियम में betta fighting fish and Pterophyllum angel fish, ये सब इसी को बिलोंग करेंगे। दो इमेजेस हमें यहाँ पर NCERT में दे रखी है, एक तो दे रखी है कैटला की बच्चों, एक तो हमें दे रखी है कैटला की और दूसरी दे रखी है हमें हिप्पोकैम्पस यानी सी हॉर्स की। ठीक है, तो यहां तक हमने बच्चों फिशेस पोर्शन को कंप्लीट कर लिया है। देखिए हमने एक बात करी थी, कि वर्टेब्रेटा में, वर्टेब्रेटा में एक तो एग्नाथा डिवीजन था, एक ग्नाथोस्टोमाटा डिवीजन था। अब उसमें एक क्लास पढ़ी थी हमने साइक्लोस्टोमाटा, और ग्नाथोस्टोमाटा हमने सुपर क्लास पाइसेस को डिस्कस कर लिया, जिसमें कॉन्ड्रिकथाइज एंड ऑस्टिकथाइज आते हैं, यानी कार्टिलेजिनस या फिर बोनी फिशेस आते हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट बच्चों स्टार्ट करेंगे डिवीजन टेट्रापोडा के, जिसके पास क्या होते हैं, जिनके पास होते हैं लिम्स यानी लेग्स। तो नेक्स्ट है क्लास एम्फीबिया। देखो बच्चों, as the name indicates, amphi मतलब डुअल, बियोज मतलब लाइफ। तो एम्फीबिया का मतलब क्या है? एम्फी मतलब डुअल, बिया मतलब लाइफ। उसका मतलब क्या है कि amphibians can live in aquatic as well as terrestrial habitat, terrestrial habitats. अभी तक हमने जितने भी ऑर्गेनिजम्स की बात करी वो सारे के सारे अक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स थे, लेकिन एम्फीबियन से क्या कंडीशन आई है? एम्फीबियंस का नाम अगर आप देखोगे तो एम्फी मतलब डुअल, बिया मतलब लाइफ, मतलब ये ऐसे ऑर्गेनिजम्स है या ये ऐसे एनिमल्स है जो कि अक्वेटिक एनवायरनमेंट के साथ साथ टेरेस्ट्रियल हैबिटेट में भी रह सकते हैं। Most of them have two pair of limbs. Most of them क्या है बच्चों? मोस्ट ऑफ देम के पास है टू पेयर ऑफ लिम्स, और इसी वजह से हम क्या बोलेंगे बच्चों, यहाँ पर हमने किसको पढ़ना शुरू कर दिया है, यहाँ पर अब हम पढ़ रहे हैं टेट्रापोडा को। देखिए पाइसेस वाले पोर्शन में हमने कॉन्ड्रिकथाइज एंड ऑस्टिकथाइज को कवर करा है, यहाँ पर हम टेट्रापोडा सुपर क्लास को कवर कर रहे हैं, राइट। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर एनिमल्स के पास होंगे two pair of limbs. Body is divisible into head and trunk. Body जो है बच्चों इनकी दो पोर्शन में डिवाइडेड है, हेड एंड ट्रंक। नेक यहाँ पर एब्सेंट होती है। टेल में भी present in some, tell में भी प्रेजेंट इन सम, कुछ में आपको टेल देखने को मिल सकती है, जैसा कि सैलामेंडर एक एग्जांपल हो गया जिसमें आपको टेल देखने को मिल सकती है। The amphibian skin is moist without skin. अब ये चीज भी इंपॉर्टेंट है कि एम्फीबियंस की अगर हम स्किन देखें तो ये मॉइस्ट रखते हैं। देखो माना ये टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट में रहने लग गए हैं, लेकिन एक्वेटिक एनवायरनमेंट को छोड़ भी नहीं पाए, तो इसलिए हमेशा अपने स्किन को मॉइस्ट कंडीशन में रखते हैं और इनकी स्किन पर कोई भी स्केल्स नहीं होते। द आईज हैव आईलिड्स। बच्चों आईज में, आईज के लिए आईलिड्स हैं इनके पास, आईज के लिए क्या है इनके पास आईलिड्स है। A tympanum represent the ear, tympanum यहाँ पर ईयर को रिप्रेजेंट करता है। उसके अलावा अगर हम आगे बात करें, alimentary canal, urinary and reproductive tracts open into a common chamber called cloaca. तो यहाँ पर आपको क्या बात पता चल रही है, आपको पता चल रहा है एलिमेंट्री कैनाल, ठीक है।
यूरिनरी ट्रैक्ट और रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट, ये तीनों के तीनों एक कॉमन ओपनिंग में लीड कर रहे हैं। देखो ध्यान से सुनिएगा और समझिए। एलिमेंट्री कैनाल की हम बात कर ले, यूरिनरी ट्रैक्ट की बात कर ले और रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट की बात कर ले, ये तीनों एक कॉमन ओपनिंग में लीड कर रहे हैं। ये तीनों एक बच्चों कॉमन ओपनिंग में लीड कर रहे हैं जिसका नाम है यहां पर क्लोएका। देखिए alimentary canal, urinary and reproductive tracts open into a common chamber called cloaca. तो एलिमेंट्री कैनाल, यूरिनरी ट्रैक्ट और रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट की एक कॉमन ओपनिंग है जिसको हम क्या बोलते हैं यहां पर cloaca, which opens to the exterior, जो कि बाहर की तरफ लीड करती है। Respiration is by gills, lungs and through skin. तो देखो respiration is by gills, tadpole larva होता है फ्रॉग का, तो फ्रॉग का जो टेडपोल लार्वा होता है वो गिल्स के थ्रू रेस्पिरेशन करता है। फ्रॉग्स का जो टेडपोल लार्वा होता है वो गिल्स के थ्रू रेस्पिरेशन करता है। अगर टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट में होगा फ्रॉग तो वो लंग से रेस्पिरेशन करता है, और अगर वही फ्रॉग, और बच्चों अगर वही फ्रॉग पानी में चला जाता है तो वो स्किन के थ्रू रेस्पिरेशन करता है। The heart is three chambered. बच्चों हार्ट यहाँ पर थ्री चैम्बर्ड हो गया है, यहाँ पर आपको दो ऑरिकल्स और एक वेंट्रिकल देखने को मिलेगा। हार्ट की अगर हम बात करें बच्चों, हार्ट कैसा है, थ्री चैम्बर्ड है। हार्ट की बात करें तो कैसा है बच्चों, थ्री चैम्बर्ड है, दो ऑरिकल एंड एक वेंट्रिकल है। ये भी बच्चों कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स है। अब ये मैं ये भी कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि पाइसेस भी कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स थे, ये भी कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स है, मतलब ये अपने बॉडी टेम्परेचर को कॉन्स्टेंटली रेगुलेट नहीं कर सकते, राइट। सेक्सेस बच्चों सेपरेट है, मतलब मेल और फीमेल बॉडी जो है वो आपस में सेपरेटेड है, ठीक है। फर्टिलाइजेशन इज एक्सटर्नल, बच्चों फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल है, मतलब वाटर में फर्टिलाइजेशन होगा। ओवीपेरस ऑर्गेनिजम्स है बच्चों, ओवीपेरस ऑर्गेनिज्म से मतलब ये एग को ले करते हैं, एंड डेवलपमेंट इज इनडायरेक्ट, मतलब लार्वा के थ्रू डेवलपमेंट होती है। अभी तो आपने जाना फ्रॉग के लार्वा को क्या बोलते हैं, टेडपोल बोलते हैं, तो अगर लार्वा प्रेजेंट है तो डेवलपमेंट कैसी हो जाएगी, इनडायरेक्ट। एग्जाम्पल्स की बात करें तो Bufo toad, Rana frog, Hyla tree frog, Salamandra salamander, Ichthyophis limbless amphibian. ये बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों कि एक लिम्बलेस एम्फीबियन भी होता है, एक लिम्बलेस एम्फीबियन भी होता है जिसको हम इस्थियोफिस बोलते हैं। तुम क्या बोलते हैं, इस्थियोफिस। देखिए दो एग्जांपल दे रखे हैं ncert में, एक तो सैलामेंडर दे रखा है और दूसरा दे रखा है फ्रॉग। सैलामेंडर इसका साइंटिफिक नेम है, इसका साइंटिफिक नेम है राना।
नेक्स्ट है बच्चों क्लास रेप्टिलिया। नेक्स्ट है बच्चों class Reptilia. The class name refers to their creeping और क्रॉलिंग मोड ऑफ लोकोमोशन। तो बच्चों रेप्टिलिया टर्म क्यों दिया गया? रेप्टिलिया टर्म का मतलब होता है क्रीप या फिर क्रॉल करके चलना, रेंग के या फिर घिसड़ के चलना। तो the class, the class name refers to their creeping और क्रॉलिंग मोड ऑफ लोकोमोशन। इनका नाम रेप्टिलिया क्यों पड़ा है? क्योंकि ये क्रीपिंग या फिर क्रॉलिंग मोड ऑफ लोकोमोशन को दिखाते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें मोस्टली बच्चों ये टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिजम्स हैं, ठीक है। मोस्टली कैसे हैं बच्चों? टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिजम्स हैं, कुछ पानी में भी रहते हैं, इसलिए लिखा है मोस्टली टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिजम्स हैं। And their body is covered by dry and cornified skin, और इनकी बॉडी बच्चों ड्राई और कॉर्निफाइड स्किन से कवर्ड होती है। कॉर्निफाइड का मतलब होता है थोड़ा सा ऐसा बम सा फील होता है, कॉर्न्स टाइप का। हाँ जी बच्चों, अगर हम बात करें मोस्टली टेरेस्ट्रियल एनिमल्स हैं, बॉडी ड्राई और कॉर्निफाइड स्किन से क्या होती है? कवर्ड होती है। एपिडर्मल स्केल्स और स्क्यूट्स प्रेजेंट होते हैं। अगर आप ऐसे एनिमल्स को देखोगे, रेप्टाइल्स को देखोगे, लाइक मगरमच्छ हो गया, स्नेक हो गया, तो इनकी बॉडी पर आपको स्केल्स दिखेंगे और स्क्यूट्स भी देखने को मिलते हैं। और क्या देखने को मिलते हैं बच्चों आपको? स्क्यूट्स देखने को मिलते हैं। जैसे यहाँ पर अगर आप देखोगे तो बॉडी पे आपको स्केल्स दिख रहे हैं, अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको बॉडी पर स्केल्स दिखेंगे, और साथ में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको स्क्यूट्स वगैरह भी देखने को मिलते हैं, ठीक है। Okay, they do not have external ear openings, तो जनरली इनके पास एक्सटर्नल ईयर ओपनिंग्स नहीं होती। ये बात आपको क्लियर है ना? मोस्टली टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म है। अब टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट में ये पूरी तरीके से आ गए थे, तो यार ड्राइनेस को प्रिवेंट करने के लिए इन्होंने ड्राई और कॉर्निफाइड स्किन डेवलप करी और साथ साथ एपिडर्मल स्केल्स और स्क्यूट्स को डेवलप करा। टिम्पैनम यहाँ पर ही बच्चों ईयर को रिप्रेजेंट करता है। Limbs when present are two pairs, limbs अगर प्रेजेंट है तो कितने होंगे बच्चों? टू पेयर्स होंगे। आपको पता है स्नेक्स के पास लिम्स नहीं होते, इसलिए लिखा है कि limbs when present are two pairs. Heart is usually three chambered. Heart कैसा होगा बच्चों? थ्री चैम्बर्ड मतलब दो ऑरिकल और एक वेंट्रिकल, लेकिन क्रोकोडाइल में होता है फोर चैम्बर्ड हार्ट। लेकिन क्रोकोडाइल में कितना होता है? Four chambered heart, but four chambered in crocodiles. Reptiles are poikilotherms. Reptiles बच्चों पोइकिलोथर्म्स है मतलब कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स है, मतलब ये भी अपने बॉडी टेम्परेचर को कॉन्स्टेंटली रेगुलेट नहीं कर सकते। Snakes and lizards shed their scales as skin cast. Snake और लिजर्ड जो है, स्नेक और लिजर्ड जो है ये अपने स्केल्स को शेड करते हैं स्किन कास्ट के फॉर्म में। केचुई सुना होगा आप लोग बोलते हैं ना, स्नेक्स केचुई छोड़ देता है, तो दैट इज स्किन कास्ट। तो स्नेक्स एंड लिजर्ड शेड करते हैं अपने स्केल्स को एज स्किन कास्ट। सेक्सेस बच्चों सेपरेट है एंड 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 अब फर्टिलाइजेशन इंटरनल हो चुका है। फर्टिलाइजेशन कैसा हो चुका है बच्चों? इंटरनल हो चुका है। ये ओविपेरस है, डेवलपमेंट भी डायरेक्ट है, लेकिन फर्टिलाइजेशन अब इंटरनली रहेगा। एग्जाम्पल्स की अगर हम बात करें बच्चों, एग्जाम्पल में Chelone turtle, Testudo tortoise, chameleon tree lizard, Calotes garden lizard, Crocodylus crocodile, alligator alligator, Hemidactylus. Hemidactylus क्या है बच्चों? वॉल लिजर्ड है। हेमीडैक्टाइलस क्या है बच्चों? वॉल लिजर्ड है। उसके अलावा poisonous snake, Naja cobra, Bungarus krait and Vipera viper. तो ये हो गए हमारे एग्जाम्पल्स। ठीक है, तो ये हो गए बच्चों एग्जाम्पल्स। क्या क्या एग्जाम्पल पढ़े हमने? Chelone turtle, Testudo tortoise, chameleon tree lizard, Calotes garden lizard, then Crocodylus crocodile, alligator alligator, Hemidactylus हमारा वॉल लिजर्ड हो गया। पॉइजनस स्नेक में नाजा कोबरा जो है के पास न्यूरोटॉक्सिन होता है, बंगारस क्रेत की अगर मैं बात करूं इसके पास भी न्यूरोटॉक्सिन होता है, और वाइपेरा वाइपर के पास हीमोटॉक्सिन। तो ये कुछ एग्जाम्पल बच्चों NCERT में दे रखे हैं हमारे। कौन कौन से एग्जाम्पल हमारे यहाँ पे दे रखे हैं? एक तो कमेलियन दे रखा है यहाँ पर, उसके अलावा क्रोकोडाइल दे रखा है, क्रोकोडाइलस, इसके अलावा हमारा टर्टल, चिलोन, इसके अलावा हमारा यहाँ पर क्या दे रखा है, नाजा। नेक्स्ट अब हम बात कर रहे हैं क्लास एव्स की, जिनको बच्चा हम क्या बोलते हैं, बर्ड्स भी बोलते हैं। नेक्स्ट हम बात करने चल रहे हैं क्लास एव्स की, जिनको हम बच्चों क्या बोलते हैं, बर्ड्स भी बोलते हैं। The characteristic feature of Aves birds are the presence of feathers and most of them can fly except flightless birds, example ostrich. तो बच्चों अगर हम कैरेक्टरिस्टिक फीचर की बात करें किसकी, एव्स की, तो इनकी पूरी बॉडी फेदर से कवर होती है और इनके पास एक अडेप्टेशन है कि ये उड़ सकते हैं, एक्सेप्ट फ्लाइटलेस बर्ड ऑस्ट्रिच। तो अगर हम बर्ड्स की बात करें, कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या है बच्चों इनके पास, कि इनके पास फेदर्स होते हैं जिसकी मदद से ये उड़ सकते हैं, एक्सेप्ट फ्लाइटलेस बर्ड। एग्जाम्पल क्या हो गया हमारा, ऑस्ट्रिच। दे पजेस बीक, बच्चों इनके पास बीक होती है और बीक की वजह से इनके पास दांत नहीं होते। They possess beak. The fore limbs are modified into wings. बच्चों फोर लिम्स मॉडिफाई होकर क्या बन चुके हैं, विंग्स, तभी ये फ्लाइट एडाप्टेशन दिखा पा रहे हैं। The hind limbs generally have scales. Hind limbs में बच्चों जनरली क्या होते हैं, स्केल्स होते हैं, और वो मॉडिफाइड है वॉक करने के लिए, स्विमिंग करने के लिए, क्लास्पिंग चीजों को पकड़ने के लिए, लाइक ट्री ब्रांचेस को पकड़ने के लिए। तो फोर लिम्स बच्चों यहाँ पर मॉडिफाई होकर बन गए हैं विंग्स। हाइंड लिम्स के पास स्केल्स होते हैं जैसे रेप्टाइल्स के पास थे, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं उनकी एंसेस्ट्री दिखाता है कि रेप्टाइल्स ही ओरिजिनेट हुए। और जो हाइंड लिम्स है बच्चों उनसे ये वॉक करते हैं, स्विमिंग करते हैं और ट्री ब्रांचेस को क्लास्प करते हैं, पकड़ लेते हैं।
right. Skin is dry without gland. अब ये बहुत एक इंपॉर्टेंट चीज है कि जनरली अगर हम एएफ्स की बात करें तो इनके पास कोई भी ग्लैंड नहीं होती एक्सेप्ट एक ग्लैंड की। तो skin is dry without gland, देखो क्या लिखा हुआ है, except, except the oil gland at the base of the tail. तो स्किन इनकी ड्राई है, स्किन इनकी ड्राई है, विदाउट ग्लैंड है, एक्सेप्ट एक ग्लैंड होती है ऑयल ग्लैंड, कहां पर, टेल के बेस के पास। फर्दर अगर हम बात करें, फर्दर अगर हम बात करें एंडोस्केलेटन कैसा है बच्चों, फुल्ली ऑसिफाइड है। एंडोस्केलेटन कैसा है बच्चों, फुल्ली ऑसिफाइड है, बोनी है। एंड लॉन्ग बोनो क्या है बच्चों, लॉन्ग बोन्स जो होती है वो हॉलो होती है, इसको बोलते हैं न्यूमैटिक बोन। एंडोस्केलेटन इनका फुल्ली ऑसिफाइड, एंडोस्केलेटन इनका कैसा है बच्चों, फुल्ली ऑसिफाइड है, मतलब बोनी है। और जो लॉन्ग बोन्स है वो हॉलो है। लॉन्ग बोन्स कैसी है, हॉलो है, जिसमें क्या है, एयर कैविटीज है। तो ऐसी बोन्स को न्यूमैटिक बोन्स बोलते हैं और इससे इनको उड़ने में मदद मिलती है, राइट। तो endoskeleton is fully ossified bony and the long bones are hollow with air cavities, ऐसी बोन्स को बोलेंगे pneumatic. Digestive tract of birds have additional chambers, the crop and gizzard. Digestive tract में बच्चों एडिशनल चैम्बर होते हैं, इनके डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में एडिशनल चैम्बर होते हैं, क्रॉप एंड गिजर्ड। देखिए क्रॉप में तो स्टोरेज होता है खाने का, क्रॉप में क्या होता है, स्टोरेज होता है खाने का, और गिजर्ड में क्या होता है, ग्राइंडिंग होता है फूड का। फूड का क्या होता है, ग्राइंडिंग होता है। क्यों? क्योंकि इनके पास बीक है, दांत नहीं है, तो जो भी चीज खाते हैं उसका ग्राइंडिंग होता है गिजर्ड में, ठीक है। Heart is completely four chambered, तो बच्चों यहां से कंप्लीटली फोर चैम्बर्ड वाली कंडीशन आ चुकी है। And they are warm blooded animals, homeothermous animals. ये वार्म ब्लडेड एनिमल्स हैं, होम्योथर्मस कंडीशन दिखाते हैं, मतलब ये अपने बॉडी टेम्परेचर को कॉन्स्टेंटली रेगुलेट कर सकते हैं। ये वार्म ब्लडेड एनिमल्स हैं, होम्योथर्मस कंडीशन मतलब ये बॉडी टेम्परेचर को कॉन्स्टेंटली रेगुलेट कर सकते हैं। तो ये कंडीशन यहीं से शुरू हो रही है। That is they are able to maintain a constant body temperature. Respiration is by lungs. Respiration कैसे होता है बच्चों, लंग्स की मदद से। रेस्पिरेशन कैसे हो रहा है बच्चों, लंग्स की मदद से। Air sacs connected to lungs supplement respiration. अब देखो होता क्या है, होता क्या है कि मान लीजिए ये इनके लंग्स है, ठीक है, तो इनके लंग्स से बच्चों ऐसे एयर सैक्स जुड़े होते हैं। तो these are air sacs and these are lungs. तो इनके लंग्स से एयर सैक्स जुड़े होते हैं जो कि क्या करते हैं, रेस्पिरेशन को सप्लीमेंट करते हैं, रेस्पिरेशन को एनहांस करते हैं। क्योंकि देखिए हवा में जा रहे हैं ये, ये बच्चों हवा में जा रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं, ऊपर पीओ2 बहुत कम होता है, तो उस कंडीशन में ये मदद करते हैं।
सेक्सेस यहाँ पर सेपरेट ही रहेंगे। फर्टिलाइजेशन मैंने आपको बताया था कि अब इंटरनल ही रहेगा और ये ओविपेरस होते हैं और डेवलपमेंट डायरेक्ट है, कोई भी लार्वा यहाँ पर बच्चों नहीं है। एग्जाम्पल में आ जाएगा हमारा कॉर्वस यानी क्रो, कोलंबिया यानी पिजन, सिटाकुला यानी पैरट, स्ट्रूथियो यानी ऑस्ट्रिच, पावो यानी पीकॉक, एप्टीनोडाइट्स यानी पेंगुइन एंड नियोफ्रॉन यानी वल्चर। तो ये हो गए बच्चों हमारे एग्जाम्पल्स, राइट। फोटोज NCERT में दे रखी हैं। तो बेसिकली ये हमारा बच्चों नियोफ्रॉन है, इस वल्चर, देन हमारा ऑस्ट्रिच यानी स्ट्रूथियो, इसके अलावा पीकॉक को क्या बोलते हैं बच्चों, सॉरी पैरट को बोलते हैं सिटाकुला और पीकॉक को बोलते हैं पैवो। चेक कर लीजिए अपना, Psittacula parrot and Pavo peacock, ठीक है। Last but not the least हमारी class, class Mammalia. They are found in a variety of habitats like polar ice caps, deserts, mountains, forests, grasslands, dark caves. तो बच्चों अगर हम क्लास मैमिलिया की बात करें, अपनी क्लास की बात करें, तो ये हमें वैरायटी ऑफ हैबिटेट्स में देखने को मिलते हैं। कहाँ का देखने को मिलते हैं बच्चों? ये हमें पोलर आइस कैप्स में देखने को मिलते हैं, डेजर्ट्स में देखने को मिलते हैं, माउंटेन में देखने को मिलते हैं, फॉरेस्ट में देखने को मिलते हैं, ग्रासलैंड्स में देखने को मिलते हैं, डार्क केव्स में देखने को मिलते हैं। लाइक पोलर आइस कैप्स में आपको पोलर बियर, सील देखने को मिल जाएंगे, डेजर्ट्स में आपको कौन देखने को मिल जाएंगे, कैमल, माउंटेन में आपको माउंटेन लायन वगैरह देखने को मिल जाएगा, फॉरेस्ट ग्रासलैंड में आपको tiger, deer, variety of types देखने को मिल जाएंगे, बियर वगैरह। डार्क केव में आपको कौन देखने को मिल जाएगा, bat. Some of them have adapted to fly और लिव इन वाटर. बच्चों कुछ ने अडेप्टेशन करी है कि कुछ तो उड़ रहे हैं लाइक बैट और कुछ पानी में रहते हैं, जैसे कि dolphin and whale. The most unique mammalian character is the presence of milk producing gland, mammary glands, by which the young ones are nourished. तो देखिए क्लास मैमेलिया नाम क्यों पड़ा? क्लास मैमेलिया नाम इसलिए पड़ा है क्योंकि इन ऑर्गेनिजम्स के पास मैमरी ग्लैंड्स होती हैं, मिल्क प्रोड्यूसिंग ग्लैंड, जिससे यंग वंस को नरिशमेंट प्रोवाइड करी जाती है। They have two pair of limbs. बच्चों दो पेयर ऑफ लिम्स होते हैं हमारे पास, जिससे हम वॉक कर सकते हैं, रनिंग कर सकते हैं, क्लाइंबिंग कर सकते हैं, डिगिंग कर सकते हैं, स्विमिंग कर सकते हैं, उड़ सकते हैं। तो हमारे पास बच्चों टू पेयर ऑफ लिम्स हैं जिनकी मदद से हम वॉक कर सकते हैं, रनिंग कर सकते हैं, क्लाइंबिंग कर सकते हैं, डिग कर सकते हैं, स्विमिंग कर सकते हैं, फ्लाइंग कर सकते हैं। The skin of mammal is unique possessing hair. Another unique character बच्चों जो हमारे पास है कि हमारे स्किन में हेयर्स होते हैं। हमारे स्किन में क्या होते हैं? हेयर्स होते हैं। तो एक मैमरी ग्लैंड्स और एक स्किन में हेयर होना, ये यूनिक कैरेक्टर किसके? क्लास में मिले। एक्सटर्नल ईयर्स और पिन्ने आर प्रेजेंट. तो बच्चों हमारे पास एक्सटर्नल ईयर प्रेजेंट है पिन्ना की फॉर्म में, ये रहा आपके सामने, याद है ना आपको, इलास्टिक कार्टिलेज से बना हुआ है।
Different types of teeth are present in the jaw. बच्चों डिफरेंट टाइप्स के टीथ प्रेजेंट होते हैं हमारे जॉ में, जैसे कि incisors, canine, premolar, molar. Heart is four chambered बच्चों, अब तो फोर चैम्बर्ड वाली कंडीशन ही रहेगी। And we are also homeothermous warm blooded animals, मतलब हम बॉडी टेम्परेचर को कॉन्स्टेंटली रेगुलेट कर सकते हैं और करते भी हैं, इसलिए हमारा बॉडी टेम्परेचर कितना रहता है, 37 डिग्री सेल्सियस। रेस्पिरेशन बच्चों हम लंग्स के थ्रू करते हैं। सेक्सेस सेपरेट ही रहेंगे। एंड फर्टिलाइजेशन कैसा होगा, इंटरनल। फर्टिलाइजेशन कैसा होगा, इंटरनली होगा। बच्चों हम मोस्टली विविपेरस हैं, बच्चों मोस्टली विविपेरस है, एक्सेप्ट ओविपेरस के एक दो एग्जांपल है जिसको भी हम डिस्कस कर लेंगे। एंड डेवलपमेंट इज डायरेक्ट। तो देखिए ओविपेरस का एक ही एग्जांपल यहाँ पर NCERT में दे रखा है, which is ornithorhynchus, which is ornithorhynchus यानी duck billed platypus, which is duck billed platypus. और उसके अलावा ओविपेरस का एक और एग्जांपल आप चाहो तो लिख सकते हो, दो ही एग्जांपल है, echidna which is spiny ant eater. तो मैक्सिमम मैमल्स विद, तो बच्चों मैक्सिमम मैमल्स जो होते हैं ये दे आर विविपेरस। ओविपेरस के दो ही एग्जांपल है, एक ऑर्निथोरिंकस यानी duck billed platypus, the other one is echidna spiny ant eater. Viviparous में मैक्रोपस यानी कंगारू, टेरोपस यानी फ्लाइंग फॉक्स यानी बैट, कैमलस यानी कैमल, मकाका यानी मंकी, रैटस यानी रैट, कैनिस यानी डॉग, फेलिस यानी कैट, एलिफस यानी एलिफेंट, इक्वस यानी हॉर्स, डेल्फाइनस यानी डॉल्फिन, बेलेनोप्टेरा यानी ब्लू व्हेल, पेंथेरा टाइग्रिस यानी टाइगर, पेंथेरा लियो यानी lion. So these are the examples. और ये कुछ NCERT में दे रखे हैं, जैसे कि यहाँ पर आपको duck billed platypus oviparous mammal दिखा रखा है, जिसका क्या नाम होता है, ऑर्निथोरिंकस। कंगारू को क्या बोलते हैं, मैक्रोपस। फ्लाइंग फॉक्स को क्या बोलते हैं, टेरोपस, बैट को, और इसको बोलते हैं व्हेल को बच्चों बेलेनोप्टेरा। इसके साथ बच्चों NCERT की हमने सारी लाइनें यहाँ पर कवर कर ली है इस चैप्टर की। देखो ये चैप्टर थोड़ा सा जनरलाइज है, मतलब इसमें ज्यादा समझने की चीजें नहीं है, ज्यादा चीजें डायरेक्टली याद करने की है। भाई डिफरेंट टाइप के एनिमल्स हैं, उनके कैरेक्टर्स दे रखे हैं, आपको डायरेक्टली उनको याद करना पड़ेगा, इसमें समझाने का ज्यादा नहीं। This chapter is more about कि आपको ऑर्गेनिजम्स के बारे में क्या नॉलेज है, और अगर आपको आता है तो ठीक है, नहीं आता तो आपको पॉइंट्स याद रखने पड़ेंगे। बहुत ज्यादा समझने की चीजें नहीं है। एनिमल टिश्यू में तो आप थोड़ा बहुत समझ सकते हो कि हाँ यार यहाँ पर ये वाला टिश्यू, जैसे स्क्वैमस एपिथेलियम है, पतला है तो डिफ्यूजन बाउंड्री बना, ठीक है, बट कोई दिक्कत नहीं, हमने सारे पॉइंट्स कवर करें, कोशिश करें मैंने आपको सारे पॉइंट्स एक्सप्लेन करने की। आई होप आपको चीज़ें समझ में भी आई होगी। चलिए कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं। तो देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि when any plane, when any plane passing through the central axis of the body divides the organism into two identical halves, the organism is called what? Radial symmetry. बच्चों any plane, any plane pass कर रहा है central axis of the body से, एनी प्लेन पास कर रहा है central axis of the body से, ठीक है, तो बॉडी दो इक्वल हाफ में डिवाइड हो रही है, कौन सी सिमेट्री है? रेडियल सिमेट्री है।
Which of the following, अब ये तो याद है ना तुम्हें, ये जो लाइन बनाई है मैंने ये क्या है, this central axis. Which of the following is a fresh water sponge? The answer is Euspongia is fresh water sponge. ठीक है। Flame cells present in platyhelminths specialized in osmoregulation and excretion. तो फ्लेम सेल जो प्लेटीहेलमिन्थ्स में होती है बच्चों, वो ऑस्मोरेगुलेशन एंड एक्सक्रीशन में मदद करती है। Aquatic annelids like Nereis possess lateral appendages called, called parapodia, जो कि स्विमिंग में उसकी मदद करती है। Which of the following is a living fossil? The answer is बच्चों लिमुलस और किंग क्रैब। तो limulus king crab is a living fossil क्योंकि इसके पास बहुत प्रिमिटिव वाले करेक्टर है, ये टाइम के साथ बहुत ज़्यादा इवॉल्व नहीं हुआ है। A file like rasping organ for feeding called radula present in the phylum mollusk. और आपको याद है ना, ग्रेटिंग करके खाता था, इसलिए फाइल लाइक रेस्पिंग ऑर्गन बोल रहे हैं। Which of the following possess electric organs and belongs to class Chondrichthyes? The answer is torpedo. Torpedo के पास बच्चों इलेक्ट्रिक ऑर्गन्स होते हैं, मतलब इसकी बेसिकली मॉडिफाइड मसल्स होती हैं इसके पास, इससे क्या करता है, शॉक दे सकता है। तो टॉर्पीडो आंसर हो जाएगा, जो कि कार्टिलेजिनस फिशेस को बिलोंग करता है। ठीक है, ये तो यहाँ पर एक्सोसीटस फ्लाइंग फिश है, ये ऑस्टिकथाइस में आपको देखने को मिलेगी। पेट्रोमाइजोन इज लैम्प्रे, जो कि साइक्लोस्टोम्स में बिलोंग करती है। ट्राइगोन है बच्चों स्टिंगरे, ये स्टिंग करती है, पॉइजनस स्टिंग होती है। Heart is three chambered in reptiles except crocodile, भैया फोर चैम्बर्ड होता है। In Ctenophora the body bears eight external rows of ciliated complex, जो कि इनकी लोकोमोशन में मदद करती है। एंड विद दिस बच्चों हमारा ये वाला लेक्चर हो गया है कंप्लीट। आई होप आपको चीज़ें समझ में आई होगी, आई होप आपने ये सेशन एंजॉय करा होगा। बस पॉइंट्स को अच्छे से समझना, को पढ़ने का बेस्ट तरीका क्या है, पहले बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन को अच्छे से, उससे काफ़ी सारे पॉइंट्स आपके तैयार हो जाएंगे आपके पास क्या। जब वो हो जाए फाइलम वाइज फाइलम कवर करना, मतलब पहले फाइलम पॉरीफेरा कवर करो, अच्छे से दिमाग में बैठाओ, उसके पॉइंट्स दिमाग में बैठाओ, देन सीलेंट्रेटा, ऐसे धीरे धीरे एक एक करके करोगे तो आपको समझ में आसानी मिलेगी। और एक दिन में दो या एक दिन में एक कर करके आप क्या करोगे, अभी से शुरू कर दोगे तो आपको आसानी मिलेगी, राइट। तो इसके साथ मिलता हूँ अगले लेक्चर में, तब तक के लिए टेक गुड केयर दोस्त, टेक केयर बच्चा।